दूबसकार स्वागर आपका एटी नाउस वदेश पर मैं हूँ आपके साथ पूजा त्रपाथी और आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग स्वदेश और एटी नाउस स्वदेश आज पूरा कर चुका है दो साल तीसरे साल में हम प्रवेश कर चुके हैं और देश के सबसे युवा सबसे भरोसे मन चैनल पर भरोसा दिखाने के लिए आप सभी दर्शक मुंबई स्टूडियो से मेरे साथ प्रशान भी मौझूद है प्रशान आपको भी दो साल पूरा करने की धेर साली शुपकाम ना एक बहुत बहुत शुक्रिया पूजा और वाकई ये दो साल जो है वो स्वदेश्ट की इस तरक्की की नई उडान के साल रहे हमने देश की growth story पर यकीन किया और इन दो सालों में जिस तरह से हमारा देश आगे बढ़ता रहा चाहे हम कारुबार की दुनिया में देखें चाहे शेयर बाजार की दुनिया में देखें चाहे स्टार्ट अप्स की दुनिया में देखें या हम देखें आम निवेशकों के लिहाज से सभी ने इन दो सालों में गोद की एक नई इबारत लिखी और इन सभी लोगों को हमारे दर्शकों को आम निवेशकों को जिनने हमने जाग्रूब बनाया जिन तक बहतर तरीके से जानकारियाँ पहुँचाई उन सभी को ईटी नास्वदेश के दो वर्ष पूरे हुने पर धेर सारी शुब कामना है और सभी का शुक्रिया क्योंकि आपका भरोसा ही था जिसने आज हमें इस मुकाम पर पहुचाया है कि आज ईटी नास्वदेश देश का सबसे भरोसी मंद और सबसे लोगप्रिया बिजनस चैनल बन चुका है चलिए फिलहाल इस वक्त की सुर्खियों पर डाल लेते हैं एक नजर देश के सबसे युवा, सबसे भरोसे मंद और सबसे लोगप्रिय बिजनस चैनल लीटीना स्वदेश की आज दूसरी साल गिरा बीते दो वर्षों में निवेश और ट्वेरिंग को लेकर स्वदेश ने लोगों में जागरुपता पहलाने का बनाया इतिहास स्वदेश की दूसरी वर्षगांट पर बाजार, इंडस्ट्री लीडर्स और पॉलिसी मेकर्स के साथ देखिए मेगा कवरेज बताएंगे मार्केट में कमाएं के गुरु मंत्र केंडरे मंत्रियों से सुनिये सरकार की बड़ी तयारी बड़े फंड मैनेजर्स के साथ बनाएए पोर्टफोलियो स्वदेश टू यर्स पर आप क्वीट करके दीजे बढ़ाई, पूछे अपने सवान बॉंड इल्ड बढ़ने से अमेरिकी बाजारों में गिरावट डाओं में लगातार तीसरे दिन दबाव 430 अंक गिर कर दिन के निचले अस्तर पर बंद, नैस्डेक और S&P देर से 2% तक तूटे गिफ्ट निफ्टी से कमजोर संकेत करीब 120 अंक गिर कर 19,450 के नीचे जापान और हौंग कॉंग कोंग के बाजारों में गिरावट वहीं 6 अक्टूबर तक चीन के बाजार रहेंगे बन कचे तिल में हलकी रिकवरी, ब्रेंट के दाम 91 डॉलर के उपर लेकिन सोने पर दबाव बरकरार, कॉमिक्स पर भाव 1840 के नीचे एफ आइस की कैश मारकेट में लगातार दसवे दिन बिक्वाली, दस दिनों में करीब 20,000 करोड रुपे के शेयर्स बेचे सितंबर तिमाही के लिए बजाज फिनांस का दंदार बिजनस अपडेट, एउएम और नए लोन में अच्छी ग्रूथ, मॉर्गन स्टैनली ने उवरवेट रेटिंग के साथ लक्ष बढ़ा कर किया, 10,300 रुपे, जेफरीज की भी खरीदारी की राय कायं सितंबर तिमाही में डी मार्ट की आए, 18 परसंट बढ़ी लेकिन प्रतिवर्ग आय पर दबाव ही वी मार्ट का मिला जुला बिजनस अपडेट, आएमें 8 परसंट की बढ़ा कंपी में खुले, 6 ने स्टूप सितंबर में CSB बैंक के ग्रॉस एडवांसेज में 27 परसंट की बढ़ाद, वहीं साउथ हिंडियन बैंक और बैंक आप महाराश्ट्रा के एडवांसेज और डिपॉसित में भी उचार दूसरी दिमाही में वेदांत का अलुमिनियम उत्पादन 3 परसंट बढ़ा लेकिन जिंक उत्पादन पर दबाव वहीं APL Apollo Cubes के सेस्ट वाल्यूम में 12 परसंट की ग्रॉथ अब डेटर सर्विसेस की लिस्टिंग आज जब करीब 3 गुना भरा था IPO इशू प्राइज 300 रुपे प्रतिशेर और आज से शुरू होगे RBI की मौन्जरी पॉलिसी कमिटी के बैठाथ 6 अक्टूबर को आएगी क्रेडिट पॉलिसी लगातार चौथी बार दरों में किसी बदलाव की उमीड में सूशल मीडिया के तौर में बेशा सूचनाओं की रफ़तार बढ़ताई है लेकिन इसी रफ़तार से उठे हैं खब्रों की क्रेडिबिलिटी पर सवा फिनेंशल इन्फूएंसेस ने भी कन्फ्यूजन को कर दिया है दुगना दू साल पहले तर्शकों के बीच भरोसा बन कर आया इचीनाओ स्वदेश हमने न सिर्फ बाजार एकॉनमी और आपकी जेव से बुड़ी सटीख खब्रे ही बल्कि ऐसे एक्सपर्ट्स के जरीए निश्पक्ष विश्लेशन किया जिने बाजार करता है सलाम हमने खब्रों के साथ साथ आगे के मौकों और फत्रों को लेकर भी आगा किया देश की ग्रोथ स्टोरी में भागिदारी दिने का सबसे सशक्त मंच बना इचीनाओ स्वदेश हमारा बिश्वास है हमारे मजबूत किरादों से आप बढ़ेंगे और आप बढ़ेंगे सोदेश भी बढ़ेगा इचीना सोदेश बढ़ो बढ़ो देश के साथ प्रह नहीं मानिका यह सब दीफीट बढ़ेंगे बढ़ेंगे लेकिन तोछ आपको क्योंकि हम इतो करते हैं मुनाट इक बात दो साल हमने कापी धमाल किया और आगे भी इसी तरह का कहमाल करेंगे हैपी बढ़े इटिनाओ स्वदेश नाम तो बहुत सुना होगा इटिनाओ स्वदेश बदो बढ़ो बड़ो बश्चे साहथ happy birthday इटिनाओ स्वदेश और भी इटिनाओ स्वदेश माई और आटिनाओ स्वदेश दया होगा और स्वदेश कता हुद और न लाटक सरária किया भी स्वदोट माल Jetzt देसी हैं हम, श्वय देसी हैं हम दो साल हो चुके हैं और अब अगले बड़े लक्ष की और हम देग रहे हैं तो यहीं गएंगे, दश्व मस्क गौ आन दो साल बहुत भी अच्छे गए हलो नमस्कार और ईपीनाव स्वरेश को दो साल की फेर सारी शुपकामना है एपीनाव स्वरेश को दो साल के लिए एपीनाव स्वरेश को दो साल के लिए भी अच्छे हारे अपना प्यार इसे भरसाते रहिये यह तॉपकामना तो यही नाव स्वरेश को 2 साल की पूरा होने के मौके पर यहां वर्रेश का किवेगे तो अब लोटे हैं एक्विटी मार्केट पर और सबसे पहले शुरुआत करते हैं ग्लोबल मार्केट के संकेतों से एश्याई बाजारों की बात करें तो कमजोर शुरुआत हो रही है हाला कि चीन के बाजार तो 6 अक्टूबर तक बंद रहेंगे लेकिन बाकी सभी जो इंडाइस आपने का एश्याई बाजारों से कमजोर संकेत है लकिन अमेरिकी बाजारों में कल काफी गिरावट देखी थी डेर से 2% की गिरावट सभी इंडेक्स में देखने को इन ली यह गिरावट इसलिए आ रही है क्योंकि ब्याजदरों को लेकर जो बयान फ्रेड का आया है उसस व्याजदरों से डिमांड को लेकर चिंता है वो दबाब यहां पर बन रहा है तेनियर बॉंड डिल ठटियर बॉंड डिल दोनों 16 साल से जादा की उचाई पर है तो यह लगातार दबाब बना रहा है चिंता कहां पे जादा थी तो टेक्स शेरों पर जहां गिरावट है सोने पर दबाब है बाकी दूसरे आसेट क्लास पर भी दबाब दिख रहा है जो संकेत अच्छे नहीं दिख रहे है चाहे वह बाजार के लिए आज संकेत बहुत अच्छे नहीं दिख रहा है जी पुजा अच्छे संकेत नहीं है क्लासिक केस है आज के लिए गुड यूज इस बैद निउस का अमोमन जो डॉर जॉप मार्केट के डेटा आये है वह हम अच्छे कहेंगे लेकिन मजबूत लेबर मार्केट से आने वाले समय के लिए ब्याज दरों में लंबे समय तक बरहत का दौर वो जारी रह सकता है उसके चलते भारी गिरावट देखने को मिली हमने US के बाज़ारों में यूरोप के मार्केट में भी हमने वीक्नेस ही देखी है इबर FIIs और DIs के आंकड़े आपके सामने क्विकली रखते हैं उसके बाद मार्केट एक्सपर्ट से समझेंगे कि आज बाज़ार में क्या करें कैश मार्केट में FIIs ने लगाता बिकवाली वहाँ पर जारी है और कल भी 2,034 करोड की बिकवाली FIIs कल कैश मार्केट में करके गए इसके अलावा DIs की बात करें तो वहाँ पर सपोर्ट था खरदारी का अकड़ा निकल कर आया 1361 करोड का इंडेक्स फ्यूचर में 1840 करोड के आसपास की बिकवाली हुई इंडेक्स ऑप्शन में खरदारी का आकड़ा है 7882 करोड का लेकिन FIIs के तरह से लगाता जो बिकवाली जारी है पिशले 10 दिनों से ये कही ना कही डिकत वाली बात है तो आज संकीत कुछ अच्छे नहीं दिखाई दे रहे हैं भाती बाजारों के लिए तो किन लेवर्स को वाच करेंगे और क्या रनीती अपना के चले ये भाई ये भी समझ लेते हैं हमारे साथ 1.99 के राहुल शर्मा जोड़ चुके हैं राहुल थैंक यू सुमच एटीनाव स्वदेश को समय देने के लिए क्या करें आज बाजार पर किस तरह से ट्रेट करने की राय होगी निफ्टी और बैंक निफ्टी में और साथी साथ अपने स्टॉक स्पेसिफिक आइडियाज भी शेयर कीजिए डेफिनेटली पूजा और सभी दर्शकों को नमस्कार आप सभी को गुड मॉर्निंग और धेरो सारी बधाया दो साल कंप्लीट करने के लिए वेरी हापी बर्ट देटो इटिनाव सुदेश ये दो साल मैं आप लोग के सानल के साथ में असोसियेट रहा हूं जानता हूं कि कितनी महनत आप लोगों ने करी है और इस इन सब चीज़ों का फल आपको डेफिनेटली आने वाले दिनों में मिलता हूं देखेगा बहुत है सारी बदाईयां पूरी टीम को मेरी और मेरी टीम की तरफ से बिकुल राहू बाबा शुक्रिया आपका हमाय साथ जुनने के लिए और सेलिब्रेशन में हमाय साथ भाग लेने के लिए तो मार्केट पर वापस से लौटते है राहूल आज क्या से ट्रेट करें जी देखे डेफिनेटली प्रेशर तो जो बना हुआ है वो आपको आनमले सेशन में कंटीनियूड होता हुआ देखेगा और ये देखे ओवरॉल हम देखे तो जो हमने इतना अच्छा बुल्टरन देखा था सट्टेंबर महीने में जहां हम निफ्टी 20,200 के आसपास पहु ये जो declines आपको मिल रहे हैं मुझे लगता है कि ये accumulation का मौका दे रहे हैं बहुती अच्छी तरीके से जहां आप अच्छी good quality stocks को accumulate कर सकते हैं और अगर sector wise अगर हम देखें तो PSU ने अभी जो last run था उसमें lead किया है especially banking basket से और देखे बने आपके ही show में पहले भी key performer का काम कर market जहां market pressure में बनेगा वहीं आपको PSU भी आगे strength के साथ बढ़ते हुँ दिखेंगे इसके अलावा जो sectors जो आप पसंद आ रहे हैं वो मेरे को लगता है auto और reality pack और consumption based stories काफी जादा run होगी आने वाले market में nifty कि अगर particular में बात करूँ तो देखिए pressure तो पिछले midweek से बना हुआ है बट यह मुझे लगता है कि आने वाले sessions में कहीं न कहीं आपको अच्छे support भी आते रिखेंगे market में immediate basis पे 19,400 followed by 19,350 और 19,250 यह इसे levels हैं जो की challenge होते हुए आपको दिखेंगे और upside में अगर बात करें तो 19,630, 19,750, 19,800 यह कहीं न कहीं hurdle का का काम करेंगे on the upside journey bankrifty जहाँ पे अच्छा खासा support PSU banking basket से भी मिल रहा है फिर भी वहाँ struggle हमको होते हुए दिख रहा है index और मुझे लगता है कि आने वाला जो session है जो results का session है वो कहीं न कहीं जहाँ पे अगर banks अच्छा perform कर पा है अगर business wise तो वहाँ पे आपको overall H1 की pull space देखेगी और जादा क support का काम करेंगे और जो challenge जो हमें upside देखने को मिल रहा है वो मुझे लगता है कहीं कहीं 44,670,44,750,45,000 यह कुछ ऐसे challenging area रहेंगे on the upside journey इसी के चलते हैं जो हमने stocks जो select करके रखे हैं देखिए सबसे पहले तो मैं auto pack से TVS motors के बारे में बात करना चाहूंगा जो करीवन 1530 के आ declines मिलते हैं तो एक बहुत ही अच्छा मौका होगा इसको add करने के लिए 1600 रोपे के लक्ष बनके आ रहे हैं और जो stop loss यहां पर रखना होगा वो 1500 का रखना होगा start structure बहुत positive है अभी आकड़े भी आये थे इनकी two wheeler विक्री के वो भी अच्छे रहे थे तो मेरा मानना है कि आने वाला session में आपको यह बहुत अच्छा साबित होता हो दिखेगा second selection again from PSU banking basket Indian bank जो की करीवन 440 के आसपास closing दी थी यहां पर लक्ष बनके आ रहे हैं वो 500 और 500 प्लस के हैं मेरा मानना है कि अगर यहां पर declines मिलते हैं तो 410 रुपे के stop loss के साथ में आप अपनी position Indian bank में बना सकते हैं PSU banking basket में वैसे ही काफी ची तेजी है और मुझे लगता है Indian bank एक अच्छा candidate साबित हो सकता है तो यह है नजरिया और market पर उसके साथ ही जो stocks आपके सामने रखें वहां पर भी एहम levels बताते हुए रहुल चले बहुत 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 शुक्रिया करेंगे रहुल आपका इस एहम जानकारी के लिए और बढ़ते आगे हमारे साथ शरद बने हुए हैं और आज कहां रखनी है नजर आखिर किन खबरों और किन triggers पर करने focus यह हमारे साथ बताएंगे लेकिन शरद सबसे पहले एटी नास होदेश के दो साल पूरे हुए हैं और हम सभी के लिए एक बड़ा milestone बताएं आज कहां बढ़ने साही किया और हम दर्शकोर के लिए बहुत अभारी है कि दो साल से जो आपने हमें सपोर्ट किया है रोज सुपह साथ साथ बजया आके जो हम important news लोज लाते हैं और आपको बताते हैं बजार से सबसे पहले कि क्या important होता आज भी जो है हम कुछ अलग महीं करेंगे बट यही सपर ही focus करेंगे सबसे पहले आता है IPO market का action यहां पर listing होने वाली है अपडेटर services के लिए IPO prices 300 रुपे प्रती शेयर है IPO subscription लगबग 3 गुना है हलाकि muted listing expected है Valiant Labs उनके subscription के आखरी दिन अफ सेल में लगबग 30 गुना subscription देखने मिली है अब आते है Q2 updates जहां पर हम बताएंगे क्या impact देखने मिल सकता है बजाज finance की strong Q2 updates देखने मिली है जहां पर customer acquisition और loan booking और AEM growth तीनों में अच्छी strength आई है Ebony Supermarts के मिले जूले नतीचे देखने मिले है अल्मस्ट 89.5% का top line आया हाला कि revenue per square fit उसमें गिरावट आई है तो mixed set of numbers है Vmart के weak set of numbers देखने मिले है Yes Bank, Bank of Maharashtra, CSB Bank इन stocks में strength देखने मिली है Q2 updates में लेकिन जो South Indian Bank है वो लगबग muted performance दिये है APL Apollo tubes के लागातार जो है highest levels of sales देखने मिले है हाला कि वेदानता की बात करें तो weak operational updates देखने मिले है जहां पर year on year और sequential basis में गिरावट आई है खबरवाले shares में IDFC First Bank के QIP लाँच हुए 3000 करोड का floor price almost 95 रूपीज पर share है मारूती सीजी की को लगबग 260 करोड का IT का notice आया है CCL product में NJ Mutual Fund ने 0.5% stake लिया अधानी enterprises में जो है अबुदाभी की IHC ने अपनी stake 5% से उपर बढ़ाई है Hero Motor Cop में Harley Davidson अपनी deliveries 15 August से start करेगी Raymond भी लगबग 300 करोड जो invest करेंगे अपनी ARM 10 cent में और आखिर में Strides Pharma को US FDA का approval आया है फिश ओल ड्रक के लिए जो वो launch करेंगे एक leading generating pharma company के साथ तो ये सारे खबर जो है दिन की trade पर आपके focus होने चाहिए बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे शरद इन ट्रिगर्स और खबरों के लिए और यहां वक्त होगा एक छोड़े से break का लेकिन break के उस पार आपके सामने हम लेकर आएंगे brokerage report और इसके साथ ही आपके सामने हम commodity market के action और visualization को भी डखेंगे और यह बताने के लिए हमारे साथ जुड़ेंगे केडिया community के अजय केडिया साथ आप बने रहे हमारे साथ अजय करेंगे झाल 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 स्वागत है आपका ब्रेक के बाद और चलिए ब्रोकरेज हाऊसेज की नजर कहा है ये बताने के लिए वामाक्षी हमारे साथ जुड़ चुकी है वामाक्षी बताएं जिवरकुल शिरुवात करते हम आविन्यू सूपर मार्स के साथ हम देख रहे है कि मैक्वाइडी की तरफ से रिपोर्ट आ रही है कंपनी के क्यू टू अपडेट पर उनका कहना है कि सेल्स ग्रोध कॉमेंट्री लाज्ज ली अनुमान के मताबिक रही है इन फाक्ट ग्रैज सेल्स मोमेंटम में और अवरॉल उन्होंने अपनी आउट परफॉर्म की राई को बरकरार रखा है टागट प्राइस दिया है 4,550 प्रतीशेर का इसके अलाबा बजाज फाइनांस भी फोकस में रहेगा कंपनी की तरफ से क्यू टू अपडेट आया है और यहां पर हम 33-35% FI24 AUM growth company post कर पाएगी as compared to उनकी जो guidance 29-31% range की ओवरॉल उनका कहना है कि काफी bullish रहे है बजाज फाइनांस पर और इन फाक्ट उनका कहना है कि यह एक ideal play है इंडिया के ongoing NBFC rally में तो all in all Jeffries के तरफ से खरदारी की राया आ रही है Morgan Stanley ने हाला कि अपने overweight की राय को बढ़कर आ रखा है और अपना target price भी उन्होंने बढ़ा कर 10,300 रुपए प्रतिशेर पर कर दिया है इसके अलावा MNM Finance की तरफ से भी हमने देखा कर just market close होने के पहले उनका Q2 update आया था और largely City का कहना है कि dealer advance के चलते AUM growth को अच्छा support मिलता ह स्टेज 3 स्टेबल है और स्टेज 2 में improvement में सर आया है NIM साला के आगे चलते हुए थोड़े lower trend कर सकते है क्योंकि अब company lower yielding asset पर focus कर रही है तो इसके चलते city की तरफ से खरदारी की राय आ रही है और Morgan Stanley का कहना है कि disbursements lower than expected रहे है मगर gross loan growth marginally better रहा है और इसके चलते Morgan Stanley की तर इसके चलते execution for focus company का रहेंगा deposit ramp up और housing book ये कुछ important factors रहेंगे growth को लेकर तो इसी के चलते Jeffries ने HDFC bank पर खरदारी की डाय को बढ़करा रहा है OMC pack भी focus में रहेंगा Morgan Stanley का positive stance है ये sector पर क्यूंकि defining up cycle है better capital allocation है और under appreciated earnings quality भी है BPCL और IOCL उनके मुताबिक काफी positively surprise कर सकते है काफी स तो इसी के चलते Morgan Stanley काफी positive नजर आ रहे है OMC space को लेकर और आखिर में हम focus करेंगे power grid पर Jeffries का कहना है कि market share meaningfully बढ़ता नजर आया है competitive bidding transmission projects में in fact करी 20,000 क्रोर का KPEX भी likely है FY26 तो इसी के चलते Jeffries ने power grid पर खरदारी की राय को बढ़करा रहा है target price दिया है 212 रुबए प्रती share थांकिए वामाक्षी आप पर ये सारी जानकारी देने के लिए अचले बागे बढ़ेंगे और आज दो साल पूरा करने के उपलक्ष में E.T.Nav Swadesh में आज दिन भर दिगज इंडस्ट्री लीडर्स और policy makers का जमावरा रहेगा तो उसकी mega kev coverage आप दिन भर आज E.T.Nav Swadesh पर देखे हमारे साथ नीलकंट मिश्रा जुडेंगे विजय केरिया दिगज निवेशक और देविना मेरा इसके अलावा गौतम दुगल अतुसूरी विक्रम कोटल दिनेश खरा जैसे बड़े दिगज इंडस्ट्री लिस्ट हमारे साथ जुडेंगे इसके अलावा market expert भी ह और इसी मेकर्स का क्या कहना है भारत की ग्रो स्टोरी पर और उसमें EGNOW स्वदेश की भी एहम भूमिका होगी आज के दिन तो आज दिन भर हमारी ये मेगा कवरिज जाई रहेगी चलिए अब बात करते हैं commodity market की हमारे साथ केडिया commodity से अजय केडिया मौजूद हैं जय थै commodity market में हम देख रहे हैं बॉनियर बढ़ रहे हैं अपने उपरी स्टर पर आ चुके है dollar index एक सुसाथ के पास पॉच्छे जिसका की असर commodity market पर पढ़ रहा है कैसे देख रहे हैं आप इन लेविस को और उसको देखते हुए आज commodity market में कैसे ट्रीट करें नमस्का पोजे जी डेफिनिक लिए कर देखा जाए सबसे पहले तो इटी नौस वदेश को बहुत बदाई दो साल की क्योंकि हिंडी भास्षा भारत के लिए काफी important है और काफी private role हमने दिखाया है इटी नौस वदेश ने इसमें दिखाया है commodity market की बात करें तो हमने सुकरवार सुंबार के सेशन में काफी बड़ा जंप हमने dollar में और bond deal में आती भी दिखा जिसका negative असर पूरे commodity market में पढ़ता हुआ दिखाय दिए बट कहीं न कहीं कल की गिरावाट के बाद market आज स्टेबल होता हुआ दिखाय दे रहा है दो दिन की बड़ी गिरावाट के बात कहीं न कहीं सोने और चांदी में लो लेवल पे थुरु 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 भाइंग लॉट के निखाय दे कि जिसके चलते M6 पे गुल्ड चपान आट सो पे लेना चीए 56-600 का टॉप्रोस है का लिमिटेट अपसाइट साथावान एक स को दिखते हुए मुझे लगता है थोड़ी रिलीव कंटीनियूम लेगी क्योंकि आउट्पुट में कोई भी जो व्यू लास्ट की लास्ट मन का था वो अंचेंज ही रहेगा जिसके चलते हम दिखरेंगे एक जंप मिल सकता तो 7400 पे अच्छे तेल को लीचे 7280 का अगर हम जिंग की बात करें तो चाहिना मार्केट क्लोज होने के चलते मार्केट एक सीमी दायरे में है बड़ी गिरावट के बाद जिंग में अब सपोर्ट दिखाई दे रहा है 222 पे लेके चलिए 220 के स्टॉपलों से 226 तक के लेवल हम जिंग में आते लिख भाएगे प्रेशर शोर्स, इंट्रेस्टिंग रिसर्च और इंडस्ट्री के दिगधर पॉलिसी मेकर और इंडस्ट्री इस तो हमार साथ जुडेंगे ही तो आज दिंभर बने रहे है एटीनाव स्वदेश के साथ अब तक के लिए हमें दीजी आज़त नमस्कार दीजी आज़ जाएगे झाल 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 सूशल मीडिया के दौर में बेशा सूचनाओं की रफ़तार बढ़ दई है लेकिन इसी रफ़तार से उठे हैं खब्रों की क्रेडिबिलिटी पर सवा फिनेंशल इन्फूएंसर्स ने भी कन्फ्यूजन को कर दिया है दुगना दू साल पहले तर्शकों के बीच भरोसा बन कर आया इजी नाउ स्वदेश हमने न सिर्ब बाजार, एकॉनमी और आपकी जेट से धुड़ी सटी खब्रिन बल्कि ऐसे एक्सपर्ट्स के जरीए निश्पक्षब विश्लेशन किया जिनें बाजार करता है सलाँ हमने खबरों के साथ-साथ आगे के मौकों और फत्रों को लेकर पिया अगाह किया देश की ग्रोध स्टोरी में भागिदारी दिने का सबसे सशक्त मंच बना इजी नाउ स्वदेश हमारा बिश्वास है हमारे मजबूत किरादों से अंसव बढ़ेगे और आप बढ़ेगे तो देश भी बढ़ेगा इटीना स्वदेश बढ़ों habitat देश के साथ यह नया भारत है is यह दो तरक्य की नई कहानी लिख रहा है भारत में अपार समभावनाइं हैं हर किसी के पास समान अफसर हैं किसी काड़ोबार को शुरू करने या उसे बढ़ाने का इसे बहतर समय कभी नहीं रहा फानेशल जागरुक्त पर आज स्वदेश बोल रहा है पुरा देश सुन रहा है बड़ शेडों में छोटे नुविस्कों की बात हो या छोटे शेडों में बड़ नुविस्कों की बात हो सब के साथ स्वदेश है इसलिए एक, दो, ती आए लखाता 30 फेवर स्वदेश के साथ समृद्धी की नई उड़ाने से क्योंकि ये देश एक समृद्ध वर्ष की ओर बढ़ रहा है बेश के सबसे डायनिक बिजनेस न्यूज चैनल इटीनाव स्वदेश में हमारे साथ जुड़े ये नई भारत का समय है भारत का समय है इटीनाव स्वदेश को यशशवी दो साल पूरे करने के लिए बहुत बहुत शुब कामना और शुब अच्छाए देता हूँ मुझे इस पात का बहुत गर्व है कि E.T.9 संदेश दोवा शुकूरा कर रहा है मेरी E.T.9 संदेश को विशेश शुब काम में और आशा करता हूँ कि आने वले दिनों में E.T.9 संदेश इसी तरह से बेता जगत को अधिक अधिक सुच रहे है और न्यूस प्रदान करता रहे है स्वदेश करके एक शारुख खान की मूली आई थी उसमें गाना था मिट्ती की जो खुश्बू तू कैसे भुलाएगा तू चाहे कहीं जाए तू लोट के आएगा ये जो देश है तेरा स्वदेश है तेरा तुझे है पुकारा मैं E.T.9 प्रदेश को जन्मदिन की हादिक शुप कामिनाए देता हूँ और हर निवेशक को आप क्यापिटल मार्केट के जरिये फिनांशल शिक्यूरिटी प्रदान करते रहे वैसी आशाय करता हूँ स्वदेश है हमारा और निवेशक बनना बहुत जरूरी है E.T.9 स्वदेश में ये जो एक मुहिम जलाई ली है उसमें आपको बहुत सारी सफलता मिले ये सारी सुबकामिनाए आपके जनम दिन की E.T.9 को दो साल एज चैनल पूरा होने के You've done very well मैं आपको शुबकामिनाए देता हूँ और मुझे पूरी उमीद आप और भी सफलता पाएंगे E.T. सफदेश को दो साल पूरे करने के लिए बहुत बहुत शुबकाम दाएंगे इसके एक दो लेंग का दोवा है जो मैं कहना चाहता हूँ E.T. सफदेश और चैनल कई खड़े काके लागूँ पाए बलिहारी E.T. सफदेश आपके जिन पैसे दिये कमाई जिन पैसे दिये कमाई धन्यवाँ E.T. सफदेश को दो साल पुर्ण करने की हारदीग बधाई बहुत बहुत शुबकामना है आपको E.T. Sवदेश चैनल को E.T. N.A.V. सफदेश चैनल को उनकी दूसरी बर्स गाँट पे उनके विश्वसनेता एबं लोग प्रेता के लिए मैं दिल से आभार बेक्ट करता हूँ और बहुत बहुत सुबकामना देता हूँ दो बर्ष पूरे करने पर हादिक शुबकामना है, मैंनी मैंनी अबर्चियेशन्स टीवी नाव स्वजेश चैनल को दो साल पूरे करने की मेरे तरब से बहुत-बहुत सुबकामना है, ये चैनल हमेशा इसी तरह आगे बढ़ दे रहा हूँ सोशल मीडिया के तौर में बेशा सूचनाओं की रफ़तार परताई है, लेकिन इसी रफ़तार से उठे हैं, खब्रों की क्रेडिबिलिटी पर सवा, फिनेंशल इन्फूरेंसर्स ने भी कन्फ्यूजन को कर दिया है दुबना, दो साल पहले तरशकों के बीच भरोसा बन कर आया, EG Now स्वदेश, हमने न सिर्फ बाजार, एकॉनमी और आपकी जेव से भुडी सटी खब्रें, बल्कि ऐसे एक्सपर्ट्स के जरिए निश्पक्ष विश्लेशन किया, जिनें बाजार करता है सलाँ, हमने खब्रों के साथ-साथ, आगे के मौकों और फत्रों को लेकर आगाह किया, देश की ग्रोज स्टोरी में भागिदारी दिनिका सबसे सशक्त मंच बना, EG Now स्वदेश, हमारा विश्वास है, हमारे मजबूत इरादों से, आप बढ़ेंगे, और आप बढ़ेंगे, तो देश भी बढ़ेगा, EG Now स्वदेश, बढ़ो, बढ़ो, देश के इसके पर रखादो, मिल्यों आप बगादों से, जी सबस्केर देश चीरा, EG Now. किया, हमारे मेंगे, रही हुआ ठक है क्या.. हमारे बढ़ेगदेश, हमारे बढ़ दिनिकार,inkशी अबभादेव मेंगे लागदेश फिर किया कुए गाज़ आए झाल झाल नमस्कार इठिनाव सदेश पे आपका स्वागत है दो साल बेविसाल इठिनाव सदेश के दो साल बहुती शानदार रहे हैं तो भंगडा करने की बाती है जक्षिन का माहौल है यहां इठिनाव सदेश पे प्रियंका और मैं अपने सारे वीवर्स को धेल सारा प्यार और पोचसाहन के लिए धन्यवाद देते हैं और आज का शो हम एक रेगिलर ग्लूबल मारकेट इंडियन मारकेट क्यूज के बजाए भंगना करके शुरुआत करना चाहते है क्योंकि ये खुशी हम आपके साथ जाहिर करना चाहते है और आपके साथ एक उत्सव का माहौल बनाना चाहते है और ये जस्टिफाइट भी है हमने बहुत सारा डेटा देखा क्योंकि यहां इटिनाव स्वदेश में हर बात डेटा बैट करते है तो आपको क्या मालूम है कि इटिनाव स्वदेश के दो साल जो हो रहे उसमें भारत का जो मारकेट है इंडियन मारकेट है हमारा स्वदेशी मारकेट विश्य के सारे बजारों में सबसे जादा शांदार परफॉर्मिस दे चुका है इन दो सालों में डॉलर टेम्स में अगर आप देखें तो भारतिये मार्केट करीब एक से दो प्रसेंटी घटे क्या नहीं गुजर गया इन दो सालों में उसके बाद भी इंडियन इंवेस्टर मजबूती से खड़ा रहा इस बारे में हम आगे बात करेंगे प्रियंका आपका भी स्वागत है बहुत शांदाल लग रही है इन फाक देखे अजे एक बात है सबसे पहले जश्न किसी भी बात का शुरुआत भांगरा से नाच देखे में कुछ बदल गया आजे इसी की सपर बात करने जल रहा है विल्कुल इन दो सानों में काफी कुछ बद्ला है सवादेश इस पूरी जड़नी का साथ दिया है हमारे इनवेस्टर्स के साथ जैसे मैं बता रहा था प्यांका, यह मामूली बात नहीं है, बिल्कुल, इन दो सालों में दुनिया भर के मार्केट्स थे 18-28% नेगेटिव रिटर्न दिये, और हमारे मार्केट ने 1-2% नेगेटिव रिटर्न दिये, हम कम गिरें, अगर आपके पैसा या टूटा नहीं है, बुझार में पुझे दो सालों में कोई विनर, यह बात हम अक्सर करते हैं कि यह सर्वाइवल का मार्केट होता है, बिल्कुल, जी हां, चलिए आगे बात करते हैं हम कि और कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं, इन दो सालों में भरती के मार्केट, भरती एकॉनमी इतनी शांदा त the third fund की बात करते है, यह third fund market में image होके आया है, बहुत मजबूत, और इसनले जश्चन में अने इस third fund का उसका नाम है retail investor, जिसतरा उभरके आया है, भारती हां की आज कल शाम को में पाटी में भी था और मुझसे को पूछ रहा था कि जो ग्लोबल मैक्रो सीन बनके आ रहा है उसके बावजूद हमारा माकेट टिका हुआ इतना यहां से हमें कमसे हम 10 से 15 से नीचे होना चाहिए था अमोमन अगर आप इछले 18 साल की हिस्ची देखें क्यों न हजार करूर का हमारा S.I.P. नंबर हो गया है अगर आप कविता जी से बात करें वह आपको इंशॉरेंस के नंबर देंगी वह आपको एंपेस के नंबर देंगी उससा आप एड़ कर लीजे तो 40-45,000 करूर रुपे महीने का आपका ऐसे बात को लेंगे आजे देखें आपन कर देखें है तो यह तो बात हुए एसाइपी के नंबर्स की करीब 16,000-17,000 कोड़ के आसपास हम घूम रहे हैं और इंशोरेंस का और NPS का डेटा पकड़ ले तो फ्लोस बहुत वजबूत हैं और इसकी वज़र से इन दो सालों में हमने जितने बड़े जटके देखे वह बहुत बहुत तेजी से उनके अंदर बाइंग आगए क्योंकि साइड में बहुत ज़्यादा ऐसा बैठा हुआ है लेकिन यह देखिए हमारे स्क्रीन पे हमारे सबसे पसंदीदा सहयोगी डिंपी जी जो अकसर यहां सवदेश पे गदर काटते हैं आप दिख जाएंगे आपने बैठें है जो रिटेल इंवस्टर साली बाल बताई वह बिल्कुल दिल खुश कर गई और मैं बोलूंगा है दो साल जो इटिना सुदेश के हुए है यह उसी रिटेल जर्नी के साथ ही हुए है जहां पे रिटेल मजबूत होता हो दिखा है और अजे एक और चीज है आज मैं बहुत है जो आप मिस्स कर रहा हूं आप भंगडा बार बार मां पर डोल जा रहे हैं बल्ला कैते ना पंजाब हो गए पावर हाथ आप रोक निसकते जब डोल में जाते हैं तो कुछ-कुछ मेरको यही से बैटे-बैटे ऐसा लग रहा हाला कि मैं किसी में मुंबई नी आ पारा है बैटे वरे आपने साप उजादे तो अब तो यही से में पर बैटे आप जबात लेवा आइए डोले जी वापस आइए ना कि में केम आपने आपको हमें वही से केड़कर जिखा दी जेंक कैमरा पर बार बाटे पार अ कर दो कि अधिक आपके तरफ से भी घंगडा होगे आप आगे बढ़ते हैं जो बात कर रहे थे भी दिप्पी आप अक्सर एफ आया डिया के डेटा को आडिलाइस करते रहते हैं हम लोग साथ में तो एक बात तो ये दो साल ने बनके आई है कि बहुत स्ट्रॉंग थर्ड फरंट आ रहा है रिटेल इनस्टर जागरुक हो चुका है वो छोटी मुटी गिरावट से किसी भी तरह के पशुबेश में नहीं पढ़ता है और एक सिस् दिमाग लगा के डेटा के मदद से कैसे आप एक जबरदर्स शार्प इंवेस्टर बन सेगे इस पर भी बाच्शीत करते हैं और यह दिख भी रहा है अगर आप तो यह एक पावर है सिर्फ आप S.I.P. के जरहें आप रेगिलर ट्रेडिंग के फ्लोस में भी बड़ाथ भी देखने हैं और यह कौन है यह रिटेल इंवेस्टर है जब हम लोगों ने चानल लॉंच हिया था तो इनका आपको याद होगा तो परीब तीन ये चार करोर लोग इंवेस्ट करते थे और डिरेक दिमैट में का नाम था नंबर था अब वही नंबर दस क्रों क्रॉस कर चु तो रिटेल की खलबली बाजार का नया बाहु बली बन चुका है तो मेरी फेवर्ट हुई भी बाइदो वे ये देखें डिमैट अकाउंट का डिटा आपके स्कीन पर आ रहा है अगस्त में 13 को के करीब बहुत चुका है तो इन दो सालों में एक ये बहुत शांदार बात हो को ये रिटेल इंवेस्टर मूचिल फंड की तरफ से भी आ रहा है और डायरेक्ट भी आ रहा है लेकिन प्रियंका सिर्फ यही नहीं एकॉनमी का हल दिखी आप और इस पेजी का बहुत सारा दारोमदार आपको गवर्मेंट के रिफॉर्म्स को भी देना सब्सलूटली बि आप बजट में और बड़ी-बड़ी रिपोर्ट भी करती है आप तो यहां देखिए मैकेंजी ने एक रिपोर्ट निकाली थी अभी एक साल पहले जिसकी बड़ी तारीफ हूँ थी और हमारे प्रदान मंत्री जी ने भी उसका हवाला दिया था कि यह इंडिया का डेकेड लिए इंडिया की सेंचरी करेंट और इस पूरे गुरोध का जो तीजी दिखाई दे रही है बहुत बड़ा हल रिफार्म्स हर सेक्टर में रिफार्म्स हो रहे हैं रेलेवेज में डिफेंस में फिनैंशिल सेक्टर में टेक्नालोजी में और आपको यह कैपेक्स उसी यहां जहां में प्लाइ स्कीम का फाइदा मिलता है और मेकिन इंडिया पर जोर दिया जा रहा है वो सारे ही सेक्टर आइधिंक पसंदीदा है चाहे वो एलेक्ट्रोनिक हो, मिनिफाक्ट्रिंग हो अब को याद है कितने सारे फोन्स हम पहले इंपोर्ट किया करते थे अब तो आपल जैसी कंपनी यहाँ पर अगले पात साल में पाच गुनाता प्रोडक्शन करने वाला है यानि यह जो PLI स्कीम का, Make in India का, सबसे वहले तो डिफेंस में जो एक स्पोर्ट बढ़ा है पिछले 9 साल में 23 गुना हो गया है डिफेंस डिफेंस के सेक्टर और डिफेंस के स्टॉक्स की चाल तो हम सब में देखिया उसके पीछे रीजन है यह जो PLI स्कीम है और जिसना से डिफेंस पर completely indigenous का एक फोकस चल रहा है सरकार का और आप export oriented सारी moves देख रहे हैं डिफेंस स्पेस में मोबाइल उत्पादन के जो हम बात कर रहे थे मोबाइल और मोबाइल के पाद सारे हम import करते थे लेकिन अब प्रोडक्शन कर रहे हैं और अच्छी खासी ग्रोथ के साथ बढ़ रहे हैं लगब 23% के ग्रोथ आपको चीन के बाद भारत के लिखेगी आपने electronics की बात की मैं overall manufacturing की बात कर रहा कि पहली बात पहले तो हम manufacturing देज के लिए करते थे अब विदेश के लिए और अगर आप देखें कि तेल जो है सबसे बड़ा हमारा निरियात का इटम है इंपूर्ट का इटम उसके बाद electronics सबसे बड़ा था तो सरकार ने इंडस्ट्री ने साथ में मिलके उस सारे चीजों के उपर आप में बहर बनने ही कुशिश की है जिसको अभी तक भार से इंपूर्ट करते आए थे और हमारा राजस्त उसमें खर्च हो जा था तो इसमें electronics बहुत सारे capital goods तेल को तो अभी तक रिप्लेश नहीं कर रहे हैं लेकिन सरकार की और इंडस्ट्री की इंडिकी तरफ ग्रीन हाइडोजेन रिन्यूबल्स की तरफ जो फोकुस है आपको सा बड़ा रिफार्म रहा है तो तरक्की का नया मंत्र है वो है green growth और यह green growth अगर आप देखें तो इसको थोड़ा और बड़े level पर देखें तो पूरे renewables में solar green hydrogen renewables और काफी सी अगर आप देखें इसमें भी कुछ एक दरजन कंपनिया है जो बजार में बहुत तेजी दिखा investing opportunities यहां से बन सकती है उन सब के बारे में बात करते रहेंगे अभी हम चलते हैं डिंपी के पास वो भी कुछ डेटा लेके आए हैं और शोव में शामिल हो रहे हैं डिंपी आप क्या देख रहे हैं बिल्कुल अजे और यह बात है एकलौता इतीनों सुदेश ऐसा चैनल या पर ट्रेडर इंवेस्टर्स की इंसाइडर आपके बहुत जबरदस रहते हैं आजे वह भी हम रखते हैं दर्शों के सामने हमारे रिपोर्टर्स दिन रात मेहनत करके आपके लिए खबर लाते हैं पूरा पूरा एंगल हम आपके सामने रखने की कोशिश करते हैं खेर में दो तिन दिन से बाजार के अंदर एक रेंज सी बनी हुए है रेंज बरकरार है आज भी क्योंकि कल वापिस से शॉटिंग होई शुकरवार यानि कि यह पहला देन था ऑक्टूबर सीरीज का वहां स इंपॉर्टेंट पड़ाव क्या है उनिस पांसो कल भी हमने बचाया आज भी शायद हम क्लोजिंग विस्निस पर बचा देंगे एक बार नीचे चला भी जाए तो उनिस चार सो तक डढ़िएगा नहीं यह बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है आते बैंक निफ्टी पर वहा हम 45,000 के उपर आजेंगे फिराल अभी आप 44,800 और 44,500 इन दोनों लेवल्स को आप इस रेजिस्टेंस के तौर पर भी देखेंगे हमने फिर पूट कोल रेशो बगरा भी चेक की विक्स भी चेक किया तो विक्स में अभी भी 12 के आसपास है कुछ जादा बड़ा मूमेंट है PCR यह बताते हैं कि market fair valued है, over valued भी नहीं है और under valued भी नहीं है हमने दो शेयर भी आपके लिए निकाले है वो दोनों के दोनों शेयर भी आपके स्क्रीन पर आजाएंगे इन दोनों शेयर इसको फुरा समय दीजिएगा और मैं बोलूगा कि अगर आप इस बार दूसरी risk reward काफी अच्छा है यहां पर और चार्ट भी आपको clear कर देगा अजर आप इसको चेक करेंगे अच्छे से support इसके लदर बना हुगा है आप इसको कम से कम एक साल का समय देंगे तो मैं आपको guarantee से कह सबता है बहुत अच्छे returns आपको मिलेंगे लेकिन फिर भी क्योंकि finance में आप थोड़ा risk involved है तो सिर्पने वित्य सलागारों से इबर पूछ लीजेगा दूसरा share जो आपने निकाला वह है बायकॉन यह भी structurally मजबूस share है थोड़ा रखने वाला share है इसलिए मिलें दोनों share आज जान बुचके ऐसे ढूने है जिसको आज अब second anniversary of 189 सुदेश पे ल सब्सक्राइब बरते वहां तो खेल एक्मासफेर है अब हमारे मेहमान बीजोंगे हैं जिन से पूरा ही शो बनता है जिनकी बदालात हम आप से अच्छे से connect हो पाते हैं यह वह मेहमान हैं जिनोंने दिन रात एक किया हमारे साथ और इस मुकाम पर आकर हम खड़े हो गए है कि इन महमानों ने अपने दम के अपने इंटरियेंस से आप तक काफी हथ तक पैसा पहुंचाया में साथ सुमित मुल्चंदानी है संतोष मीना है साथी कुछ बो रहे हैं आज आपका ड्रेसिंग से इस तीनों का बहुत ही शांदार है संतोष जी का तो बहुत ही जबरदस स सुमित जी काफ इच्छे लग रहे हैं और खुश तो एक काम करें पहले तो जड़ा इटीन और सुदेश में आप हमेशा से मासा जुड़े रहें करीब करीब दो साल से आएक बार अपने एक्स्पीरियंस भी बताईएगा आपका इस चैनल के साथ कैसा रहा खुश और फिर इंडिया की यूट का जो प्रतीक है और इंडिया की जो पोटेंशल का बीकन है यह है आप हमारे लिए और एक कहाँते है कि वें टाइम इस राइग दा मास्टर शाल अपिर तो आपकी टीम इंडियन रीटल इंवेस्टर के लिए उस गूरू के जैसे प्रकट हुई है जिस इसका सबसे जादा जरूरत था इस समय पे तो इस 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 पर फेक्ट टाइमिंग जहां पे आपकी पूरी टीम में इंडियन रीटल इंवेस्टर को गाइड किया है लेकिन साथ ही एक चीज़ कहना चाहूँगा कि 18-0 Swadesh is the most mature 2-year-old that I have ever come across चीक है तो यही exuberance आपका combined with that experience is what makes you stand out so much once again आपकी पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई और जब आप यही 20 साल Swadesh का कमा celebrate कर रहे होंगे हम तब भी आपके साथ होंगे आपके साथ celebrate कर रहे होंगे तो बहुत बधाई आपको हम बहुत excited है आज के दिन के लिए and many-many congratulations to you and wishing you the best of many-many more years to come शानदार क्या वाद है दिल खुश कर दिया ना भी खुश है दिल खुश उनका नाम है तो किवा ना करेंगे मज़ा आ गया है विए एक बावदा में कि हम यहाँ पर जो भी अटेम्ट कर रहा है 1800 देश पे पहले बता दू इस समयरे मैं सुमित संतोश के पास जाओ यह बात आंशुर डिंपी मानेंगे कि हम दूसरे एक वैसल है जिसके अंदर खान पान बन रहा है बड़ी है खीर पकर लिए लेकिन इंवीडियंट्स आप लोग है हमारे पैनलिस्ट्स हमारे कोंट्रिबूटर्स हमारे सारे रिप्रूटर्स जो स्टूरियम रेक करते हैं हमारे रि संतोज जी आए बड़ी रंगयंगी किसम की शेड या यह कुर्था पहन के आए बहुत शांदार आपका भी स्वागत है यह पर शोपर तैंक्यू अजय जी तो सबसे पहले एतिनाव जोदेश को सांदार दो सालों के लिए बहुत-बहुत शुपकाम ना है और मैं तो जरनी का सुरू से हिस्सा रहा हूं तो यह मुझे लिए बहुत शांदाज जानी रही है और एक फैमिली फों मी चाहे आप लोगों चाहे जो टीम में लोगों कोडिनेटर है सभी लोग एक फैमिली की तरह लगते हैं सो मुझे लगता है यह तो जरनी स्टार्ट है अभी था हमें जाना है जैसे इंडिया का अम्रत काल है मुझे लगता है इटीनाव स्वदेश का भी एक अम्रत काल है और सबसे अच्छी बात ही कि इटीनाव स्वदेश की शुरूआत हो यह अभारा बाजार भी स्वदेशी हो गया है जहां एफाय ने करीबर 4 लाग क्रोड का माल बेचि और इट इस गोल्डन टाम फोर इंडियन इंवस्टर इंडियन इंवस्टर का स्टेक मार्कित में बढ़ रहा है आप वो पैसा बना रहे है पहले एफाय इसमें बहुत पैसा बनाए अब जो रियल ग्रूथ स्टोरी है मुझे लगता है रिटेल निवेशक भारती निवेश इसके लगता है इस स्टोक में बहुत पटेंशियल है इस स्टोक में खरीदारी करना चाहिए इस टोक अभी करेंटली 2100 के भाव के आसपाच चल रहा है हलाकि इस महीं ने में अल्रेडी काफी चल चुक है बट मुझे लगता है यह स्टोक आसानी से आने वाले एक साल में 3000 क दिखा सकता है तो इस स्टोक में खरीदारी कीजिए और अगर किसी को स्टोप लगाना है तो यहां पर 800 रुपे का स्टोप लोस है अप मैं इंडिया पर हाला कि यह आप संतोश जी का थोड़ा इंडेक्स को व्यू लेकिन उतना पॉजिटिव नहीं है सुथ मिल चल दानी मरसत है सुमिट जल्दी से अपने experience में बटा दीजेगा और साथ अपने shares भी और जब साथ की बात होती है तो तब focus हो जाता है learning पे तो जो आप काम करते हैं along with the trading calls या फिर जो market strategies जो चीज़े होती है वो होती है focus आप stocks के बारे में detail देते हैं और खास करके जो 11 बदे का चोग है स्पेशली जिसमें आप fundamentally retail investors को एक पूरा knowledge आप provide करते हैं तो वो सबसे important part है तो जैसे के हम यहां पे भी हमारा कोई group है हमारे कोई friends है तो हम उनको एक ही चीज़ गूरते है के when you are investing in anything better to gain knowledge तो यहां पे आप knowledge के लिए बहुत helpful है जैसे टेंटी जी आप सुबहे को पूरा options का chain data या फिर कोई भी stock है आज उसके पूरे में data अजय जी प्रियंकादी जो सुबहे को पूरा पूरा economical activities discuss होती है निकुन सरका सेशन देखी है even on the closing bell so morning to evening तूरा एक साथ मिल जाता है during the market hours तो वो सबसे important है तो सबका साथ सबका विकार जैसे बोला जाता है तो वो बस एक retailers के स सब्सक्राइब है और आगे भी continue रहेंगे we are the part of the team of Swadesh continue रहे का हमारा भी और आपके साथ हम भी जोड़े रहेंगे और राइट ठीक है बिलकुल बहुत बहुत शुक्रिया हमारे सारे पैनलिस्ट का भी और इस खास कारेक्टर में सबका स्वागर भी तो चले आज की अप ट्रेडिंग पिक्स भी शुरू करता है क्योंकि मुनाफिकी बातों हमेशा होती है तो व्यूवर्स के लिए आज की स्ट्राटजी क्या होने चाहिए चले शर्वात सुमिट सही करता है सुमिट आप आज के अपने आइडियास बताए यागा पहले मेरा पिक रहेगा इंडिगो पे इंडिगो के प्रोमोटर से अपने एक स्टेक सेंग किया था और उसी सेशन में हमारा डिसकस हुआ था कि हाई है 203-0 के करीबन यहां पर वेट पीजिए आज का अगर फर्स्ट अवर्स अगर यहां पर सस्टेन कर जाता है तो यहां पर बाइंड बना सकते हैं और एक फ्रेश बाइंड आप यहां पर कर सकते हैं अगर एक्टिविट हो जाता है तो मेरे टार्गेट रहेंगे 2588 2657 और सेम मेरा सप्टोर्ट जो था पहले 2320 यह एक स्टोप लोस की तरह काम करेगा जो सेकंड टिक रहेगा वो रहेगा है एच्पील पावर का देखिए एच्पील पावर यहां बनाया था 290 के करीबन और वहां से एक चोटा सा प्रॉफिट बुकिंग आप दो सकते हैं सिर् अजरियां रहेगा वो एक से तीम महीं में करेंगा यह तो हूँ सुमिट की आज की ट्रेडिंग आइडिया खुर स्थं बी बात करता हैं कुछ कभ ही आज कर ट्रेडिंग आइडिया इसले पेटाएं और यहां पर Canada Bank एक stock है जिस पर हमारा particularly favorable view है तो यहां पर अगर आपको पोजिशन लेना चाहे है 395, 410 के दो targets के साथ आप इसको long position के लिए consider कर सकते है 370 यह आपका stop loss रहेगा जहां तक mid gap stocks का बात है वहां पर सिर्मा SGS यह stock हमने पहले भी discuss किया था हमारे targets भी इसमें अचीव हुए है और stock उसके बावजूद आप देखें तो अच्छे खासे volume pickup के साथ अच्छा momentum दिखा रहा है relative strength is very apparent तो यहां पर आप अगर near time के साफ से लिए चाहें तो 636, 45 के targets से buy करें 600 यह आपका stop loss रहेगा तो इस फेर mix of large cap and small cap names Canada Bank and firma SGS यह दो हमारे आज के picks रहेंगे ओके ठीक है तो आज के मिमानों ने अपने बिने trace दे दी हैं तो उमीद करते हैं कि आज इस शुब घड़ी के अंदर जो trade आपको मिल रहे हैं बहुत ही आपके काम आएंगे और हमेशा से काम आते रहे हैं यह तो आपने खुद से भी feel किया है अब मेरे साथ मेरे से होगी शरत जूड़े शरत का काम सिर्फ खबरे देना नहीं है बल्के खबरे निकाल निकाल के आप तक देना है वो आपको खबर गर्म वाला सेगमेंट देते हैं का खबर है शियर में क्या हो रहा है स्टॉक्स न्यूज यह सब कुछ शरत के पास ही रहता है शरत गुड़ मॉनिंग बताएं जरा आज के खबरों वाले शियर कों से हैं जो आई प्यो सेगमेंट में अपडेटर सर्विस की जो लिस्टिंग है वो मुटेड एक्सपेक्टेड है वेलेंट लाब्स जो वेलेंट और्गानिक्स की आम है टेक्निकली वो थट्टी टाइम सब्स्क्राइब हो है अपने लास्ट अब सब्सक्रिप्शन में क्यू टू अपडेट्स में फटाफट बता देता हूगी स्ट्रॉंग नंबर्स बजाज फइनांस, CSB बैंक, YesBank, Bank of Maharashtra, APL Apollo Tubes ने दिये हैं अगर लाजली मिक सेटफ नंबर्स जो है डीमार्ट से आया जो एविनी सुपरमार्ट से वीक सेटफ Q2 अपडेट अगर देखे ऑपरेशनल तो वीमार्ट, साउथ इंडियन बैंक और वेदानता है खबरवाले शेयर्ज में फोकस करें तो IDFC First Bank के QIP एशू खुला है तीन हजार करोड के लिए जो फ्लोर प्राइस है वो लगबग 95 रूपीस पर शेयर है मारुति सुजी की को 2160 करोज का नोटिस आया है आईकार वेबाग से CCL प्रोडक्ट में जो है कल हमने खबरगर में सेग्मिन में बताया था कि फंड बाइंग देखने मिली और आज जो है NJ Mutual Fund ने जो है लगबग 0.5% स्टेक की अकुजिशन की है अदानी एंटरप्राइजेज में अभूधावी की जो IHC है उनकी स्टेक 5% से उपर हो गई है Hero Motor Cop की जो Harley Davidson की जो डिलिवरीज है वो 15 October से स्टार्ट होने वाली है Raymond जो है लगबग 300 कोड इंवेस्ट करने वाले अपने रियाल्टी आम में जिसका नाम है 10X रियाल्टी तो इस स्टाक को जरूर अपने रडार में रखेगा प्रस्बिल ट्रेइज भी डिसकास करेंगे लेकिन क्योंकि यह मौका है खास एटी नामस प्रदेश की दूसरी साल की राया है और आज दिन पर बाजार पर इंडस्ट्री पर और राज्रिती के दिगजों से हम बात करते रहेंगे आपके लिए इंपॉर्टन केंक्लूट्स लेकर आएंगे और इसी कड़ी में हमारी सायोगी अजय शर्मा ने जब माराथान ट्रेंड्स के अतुल सूरी से खास बात चीत की थी तो आए सुनते हैं उन्हें कौन से सेक्टर इस वक्त पसंद आ रहे हैं उनका क्या नजरिया बन रहे हैं बन रहे हैं बैंकिंग तमाम सा हमारे सपोर्टर हमारे साथ अतुल सूरी जुड रहे हैं अतुल भाबस शुक्रिया हमसे बात करने के लिए अग्रजलेशन थांकि वही मच्छ एटिनाफ सदेश की सेकंड अनुवसरी प्राम से बादशीत कर रहें अब में बात तर चाहूंगा आप सो क्या अपने पोर्फ में ठीक है दूसरी बात है इंजिनियरिंग जो है और थर्ड है डिफेंस तो यह हमारे एक उवरवेट थीम रही है हमारा अंडरवेट थीम रहा है लाज कैप बैंक्स और आईटी तो उसमें कोई बदलाव नहीं है एक जो चेंज हुआ है हमारे पोर्टफोलिय में हमने दे हमारे पोर्टफोलिय में जो हमारा प्रोसेस हमें फिर से दिख रहा है काफी सारी फार्मा कंपनीज में जो नंबर आ रहे हैं बहुत अच्छे हैं जो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है और उसमें ब्लू आउट साते हैं अभी पिछले महीं ने जब यह अपना जी 20 हुआ और एक ग्लू आउट वापिस आने लगा तो क्या अर्ली आपने बैट्स ली थी यह भी होल्ड कर रहे हैं यह लगता है कि इसमें ऑपरचुनिटी साइज ऑफ ऑपरचुनिटी बड़ा है पहली चीज देखिए कि यह जो एक सेक्टर है वो दस साल से चलानी तो वह बहुत बात होती है कि जब यह दस साल के कंसॉलिडेशन से कोई भी स्टॉक या ट्रेंड बनता है वो छे महीने साल में खतम नहीं होता वो काफी साल चलता है तो एक तो भई यह अंडरोंड थे डिसलाइक थे अंडर रिसर्च थे यह स्टार्टिंग बहुत ज़रूरी है दूसरा ह है size of opportunity बहुत बढ़ी है अब जो orders है कली थे orders जो exactly जो orders आये है वो इतने बड़े हैं तो मुझे लगता है कि size of opportunity अब बात है execution की अब वो तो time ही बताएगा but the way the government की policy है approach है मुझे लगता है कि अगर यह execute कर पा है यह बड़ी stories हो सकती है चीक है तो मतलब a lot of time investors यह भी risk करते हैं अच्छी story में they got it at the right time लेकिन जल्दी sell out कर गये तो यह hold है आपके साथ से अबे trend की strength कोई नहीं जानता वो तो समय ही बताएगा but the beauty is कि जब तक वो trend violate नहीं होता है आप उसे क्यों छेड़चानी करते है अगर अगर अच्छा स्टॉक आ गया जिंदगी में बहुत कम बार अच्छे स्टॉक मिलते हैं पर जब मिलते हैं they are game changers and you need to give it that time अच्छा इंजिनिरिंग हमने देखा कि आपने capital goods और इंजिनरिंग उसमें electronics पी कर लेजे manufacturing का यह भी multi billion trillion dollar theme इंडिया में बन रहा है और data speaking for itself आपने यह जो stocks से अच्छे you are deep in the money I'm sure अभी अब होल कर रहें इंजिनरिंग इंजिनरिंग स्टॉक मुझे लगता है कि देखिए यह भी जो है educational under performance रहे हैं 2008 में top किया था यह 2021-2022 तक इनकी कोई ज्यादा returns नहीं थे लेकिन जब यह चले हैं यह अब एक साल में खतम नहीं होगा the thing is कि मैंने यह देखा था कि 2003-2008 में भी ऐसे ही जो था जो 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 composition of rally थी वो बहुत similar थी कि यह था capital goods, engineering, infra, जो domestic facing, manufacturing faces है तो जब domestic cycle change होता है यह 6 महीने साल की स्टोरी नहीं होती यह 3-5 साल की स्टोरी होती है और हमें अकसर लगता है यह तो बहुत बढ़ गया, बहुत बढ़ गया, because हम एक conditioned होते हैं, हमारा mind जो होता है बस उतने ही stages में सोचता है पर अगर आप history देखें, तो market has a way of surprising, इसलिए कहते हैं, हम trend followers हैं, हम trend को predict नहीं करते हैं, क्योंकि सच्चा ही है, आप और मैं हम, दुनिया इतनी change हो रही है, इतनी फास, हम नहीं, हम नहीं, question है, इसके बहुत train क्या दिखा रहा है, हमारा काम है कि हमारी जो ship है, उसको navigate, board को move कर पाएं, कि हम wind के साथ हो, नहीं तो समुंदर market इतना strong होता है, यह आपको एक जड़के में तोड़ देगा, अचा, financials पर आपने थोड़ा underweight कर लिया था, in fact, last कुछ महिनों से, bank nifty भी काफी lackluster हो गई, अब पाइट सिक्टर, large bank पहले top out किये, PSU से पहले, अब PSU banks वापने साथे दिखते है, अपने financials को कितना बड़ा हिस्सा बना रहा है अपने portfolio का, financials में, मैं underweight हूँ, लेकिन underweight हूँ, वो large banks में, जो famous name है, मुझे actually सबसे ज़्यादे interest आ रहा है, NBFCS में, मुझे लगता है कि वहाँ जो है, वहाँ पर अनक स्टोरी है, तो जो, एक sector जो होता है, वो इतना बड़ा sector है, उसको आपको segment करना पड़ता है, banks और financials आप देखें, तो भई, market का 30% जो भी है, इसका percentage है, बड़ अगर आप इसको segment करें, तो आप देखेंगे कि बहुत PSU bank और private sector bank में, अलग चाल है, NBFCS में अलग चाल है, NBFC के चाल भी करना पड़ेगा, कार्पिट बॉम्मिंग, अगर आपको इंडेक्स कराना है, तो पचास स्टॉक, तो इनका अलोकेशन हम ज्यादा है, तो बड़ 10% अलोकेशन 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 NBFC में ही है, अपर पूरा comfort NBFC राली में? मुझे अलगता है, और यह जो नाम भी है, य उनके नमबर्स भी आ रहे हैं, और ट्राइस मुवमेंट है, अगर तीनों एरोज उपर है, और ट्रेंड उपर है, तो दिन भी डॉंट फाइट, तो एंडेक्स पर अपने clear call दी, आइट की अंडर परफॉर्मंस, और उस पर दोनों तरह के व्यूज आ रहे है, इस बर हमने अपने कंपनी में कॉशिस थे वो, उसके बाद अंडरों से थोड़ा तरह रहे है, आपको लगता है, आपको लगता है कि आईटी में भी जो है ना, कि हमें लाज कैप और मिड कैप में सेग्रेड करना पड़ेगा, विकास क्या है कि हमां, देखिए, इसको एक और स्टेप हम ऐसा क्यों सोचते है, कुछ इंडिया में जो सेक्टर इन्डाइसिस कृट किये है यह बहुत लंपी होते हैं, ठीक है, आपने काrive नीकर रहे हैं, तो हमने क्या है हमारे खुद थीमाटिक बार 20 index is बनाए है, वह हमारे bespoke index हैं, हमने सब स्टॉकeks को दंडे के basis पर सब्सक्राइब करेंगे तो मिड़ की स्टोरी अलग है मिड़ की स्टोरी अलग है और लाज के इस बार देखा इस कोटर गॉनबाय में कि टीसियर सिंफोसिस और सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर इतनी तेजी है आप उसको बैंकिंग में भी देख लीजिए अगर पी एस यू बैंक का वेटेज देखे तो कुछ नहीं है एक SBI चोड़ के किसी का वेटेज नहीं है पर यहां पर इतनी तेजी है आप उसको बैंक मिफ्टी में नहीं क्याप्चर कर सकते जब तक आप मार्केट को सेगरीगेट नहीं करेंगे जैसे हमने किया हमारे almost 42 प्रोप्राइटरी इंडेक्स हैं तो उसमें क्या है हम उसको थीमाटिक बताते हैं और घूम पिर के हम उस थीम बेस्ट आप मेरा कंसर्ण यह है कि इनमें एक पहले तो था कि यह बहुत एक बहुत लंबा रन्वे है इन टरम्स आप लाइन ग्रोथ वहां पर चालेंज़ आ रहे हैं बट मुझे लगता है कि जो मार्जन कंप्रेशन है ना वह बहुत इशू है जैसे हमने कच्छे तेल की बात की ह तो मुझे लगता है कि यह एक प्रॉफिटेबिलिटी पर प्रॉब्लम रहेगी तो इस हिसाब से एक बजाज जिसमें इतने सारे सेक्टर्स चल रहे हैं और जैसे बोला कि हमारे पास तो हमारे बीसी बिलिट्स है तो इस हिसाब से फिर हमें थोड़ा जड़ा हमको जो है सब्सक्राइब करने साथ चलना पड़े जा एक में आखरी सवाल आप से जाना चाहूंगा मतल की स्मॉल क्याप मिट्कैप एक एसे वेटरन फंड जो आपने बजार का लास्ट डेकेड्स का वो देखा है पाटिस्परिशन तेजी मंदी इंवेस्टर बीहेवियर और इंडि प्रॉफिट ले लेना इपने कि यह में इसको बहुत सिंपलिस्टिकली बताऊं के मतलब दो तरीके से एक तो गराप प्राइस चार्ट जेखे जहां पर 90 डिगरी का एंगल है वहां पर मेरे हिसाब से प्रॉफिट लेना ट्रिम डाउन करना उसको चेस करना मेंक्स लॉड करेक्शन आयकर इनमें कर्रेक्शन भी शाप आता है तो एक बार जो है सिंपलिसिटी में बताता हूं कि अगर 90 डिगरी के एंगल है तो बहुत धान रखिए और दूसरी बात कि जैसे हम तो अब प्रॉफेशनल इंवेस्टर्स हैं हम उनका फंडमेंटल रेखते हैं जहां पे फंडमेंटल और वैलिएशन नहीं है वहां पे नहीं हाथ लगा थे और इंट्रिस्टिंग पार्ट है कि स्मॉल और मिड कैप में इतना डाइवर्स है इसमें आज भी आपको स्टॉक्स मिल सकते हैं जो एक लो डबल डिजिट पी के है 10, 12, 15, 18 पी के अभी भी स्टॉक् करेक्ट होगा मार्केट यहां भी होंगे लेकिन यहां पे क्या है करेक्शन में कुषिन रहेगा और जैसे मार्केट टर्नराउंड होगा यह वापस हो जाएंगे तो आप अगर इसमें खेल रहे हो एक इस स्टेज यस रिस्क रिवार्ड जो है काफी चैलेंजिंग है बट और यहां तो बी स्टेंसिबल अवाट इट राइट अर्ड़ाइट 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 बात करने के लिए हमेशा हमें प्यार देने के लिए और गाइडेंस देने के लिए गाइज बैक्ट यह करीब 10-15 मिरिट की चर्चा होगी और मैं आप से निजी तोग पर सारी चीजे एड्रेस की गई है भले बास सेक्टर की हो रही है लेकिन अपने ट्रेडिंग एबिलिटीज भी आपके सामने शो करी है यह जो तस्वीर आप अभी देखता रहे हैं यह इसी इंटर्वी की तस्वीर हैं और मैं रिक्वेस्ट करूंगा इसको आप ज़रूर एक रिपोर्ट्स क्या हैं महां पर हम देख रहे हैं कि काफी मस्पूत ग्रोट बरकरार रखी है कांपनी ने जफ्रीज का कहना है कि इन बेफसी पाक्त में इंफाक्ट बजाज फाइनांस इनकी टॉपिक है और मॉगन सानली का कहना है कि ओवरॉल 33 तो 35 परसेंट एफ़एफवएफवएफवएवए तो और जफ्रीज के तरफ से खरदारी की राया आ रही है मॉगन सानली ने हाला कि अपनी ओवरॉवएफ की राय को बढ़कर आ रखा है और अपना टागेट पैस भी उन्होंने बढ़ा कर 10,300 पर प्रतिशार पर कर दिया है इसके अलावा M&M Finance की तरफ से भी हमने देखा कर मार्केट क्लोज होने के पहले उनका Q2 अपडेट आ रहा था और लाजली सिटी का कहना है कि डीलर अडवांस के चलते एउम ग्रोथ को अच्छा सपोर्ट मिलता हूं नजर आ रहा है स्टेज 3 स्टेबल है और स्टेज 2 में इंप्रूव्मेंट में जर आया है नाएम साला के आगे चलते हुए थोड़े लोवर ट्रेंड कर सकते है क्योंकि अब कम्पनी लोवर यिल्डिंग आसिट पर फोकुस कर रही है तो इसी के चलते सिटी की तरफ से खरदारी की राय आ रही है और मॉंगन स्टैनली का कहना है कि डिस्पर्समेंट लोवर दन एक्सपेक्टर र रहेंगा डिपॉसित रैंप और हाउसिंग बुक यह कुछ इंपॉर्टन फाक्टर्स रहें के घ्रोट को लेकर तो इसी के चलते है जेफ्रीज ने एच्टेफ्सी बैंक पर खरदारी की राय को बढ़करा रहा है ओंसी पाक्स में रही का मॉंगन स्टैनली का पॉसिटिव स्टांस है यह सेक्टर पर क्यूंकि रिफाइनिंग अपसाइकल है बेटर कैपिल अलोकेशन है और अंडर अप्रिशेटर एर्निंग्स क्वालिटी भी है बीपी सीयल और आयो सीयलों के मुताबिक काफी पॉसिटिवी सप्राइस कर सकते हैं काफी सारे फ्रंट पर तो इसी थाउसन क्रोर का केपेक्स भी लाइकली है फ्रंट इसी के चलते जेफ्रीज ने पावगुरेट पर करदारी की रायक उबद करा रखा है टागट प्राइस दिया है दो सो बारा रुबए प्रती शेयर का चलिए आगे बरते हैं भाव धनिवाद वामाक्षी इन सारे स्टॉक्स को डिसकेशन हम आगे लेके चलते हैं लेकिन हमारे एक और एक मिधावी छातर जैसे कॉलेजिस में होते हैं ऐसे बहुती मिधावी कॉंट्रिबूटर है यंग है वो लेकिन उनके कंधों की उपर आप से मुलकात नहीं हो पाई क्योंकि आपको वैलों जो चले गई तो मैंने पहले ही मौफी के अरजी दे दिये बड़ पार्ति भाव शुक्रिया अपने सहयोग के लिए दो साल हो रहे है इटिनाव सदेश के दन्यवाद अजय आपको आपकी पूरी टीम को विशी वह वर अपकी सेहिंग बंडे जल्ली वो बोलते हैं किज के लिए बन फॉर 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 टॉक तो मैं आप फिफ्टी-फिफ्टी परसें इकुल वेड देते हैं पंडामेंटर्स को और टेक्निकर्स को जो मुझे बहुत भी पसंद थैंक्यू रही माच कि यह मैं निजी तोरे बता रहा हूं कि जो नए इंडिया का नए इंवस्टर है जो कि एक रेटेल से इंस्टूशल की जरनी स्टार्ट कर चुका है क्योंकि पुरा देश रेट हुआ है तो सारे इंवस्टर्स रेट हुआ है अपने अपने प्रपोर्शन में अपने के पासिटी के हिसाब से और सबसे ज़्यादा अगले 10 साले भारत में बनने और इनों का तरीका बाजार को अप्रोच करने का एक हाइब्रीड तरीका होता है इसलिए हम यह खास तोर पर यहाँ पर यह अप्रोच लेके चलते हैं वह चार्ट को रेफरेंस के तोर पर यूज़ करते हैं मेडियम टर मुव्मेंट वह फंडमेंटल को भी देखते हैं और एक हाइब्रिड वे में पैसा बनना चाहिए यह फूकस है वो किसी लकियों के फकीर नहीं हिसाब कि हम यह करेंगे यह हम भी करेंगे आगे वरते हैं कुछ स्टॉक आइडियस की बाद कर लें ग्लोबल की उस्टॉक नेगिटिव नजर आ रहे हैं पार्फिब दोचार अच्छे स्टॉक बताईजे इसकी नजर जो के बजार घटता है यहांसे तो आप लोगे तो यहां पर काफी दिस्ट्रस है ग्लोबल इपर नाइट्रेट में 1600 करोल का एसे टॉन का प्लान डाला था उस ताइम पर बहुत ही स्केटिसिजम था कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट डाल रहा है कंपटी के बहुत बुना ज्यादा तो यह प्रोजेक्ट में अगर स्प्रेंट्स नहीं मिलते है तो क्या होगा लेकिन लगी यह कंपटी के लिए बिकोज एक शांदार फिक्स्ट आसे की कॉलिटी में बनाई थी उनका जो जिस्टिशन पीरेट था वो बहुत कम होके हमने देखा कि ब्रेक इवन पॉंट बहुत जंदी आ गया और आज के तारिक में वो पूरा जो केटेक्स है उसको रीकॉप क आपके तारिक में भी अगर में प्राइसिंग और स्प्रेट्स देखू तो ऐसे प्रोक्सित जो बाइस से पच्छिस टका के अबिटा वार्जिंग कमकी यह कमा सकते हैं तो मुझे लग रहे है कि आपके तीन से पाट सार के अधिक एक शांदार इंवेस्पेंट बेट है त अब आप्या था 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 आप्सो करो का अभी थर्टी फ्राइंट करो का अधिक एक्सिशन में उन्होंने बड़े बड़े पोजेशिक पे इस इसकी सूरफ दाने बोजेश्ट तो टेखनी कली विया क्वालिफएट फोर सच सिमिला पोजेश्ट और बहुत ही सिलेक् और यही प्रोसेस आगे जाते ही यह कंप्री को मुझे देख रहे कि बहुत अच्छी तरह से स्केल करने मदद रहेगी तो यह दो स्टॉक से जो लंबी अधी क्लिए अगे के पांच सालों के लिए तो अच्छी बैतरीन पिक्स आपने चूज के हैं मारे व्यूवर्स के पो लेकिन आज के लिए ट्रेट स्ट्राटेजी कहां बनानी चाहिए कुछ न्यूज पे स्टॉक्स ले ले लेते हैं जो भी हमें शरत भी बिता के गया है स्ट्राइट्स फार्मा में एक यूस अफ्ड अप्रूवल मिला है फे शॉल ट्रक के लिए और इस पक फार्मा स्पेस पर नजर रखनी भी चुए है कल गौतम शा भी मारे से चानल के थे वह बिता के गए थे यहां से उन्हें 10-15 परसंट के जम फार्मा स्पेस में दिखता है और जिसना से बाजार डिफेंसिव मोड में है ऐसे स्टॉक्स और जहां पर न्यूज हो तो उनमें एक अच्छी मू क्या इस बेस पर आज की इस न्यूज पर एक अच्छा ट्रेडिंग गें मिल सकता है कुछ स्ट्राइट्स फार्मों को आज आज आब बाइ करेंगे बिलकुल सपोर्ट के पास है 490 के आज़ पास के सपोर्ट जोन है उसी के आज़ पास इनमें बेस बना रहा है हला कि ओवरल ट्रेंड बिल्कुल पॉजटिव है तो हो सकता है इस न्यूस के चलते और जो सपोर्ट लेवल से इसके आज़ पास के बाउंस मिले तो इसमें कम रखें तो ओवरल मार्केट के टेक्च्चर थोरसा वीक है और साथ ही अगर देखें तो स्टॉक हल के से एक प्रॉफिट बॉकिंग जोन में भी है लेकिन जैसे मैंने कहा ओवरल स्ट्चर यहां पर जो है पॉसिटिव है तो कम क्वांटिटी के साथ ही सही बट आप यहा एक पॉजिशन कंसेर्डर कर सकते हैं एक सुमझ रहे हीरो मटकॉप पे अपना व्यूपाइंट देना यह पूरे महीने की हिसाब से देना है हाला कि मैं उतारों 15 अक्टूबर 2023 है निकि इसी पंधर तारीक को ही हैले डेविशन X440 नामके नई बाइक हिरो मोटकॉप लॉंच कर रहा है लेकिन आप इस चार्ट को देखे और पूरा महीना रखना इसको जड़ा देखे बताइए क्या स्टॉप है और क्या टार्गेट है आप देखिए यहां पर पूरा एक कंसोलिडेशन फेज सल रहा है आप देखिए जो न्यू हाई बनाता करिबन फर्स्ट प्रगर्स को बनाता उसके बाद एक रेंज में ही स्टॉकट का हुआ है 2950 से लेके 3100 की जो रेंज है तो मैं यहां पर थोड़ा सा वेट करना चाहूंगा पर्सो की केंडल काफी अच्छी बनी थी लेकिन मैं वेट कर रहा था इसको अपसाइड जाने का लेकिन काल आप देखिए में तो पूरे जो आटो पैक है बारुती ले ले लीजिए टाटा नेगेटिव फेज बना था तो अब यह जैसे ही क्रॉस होता है यहां के एक बाइंटम बन सकता है और मेरे भी जो पहला तर्गेट रहेगा वो करीबन यहां से 100 रुपर 3180 का रहेगा और श्टॉप्लस आप यहां पर मेंटें कीजिए 2960 का हीरो मटर कॉप को आप बाइ करेंगे आज उस पर भी एक खबर है और उस चलते और वैसे ही टूबला स्पेस के जिसरा की नंबर आरहे हैं आपको इस पेस में और इन स्टॉक्स में नजर रखनी भी चाहिए लेकिन नजर और कहा रखनी चाहिए एटीनास वदेश के दो साल पूरे होने पर यह जो खास पैनल हम लेकर आएं लगातार इंट्रक्शन्स हम लेकर आ रहे हैं हमारे मानेजिंग एडिटर ने कुछ डाल में आने भी एज़ए के चेर्मिन दिनेश खारा से कास बाचीट की थी बाचीट में दिनेश खारा ने क सब्सक्राइब सिखी एज सीवर्पने लेकन कि पर पत्सक्राइब करून हो गया है ुद्धन के मिया हो गयाij सब्सक्राइब को आगे बढ़ाते हैं दिनेश खारा साथ के साथ खारा साथ हमारे साथ बाचीत करने के लिए बहुत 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 शुक्रिया तो पहले बात करते हैं मिलियन्स और करोर्ज ऑफ बारवर्स कि आजबिया अजबर को डिवाली पर दशेरा पर कोई दोफा दे सकता है हमने अपके वार अभी अल्री होम लोन को इंटरेस वेट कम कर दिया है एक पॉइंट फाइव जरो और साथ हम सब बढ़ने भी जादा कर अज़ाए और साथ हमने कोई processing fee नहीं हैं तो इसलिए जो है card loan, home loan किसी में कोई processing fee नहीं है तो इसलिए हमने अल्ली फेटिवल के महल को देखते हुए अपने घाकों के लिए कुछ उपलब्ढ़्यां अपलब़् दी है इस बार फेटिवल सीजन आपको कैसा लग रहा है पिशले साल से अच्छा रह फिर भी थोगा बहुत कोविट का इंपक्त है इस साल तो वो कोविट का इंपक्त बिल्कुल भी नहीं है तो इस कारण से फैस्टिवल सीजन में बहुत उमंग होनी चाहिए और उस उमंग के साथ-साथ एकनॉमिक एक्ट्विटी लेवल भी काफी अच्छ होना चाहिए ये मेरा मानना है SBI ग्रो कर रहा है और ऐसी बेस पर ग्रो कर रहा है जो की एक बहुत ही कमेंडिबल सी बात है मगर क्या तीन-चार साल तक आपको लगता है इस हायर बेस पर SBI टैबल डिजिट पर ग्रो कर सकता है हम लोगों ने जब हम ग्रो कर रहे हैं तो साथ-साथ इस बात का ध्यान रखा है कि जो बैंक के स्ट्रक्चर्स हैं वो सब स्लैक बनाया जाएं कि वो आने वाली ग्रोथ को सपोर्ट कर सकें इस कारण्ट से मेरे को पूरी आशा है कि हम आने वाले दिनों में भी इस तरह से सपोर्ट कर पाएंगे और हमारे परडक्ट इंट्रेस्ट रेट्स उनके परडक्स के इंट्रेस्ट रेट और उनमें जो कस्वें के लिए convenience है उसके उपर विशेज ट्रूप से ध्यान दिया जा रहा है जिससे कि हमारे घ्राकों को अच्छे से अच्छा परड़क्ट easily मिल पाए और in the most convenient way अपने जिसमी चैनल से वो अवेल करना चाहते हैं उसको अवेल कर सकें यह हमारी एक कोशिश है करा सब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इंडिया का सबसे बड़ा बैंक है मगर जब मैं दुबारा सवाल पुछ रहाता है मेरे जहन में का भी HDFC और HDFC बैंक का वले हो गया बड़े हो चुके है एक इतना बड़ा जो बैंक बना है उसका सेक्टर पर क्या भाबाब पर सकता है देखे एकानमी में वहारी गोर कर रही है ओसके लिए उसमें आप बैंकों के गोर करने की काफी चुकनिटी है तो इसको देखते हुए मैं जैक होओंगा कि हाँ, बड़ा बैंक आने से एक सपोर्ट मिलेगी एक नॉम्मिक एक्टिटी को और आगे बढ़ाने के लिए खाना सब बैंकिंग एक शेतर है जिसके अंदर हम कभी बहुर नहीं देखते हैं हमने टेलकॉम में बहुर देखिए की हमने ए फेमसी सेक्टर में बहुर देखि अजिक और ब्रेसा इनफरमेशन गैबर करने के लिए भी क्लाबरेशन चाहिए और एक अच्छा अंडर्टिंग करने के लिए यह भी क्लावरेशन चाहिए हम लग पूरे एको सिस्टम में जो भी कुछ इंफोर्मेशन अवेलबर रहती है उसको यूज करते हैं फॉर डिसाइडिंग फादा लेंडिंग डिसीजन्स और उसी तरह से भारत वर्ष में अभी भी कंसौर्शियम का एक परचलन है अगारिकन केंड़ेशन का एक मुल्टिकल बेंकियर करते थे यह मेंलटिकल बंकियिन का इक क्लावरेशन पर ही रहता है था कि मैं बैंक्स कंपीट खते हैं परर कउलावरेट भी करते हैं यहारा प्रेंसिल एक एक खास प्रश्न लोन के upद्ड की और эпूंपर क्युके कि आपको लगता है कि HFC यहां लोन के इंडर वार हो सकता है कि इस बार वार यूज नहीं करना चाहता हूं अगर SBI ने तीन-चार साल पहले इस स्वेटर के अंदर एक नया पर इंडिड्यूस करा था काफी अट्राक्टिव रेट्स इंडिड्यूस करी थी क्या बार हो सकता है CPC हमने क्रेट की थी हम लोगों ने उसके लिए प्रपेशन पहले से ही शुरू कर दी और एक सो पचास CPC हमारी जो हैं पुरे भारत वश्रू में और एट कर दी जिसे बंदा जूद की तैयारी नहीं लेकिन आपने कस्मर्स को सर्वेज देने के लिए हम लोग पूर उप से शक्षम रहें यह हमारी एक कोशिश थी तो इसलिए हमने वो काम शुरूर से पहले सी आरम कर दिया था और मेरे को लगता है कि हम जो कामपिटिशन है उसको फेस करने में काफी शक्षम है और अभी भी हम देख रहे हैं कि हमारा जो अंडर रैटिंग है होम लोन का तक्रीब चादा परसंट चादा परसंट से उपर का भी भी जो सोर्सिंग है उसमें इंक्रीज हुआ है अगर मैं इस बियाए की जर्नी देखो तो पिछले तीन साल के अंदर कई बड़े परिबरतना है आपकी टीम ने एक काफी ऐसी चेंज़ेस कर रहे हैं जो कि डिफिकल्ट है आर अगला बड़ा बड़ा ट्रिगर जही है कि हमें अपना जो निम है वो हम इस लेवल पर मेंडिन करें जो कि एक अच्छा लेवल है थ्री पाइंट फॉर फाइफ सू प्राग्रम मेंडिन कर पाएंगे तो हमारा जो एबिलिटी टू प्लावबैक प्रॉफिट है वो इंप् पिश्टे साल हमने पाचास यार क्रोड के प्रॉफिट में से चालिस जार क्रोड हमने प्लावबैक किया था और उस से पिश्टे साल में बत्रिस जार क्रोड का प्रॉफिट तो हम इस तरह से प्लावबैक करकर जो है हम एस पेई की बैलेंशीट में जो गोथ लिवर होना करेंगे जो कि हमारे को एक नैच्रल एबिलिटी टु गो दे देता है बैलेंचीट में तो उससे जो आरोई और रोई दोनों ही अच्छे होने वाले तो जहां पर एजबिया भी है मैथमेटिकली आरोई हो या आरोई हो आपको लगता है कि इनके अंदर स्कोप्ट इंप्रूमेंट अभी भी काफी है देखें बहुत हुरुशा कोशिश करनी ही चाहिए कि जो भी उसमें प्रॉडक्टिटी गेन लाकर इंप्रूब करिये हमारी कोशिश जही है कि हम इसमें प इनेश खारा है तुरंड दे बिग शिप अराउंड वी सेज ऐलेफंट के नौट डांस कफे इची हेड्लाइन से एक प्रोचसा हम भी मिलता है एक इंकरिजमिन भी मिलता है तब कौन सी हेड्लाइन है जो आप सुनना चाहेंगे अगली बार जाम इडिन आसोदेश आ रहे ह क्यों करें हमारी कोशिश नहीं है खारा साथ आपने हमें समय दिया मुझे पता है आपको बहुत एक बिजी मॉर्णिंग है आपने इटीन असावजिश को समय निकाला बहुत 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 शुक्रिया भादेवद शुक्रिया था ठीक है तो इस बहुत शांदार चर्चा आपने और सुन ली है दिनेश खारा के साथ हमारे मैनेजिंग एडिटर निकों इच्टाल में बाक्चित कर रहे थे इससे पहले आपने आतुल सुरी को भी सुना और इसी कड़ी के अंदर अब हमारे साथ एक और खास में भी जूने जा रहे हैं मैं आपको तस्वीरों से बतायता हूँ आज वो हमारे गेस्ट एडिटर के तौर पर हमारे साज़ रहे हैं उनका राम है विजे केडिया आप तस्वीरों भी देखेंगे केडिया जी की तुक्या बात ही नहीं डाली है वो नाकेवल बहुत शांदा तरीके साब को इंवेस्ट तरीके से आपके सामने रखी है तो मारे आज से गेस्ट एडिटर विजे केडिया थोड़ देर मारसा जूड़ जाएंगे इस चर्चा को भी आपको मिस्स नी करना है अब थोड़ थोड़ वेर में ऐसे से मिमान आपके सामने लेके आ रहे हैं जहां से आप एकदम अच्छे से समझ पाएं कि इस समय बाजार के अंदर चल कर रहा है इसलिए इस महस्तव की बहुत इंपोर्टेंस है नाकिवल मनुरंजन बल्कि ज्यान का भी अपार भंडार यह नया भारत है नया भारत जो तरक्य की नई कहाने लिख रहा है भारत में अपार संभावनाएं हैं हर किसी के पास समान अफसर हैं किसी कारोबार को शुरू करने या उसे बढ़ाने का इसे देहतर समय कभी नहीं रहा है पानेशल जागरुपता पर आद सम्रिद्ध की नई उड़ाने क्योंकि यह सबसे डामिन बुजनेस्स चैनल उपिन और स्वदेश में हमारे वारत का समय है ये भारत का समय है और आपको सब्सक्राइब भारत का समय है खैरास तो जशन का दिन ही है और क्योंकि एतिनास देश के दो साल पूरे हुए और जैसे आजे ने शुरुआत आज की थी बहुत इशांदार कि रिटेलर्स की जर्नी के साथ एटी नौ सो देश आगे बढ़ रहा है एक ऐसा थर्ड फरिंट खड़ा हो चुका है कि जिसने अब F.I.S की बिक्वाली हो जाए तब भी वो डरता घबराता नहीं है और आज भी कुछ कुछ स्क्रीन पर अभी तो आपको वैसे दिख रहा होगा खैर मैं आपको अपने गेस्ट एडिटर के बारे में बता रहा था वीजे केडिया वो हमारे साथ जुड़ रहे हैं निकुल सर उनको अभी रिसीव करेंगे आप तस्वीरों पर देखेंगे और इस बार उनके जो रिसीविंगे बहुत शांदा तरिकी से है और साथ ही मिस्टर बसीन भी हमारे साथ थोड़ दिर में कनेक्ट हो जाएंगे आगे चलके हैं और अब हमारे पैनलिस्ट भी हैं तो उनसे हम चर्चा करेंगे तो वीजे केडिया थोड़े दिर में हम आख साथ जोड़ने वाले हैं उनसे हम वैसे दो सवाल पूछेंगे कि इन्वस्टिंग कैसे होने चाहिए कहां पर अच्छा है कहां पर बुरा है किस चीज़ पर वह ज्यादा फ्रोकस करें लेकिन उम्मीद करते हैं कि आज हमको बहुत शांदार अपने गाने से फिर से हमारा मनरंजन भी करेंगे और इससे पहले भी एटीनाव सुदेश का जब जन्म हुआ था तब भी मिस्टर विजे केडिया ने बहुत शांदा थेम पे एक सोंग बना था और वो हमने आपके सामने भी रखा था जाले तो यह सिल्सिला तो जारी रहेगा लेकिन साथ साथ में आपके आज के लिए ट्रेडिंग बेच का भी सिल्सिला चल रहा है कि आज आपके कहां कहां मौका ढूनना है कुछ और स्टॉक्स भी लेते हैं आर्वेनल यह एक लोइस बिडर इमर्ज हुआ है लगबग एक इंफ्रा प्रोजेक्ट है हमार्चल प्रदेश में और अगशारे 400 करोड का इंफ्रा प्रोजेक्ट होगा जिसके लिए 11 बिडर साबित हुए और क्योंकि हम देख रहे हैं मुझिसरा की मूव है क्या आर्वेनल एक अच्छी बेट हो सकती है आज के लिए संतोश आप पता है मैं अभी भी रिलेटिव स्ट्रंग बनी होई है और आर्वेनल की बात करें तो यह अपने टॉंटी डेम में जावेचो बहुत अच्छे से प्लेस्ट है तो यहां पर मुझे लगता तेजी बन सकती है जब तक यह 166 के उपर ट्रेट कर रहा है उपर आप से पटेंशल है कि शारे 190-195 के जर्म में जा सकता है तो कोई खरिबारी करता है तो उसके लिए स्टॉप लोगा 166 रुपीज का इमिजे टागेट 190 रुपीज का आरवी अनल पर बात हमने स्टाइट फर्मा में भी अभी बात की थी और आप बात करता है रेएल स्टेट स्पेस की क्योंकि यह आली की news है कि Mumbai registration, in fact record level पर registration होई है Mumbai की और आप देखें तो real estate stocks में भी जो move है despite bazaar में इस वक्त होड़ी weakness है लेकिन जिस pocket से और जिसना कि churning में आपको real estate stocks दिख रहे है उनमें क्या पर से एक बार नजर real estate stocks पर होनी चीए और ऐसा stock जिसमें आज एक news भी है वो है Raymond का यह भी कुछ investment करने वाले है लगबग 300 करोर की और क्योंकि Raymond से फिक textile काउंटनी है उनके पर स्थाने के project भी है Mumbai based project है और 2000 हमने वेखा कि 2000 से एक बार correct होने के बार अब यह दब दुबारा फिर से चाल शुरू की थोड़ा से बीदर जरूर क्योंकि overall market में जब थोड़ी weakness आई है तो यह stock भी आसे correct हुआ है लेकिन आप आगे festive season को देखते हुए पार्तव से इंफाक्स समझते हैं पार्तव, real estate stocks में से कौन से stocks आपकी bet में होंगे, आपके radar पर होंगे अगर जोग्रिफिकली भी हमें देखना हों जिसना के मुंबाय रिजिस्ट्रेशन की नमबज आ रहे हैं क्या आप कोई western belt से ही real estate players को बहतर समझेंगे नवेश के लिए या पर northern belt, southern belt, कौन सा top bets होंगी आपकी space पे आपने बहुत राइली पॉंट आप किया कि real estate जो सेक्टर है वो काफी जोग्रफिकल सेक्टर है क्योंकि हम जानते है कि कोई भी ऐसी कंप्टी में होंगी जो पाहन इंडिया रिजा है कुछ कंपनी इसें साइट पर स्टॉंग रहती है, सबने स्टॉंग रहती है, बेस्ट और सो और सो फॉर्ट इंटम्स अभी के लिए जो इंवेस्ट्मेंट है तो मुझे लग रहा है कि अर्वन स्पांश पेसे बहुत ही इंट्रस्टिंग एगया है लेकि ये कंप्टी में उसके काफी डिस्टिंगूश स्ट्राटिजी रखी है, उन्हों में ज्यादा फोकस किया है होरिजॉंटल डिवाप्मेंट और होरिजॉंटल रियल इस्टेट अंगलबाद जैसे पॉकेट में एक्स्रीम डिविल्ट, ये कंप्टी अभी बैडियों अभी काफी हुआ है, पहले भी डिविल्ट सिपर किया है, जहांपर अच्छी सेक्सेस मुएगे पार्तव आपको दो मेरे पुपरा पड़ेगा, इस वक्त आपको शास तब फीरे देख रहे हैं स्क्रीम डेग, और हमारे गेस केज़िदर विजे के लिया, जिस जोश के साथ गर्म जोशी के साथ में कुन से मिल रहे हैं, ये दो साल को देविस साल सपक की एक कहानी बया कर आपको अर्म जोश जोश के आपको शास बालबस हो बहुत ही शांदार इनकी स्टॉक पिकिंग है। बहुत ही शांदार इनकी स्टॉक पिकिंग है। बहुत ही शांदार इनकी स्टॉक पिकिंग है। इनकी स्टॉक पिकिंग है। इनकी स्टॉक पिकिंग है। जब डर लगता है। बार बार वो चीज़ जब रीपीट होती है। तो जब तक उसके अच्छे प्रेणाम नहीं होते हैं। इंट्रेस्टेट बढ़नी लगी तो शिरबजार बढ़ रहा है। अब जर्मनी ओल टाइम हाई पचला गया। तो यह हमको और जो सबसे पले रेस्टिशन ने के जो कंट्री जो डिबल्ब कंट्री है। वो सबसे पले रेस्टिशन में गई हो। उजने अनॉंस किया उसवी। वाल टाइम हाई पचला गया। तो यह हमको दूसरी स्टोरी बता रहा है। तो आपको market को follow करना a market आपको follow ने करें वाला । यह अज़र हमें वीजलिस बनानी है तो global market के तबज़ जाजा नहीं देए चले है। पर दोस्तान के जो चाल है जो यहां की जो इकोनमी है वे मेरे खाल से एक अलग रास्ता दिखा रही है इसका मलता भी यह नहीं कि कि आपने नजर डाली होगी बली पूटफिलियो एंगल सिरी में एक बाजार की विश्ची तरह से लिए इसा है कि अगर यह ग्रोथ रेट अंडर चलनी है इंडिया के इंदर में उसे मोरे को समझ जाता है और यह अच्छी-ची बैंके हैं इसे पंदरे टगा बारे टगा सत्र क्रेडिट ग्रोथ इनके चल रही है तो क्या जब मुका मिले तो पैसा उठा लेना चीए शर्म जारत है कि नहीं है मैं तो अभी जो बैंकिंग सकते हैं तो वासल लाइन नाइक में हैं सब लोगों का ध्यान इसके अंदर में अच्छा ही है और IDFC जो बैंकर अच्छा काम आफ्टर किनाता का बंक आपने कुँ बड़े बैंक में निवेश नहीं कि एक बैंक को देख करके एक तकार का बिक-पिक्चर जो है जो आब हमेशा देखते हैं आप ज़ो स्माईल इंग का जो फाम्ला अपला करते हैं जिसकी में बिक-पिक्चर बहुत से अंपोर्टन्ट तो आपनी बैंक्स में निरिष्ट क्यों नहीं करते हैं? इसलिए नहीं किया मैं बैंक के अंदर में लेकिन मैं उसमें टिका नहीं रह पाया क्यों करनाटगा बैंक मेरे को बड़ा जटका लग गया तो मेरे को समझे में नहीं नहीं है कि इतना गिर सकता कि मैं साइकल में अब साइकिल के अंदर में मैं उसके अंदर में आ गया लेकिन विच बेंकों करतेर्थ हूँ आज विजे के विए केडिया जिन से अभी चर्चाए बिश बिश में काम करते रहता हूं लॉंग तर्म में मेरा अपना दिमा ठीक है तो हमारे गैस्ट एडिटर हैं आज के विज्यक एडिया जिनसे हम अभी चर्चा कर रहे हैं निज्रूम के आप तस्वीर देख पा रहे होंगे इसमें हमारे रिसर्च और भी है विश्मों भी आपको तस्वीर में देख रहे हैं तो यह चर्चा काम स्टूडियो में भी लेके आएंगे लेकिन ठीक फिलहाल अभी यह चर्चा भी आप देख पा रहे हैं मैं महवानों को भी करेक्ट कर रहा हूं क्योंकि मार्केट अभी थोड़ दे में खुल जाएगा जल्दी से एक रिट्रेस्मेंट का लेवल देख रहे हैं तो करीबन यहां पर पहला सपोर्ट मुझे दिख रहा है और यहां पर ब्रेक्डाउन हो रहा है तो फिर नेक्स टार्गेट जो रहेगा करीबन 2255 कर रहेगा खुश एक शेर है CCL प्रोड़क्ट कल शरद हमको उसके बारे में बता रहे थे कि यह काफ़ अच्छा ग्रो करेगा बलज़र चेक करेंगे आज यह गयाप के साथ भी खुल रहा है साथ रूपेपर CCL प्रोड़क्ट अगर आप चाहे तो एंट्री कंसेटर कर सकते हैं खुश एक और चीज़े भी हम आपके सामने रखते हैं मारकेट अभी ओपन होने कोई है और मैं आपको सिधा नीज़र में भी लिए चलूँगा वहाँ पर भी यह अच्छी से आपको रोनर दिखेगी 24,108 के आसपास अभी आपको बैंक निफ्टी 290 अंको की गिरावट के साथ दिख रहा होगा आपको दिख रहे हैं यह आप तस्वीरे इसमें देख पारें मारकेट ओपनिंग की और हमारे अलग-अलग महमान मारकेट ओपनिंग आपको करते हुए आज दिख रहे हैं तो आज आशी शोहां दिनेश खारा और मिस्टर सुम्रम जी ने आज मारकेट की ओपनिंग की है और इनी ओपनिंग से आप देख पारें 118 पॉइंट का भी नुकसान है निफ्टी को आज एक जटकारा का गैप डाउन खुला है और करीब 19-500 के नीचे आज खुला है तो इसलिए दिन भर की मशक्कत 19-500 के वापिस पहुचने की और 19-600 को बचाने की होगी आप देखेंगे दिन भर में आज दूसरा चवालेज़ार से थोड़ा हम उपर आके दो रूक रहे हैं 332 पॉइंट के नुकसान के साथ आज दिन भर की बैंक निफ्टी के मशक्कत चवालेज़ार को बचाने की और चवालेज़ार तीन सो लेकी आने की है एक चीज में इस सारे आकों के बीचे में रगदू करें मिसना हो जाओ वो यह पॉइंट है कि 24 परसंट ही लॉंग पोजिशन रह गही हैं सिर्फ ऐसा इसकी जब सप्टेंबर का शुरीज खतम होने को थी मीडल ऑफ दे सप्टेंबर सेरीज एकरी 66 परसंट थे 50 परसंट से ज़्यादा माल वो बीच चुके हैं इस समय इस तरह कि मार्किट में तो गिरावट आनी थी क्योंकि बड़े शेयर उसको टिप्टिकल वो बीचते हैं और जब बड़े शेयर तो इंडाइसिस ड्रैक करके नीचे आता है तो इसलिए ज़्यादा घबराने की बात है क्योंकि रिटेल का जो पाटिसिपेशन है वो बड़ा हुआ है साथ परसेंट के आसपास का है जल्दी से चेक कर लेते हैं निफ्टी के आज के टॉप गेनर्स कौन कौन से हैं अपनी स्क्रीन पर स्पीड से फायर करते जाएगा आज नैसले अदानी एंटर्प्राइज इस हिंदू स्टील तोड़ रहा है इसमें तीन चार बड़े जो नाम है रिनाइस इंडस्टीज एच डी एफसी बैंक इनफोसीज टीस एस एलंटी यह भी एक बार आप दिखा दीजे इनकी वेटेस से खोड़ा आइडिया लग जाएगा नेक्स 50 अगर आप चेक करेंगे तो वहाँ प में कुछ प्राफिट बुकिंग होती हुए दिख रही है ही इतनाब अगर हम दिखा पाए तो वह भी आपको दिखा देंगे साथ चोटे मजहने शियर्स में इस समय क्या हो रहे आपको प्रेंग का बतारी महमानों से भी आज करेक्ट करेंगे और उनसे भी हम पता कर लेते ह है और थोड़ा सा कमजोर खुले हो लेकिन शो की बहुत मजबूत शुरुवात हमने की है क्योंकि आज का दिन हमारे लिए खास है और इसी खास दिन को सेलब्रेट करने के लिए हमारे साथ गैस सरे के तौर पर जो में शुरुआती आपको अपनी डेस से भी बाच्शीत करन पहले बजार की उपनियों कैसे देखते हैं वसे टिक बाटिक कैसे देख रहा है बजार प्राच मेरे को लाइन याद आती है कि छोड़ा यहां वह बलिया है अभी मने वो भी एक excitement था वो भी दिवाली थी यह दिवाली है तो दोनों में अलग लग फरक है दूस्से में ट्र और वो प्रेट में बुदगुदी चारो जादी कि क्या होगा क्या नहीं हो ला उसे में तो लेकिन यह था ठीक है यह तो एक क्लब है जैसे एक excitement है जैसे मार्च के पहले excitement होता है या कोई किसी sports के पहले है वैसे एक sports के जैसे देखते हैं कि वह एक excitement चलता था अभी भी वी डिक जाते हैं कि यो रही उस मार्केट में आफिड़के चाहएं जीडर Владwave योईस मीरकान यहा वह धी जाका हूँ भिशता हweekना कि है कि इसमे जर्विसंते हैं घ्याएं तौणी साक्ता हूं तो यह टूरी हो इसमें ट्ली अवे हो कि होना हों तो बहुतार है कि मेह मेह टार इसको अगर यूएस मार्केट से कोई नेगटिव थी तो आप भी डर जाते हैं उपने पूर्फोलों के लिए ने दग जाती है तो कोई यूएस मार्केट में देखता है यह नहीं आपको बदाता है आप सुबह सुबह जब उगता हूँ जब सब देखता हूँ तो जरूब द कुछ को बदेखते हैं तो आप लोग टर्म के लिए शेयर्स को रखनी पाऊगिया अजर आप बेली की टेडिंग करते हो कि आज लिया और शाम को बिचना है कल भीचना है तब आपको इस से क्टाइगी करनी चाहिए कि यवेस में क्या हो रह है जो अपने को जो बैठना पा तो वो होना चाहिए है हर सोचल मीडिया, ट्रिटर, वाटसाब भीतरी नाइडिया आते हैं हर पाँच मेटे के अंदर जन्मन नाइडिया आपको या तो जन्ता बताती हैं या फिर आप कहने के डिस्कवर करते हैं बिग मनी के इडिया साब इस मेड वें यू मेट फिव मिस्टेक्स, वें यू बैट वन फिव स्टॉक्स, और व्यू रइड श्टोरी तो आप कब डिसाइड तो आप भी कैसे डिसाइड करते हैं क्या नहीं लेने का बिकर्स ब्रोकर जिस आइडिया रोज देती हैं अगर अगर मैं आपकी जर्नी देखंगे और इसको नहीं करता हूं तो मैं उसरे की आइडिया पर कभी इन्वेस्ट नहीं करता हूं तो मैं उसे डेटा प्लेक्ट करता हूं जैसे समझे ब्रोकर्स रिपोर्ड आती है मैं लोगों को बोलता हूं कि जो नहीं इंवेस्टरस आते हैं में उनको बोलता हूं तुम ब्रोकर्स रिपोर्ड पढ़ो रोज बीस पढ़ने के जरुब नियुदी लेकिन सालियो बर पढ़ता है तो से खाली यह सीको कि वह उनको अबसर्ब करके उसे सीख के मेरी खाय से आप एक रीजड़न एक नॉर्मल स्टॉक पिकर बन सकती हो तो पहले बात तो है कि मैं किसी की रूमर पे या कोई टिप पे या किसी के बोलने से उस पर में नहीं करता हूं या आप जो बोलते हैं लोग सुनते हैं अब ही ऐसा है कि या भी जादर बोलता हैं तो कुछ लोग सुन लेते हूंगे लिकिन पेले तो ऐसा नहीं था पहले में लोगों की सुनता था लेकिन अपना दिमाग यह रहता है कि सुनना सबका करना अपनी मन का तो सबको सुनके आपको ऐपना एक डूरा करेयेट करना है तो मेरी आज़ आपको एक साल में एक या दू ही करने गाए तो 4999 आइडी आपको छोड़नी है कैसे छोड़ता हूँ आपको अपने इसाब को मेरे खाल से मैं ऐसे छोड़ता हूँ कि जैसे मेरे पास में चार चीज़ हैं में कई बार बोलता हूँ कि समझे आप विजिटेरियन है आप भिंडी खाते हैं आपको प्रोटीन मिलता आपको मैं नॉन विजिटरी रूमाइभ फिश खाता हूं मेरे को प्रोटीन मिलता है जैसे आपने पूछा बेंक के शेर मेरे पास है थोड़े बहुत नहीं है तो मैंने दूसरी चीजों में लगाया तो इसके लिए आपका वह आपको पशार आप के शेर के साथ में अगर आपका समनव हूं नहीं नहीं है तो आप के लिए चैर शेर अच्छा नहीं हूँगा आप जल्दी निकल जा ओर या देडी से निकल जाूदे या पएन तो कहीन ते उसके साथ में अपना इंट्यूनिंग नहीं हो पाईगी कि शेर बजार आपको वही देगा जो आप शेर बजार से मांगों गए इट इस अबर थाइवन रिलेशनिशिप अगर आप शेर बजार को जो एक अध्डा ट्रेट करेंगे तो वह आपको वैसे ही रिटर्न देगा वह अगर आप एक लॉन्ट ट्रम काम बेनुत गाय के तो केड़े सब आपने दो चीजे हमेशा बोली हैं और शाहर हमेशा सिखाई हैं और मैं चाहँगा कि हमाई धर्शक और सपेशलिए और यह नौद बेनिफिट फॉम इट इस तो डिफ्रेंशिटिंग कारेक्टर ऑफ अधर्ण के तो आप पैसे अधर्ण के लिए बात करने तो आप पेशिंस को कैसे डिफाइंड करते हैं जब दो तीन साल तक आपका शेयर को नहीं चलता है तो आपको नहीं आप कैसे रिए इसका भी समय आएगा या फिर मैं गलत हूँ या फिर मैं सही हूँ या फिर मुझे उसको बेज देना चाहिए उसको कम्विक्शन कैसे आती आपके बस वह ऐसा है कि जब तक समझेए यह स्टोरी की बात है ना जैसे जैसे मेरा कोट अचीज दे स्टोरी बियाइंड दे स्ट इंटर्वियर तक आपको लगता बोरिंग है फिर विटके तो नहीं जाते है तो शायद बाद में हो जाए तरही पिक्चर यसे होती है कि इंटर्वियर तक आपको लगता बकवास है उसके बाद में जब वो क्राइमेक्स पकड़ती है तो आप बोलते हो माई गहौट क्या पंदरे मिनट के क्लाइमेक्स में पंदरे मिनट के स्टोरी के अंदर में पूरी तीन गिंटे आपको तेन आपका खतम हो आपको लगता हो माई गोड़ फिर आप बोलते है पिच्छर जरुदेखना एक सिमिलर एक्जांपल देता हूं ऐसा ही एक्जांपल यहां पर भी है आक जाते हैं दो छीजाओं आपको भी जो ब exfoli 9-200 आप सिंध देस्टाएं महिं दो सार इंसब्लिकों शीकिनेतर के नहीं है ऐसको विगर को तो का में पैल को मूद को क्ल pushing on कि उसको क करец और माली का मिस्थ करते एंदर को देखते रहना हवा पानी वा नगे अणतर के तो तुन साल में एक बार आएगी कुछ क्रप ऐसी होगी एक साल में छे बार आगी आप तो आप से वड़ी अग्जाम्बल करने दिखिए तो यह तो मैं स्थोरी को गूंड़ते रहता हूं कि हम बूल मार्केट में नहीं हैं तो मैं को लगता है कि कोई बात में मेरा शेर कि काई में गलत तो नहीं हूं कि इसके इंदर में चलते हो रहता है तो जब तक तो फिस तोरी ठीक रहती है मैं ए शेर के साफ में बेठा शां और जब स्थी अगरभवल हो जा ए तो चाहिए बूल मार्केट हो या कुछ हो तो मसमें से निकल जाता हूं को इसी ब़ल कर जो है आपका intelligence all time high पर आपका portfolio all time high पर आपकी fitness all time high पर है और मुझे यही मालूम चलाए कि आपका yes भी all time high पर पहुंच रहा है क्योंकि आपको हमें देखा कि हमारी group company ने बाराइट टाइम्स ने आपको एक award दिया है आपको प्यूश गूवल जी उसकी छुटी दी जलक दिख किये यह सम्मान में लाए NBT ने Ace Investor Award से सम्मानित किया प्यूश गोईल जी और फड्नवीज जी वो साथ में थे आपने वह पर छोड़ी थी कविता सुदाई थी वह पर आपने क्या कविता सुदाई थी तो कविता यह सुदाई थी और यह कविता मैंने लास्ट यर लिखी जब शिन्दे जी मुख्य मुंत्री बने थे तो उससे में चारलाइन की छोटी सी कविता लिखी थी तो वह मैंने शिन्दे जी आने वाले थे संज्योश लास्ट मॉमिट पर आये नहीं तो मैंने देका दो दिगज है यहां पर खड़े मेंके कलीगी है शिन्दे जी के तो म मुखा देके चोका मार दो तो मैंने मां दिया कविता इस तरह थी और शेर बजार के लिए है वह मेसेज है उसके अंदर में कि हर हालत में टिके रहो यही समय का नियम है आटो ड्राइवर सीम बन गया चाय वाला पीम है यह खेल अभी भी जारी है करनी तुम्हें तैयारी है कसले कमर उठाले उठाले बीडा अब तेरी ही बारी है यह ख्याती मुझे भाई की और टाइम हाई पर हमारा प्यार भी और आपके एक बहुँ अच्छे मित्र भी जुड़ रहे है हमाई साथ समंदर पार से जुड़ रहे है या आजके लों भारत का दोरा भी काफी करते र हुड़ पार यहीं पर है बंदो में एक्छा यही पर है लेकिन यह जूल में पता भी रहता है अब जुड़ने के लिए हमारे प्रेश की तरफ से आपको बहुत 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 शुक्रिया आपका प्यार और मारदशन अपनी इतिनव सव्ड़ेश को इन दो सालों में दिया है अब यह जाए पर देखिया अब देखिया एक तुरिया मगर गिफ में इंस्टिंट ब्राटिफेकिशन आना चाहिए अब बच्चे को बोलो कि जी में आपको ले बॉन ले रहा है बस साल क्रिये तो पापा यह तो गलत कर दिया ना अब दो साल यह तो हम दो बच्चे ही है अब आप यसी बातों में नहीं भसता कुछ टॉक पिर आप स्टॉप इस तरी देंगे लिए ऐसे ग्लोबिल क्यों कर जो रहें बजाज गिर राज भी धराशाई हो रहा है लेकिन अफकोस इंडिया चमक कर आए तो एक दो साल की सही एक दो बहुत ही शांदार सेक्टर जया थीम बता दीजे हमारे यह बहुत स्मार्ट है रिसर्च करके स्टॉक निकाल लेंगे देखें तो तीन ही बड़े थीम्स होते हैं उसके बाद आप अलग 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 थीम से बस पांच पंदरा परसेंट पॉर्टफोलियों कर सकते हैं तो मेरे साब से हमेशा वो थीम्स हैं फिनैंशल कंजूमर एंड एक्सपोर्ट औरियंटेट सेक्टर जो आई टी फार्मा डिफर्ट टाइम में कुछ और बीचिजे स्पेशालिटी केमिकल आज कल नहीं बिट कभी कभी होता है यह थीम अगर आप कोई भी देखें देखें हिर्ब्स की इसमें एके इसक्टर यह में क्या धर आप किसी Desde Kialso इन इत्री सेक्टर जिसमें आजकल आई-टी सेक्टर ठीक नहीं है कुछ ग्छो फो शानध एक्क्रीशा-थीम्प然后 Gib आते है समीर ते दिल से आपको शुक्रिया आप से जुड़े वह हैं आप अपना समय देते हैं यूर्वेज अकॉमडेटेटेडा लास्मिनिट इंटेवी रुकर सब्सक्राइब तो यूर्ट समीर सब यह जाना चाहेंगे कि भई लांग टम पिच्चर तो ठीक है मगर अगले आठ महिनों में इलेक्शन साइकल आने वाली है और 2014 का एक्सपीरिंस हो 2004 का एक्सपीरिंस हो एक स्विम मुमेंट होता है जो मारकेट का रिस्क अपटाइट है वो शॉट टम चेंज करदेता है तो आपके इसापसे इलेक्शन साइकल का इंपॉर्टनस कितना रहे तो आपके जाएंगे एक दिन में 15 परसेंट फिर उसको रिकवर करने में दो साल लगेंगे इसलिए अभी आप चल रहे हैं कि जो बीजेपी पार्टी विल काम अधर सेंटर फॉर्ड थाइंग और यह क्वेश्टन मुझे नहीं पता है क्या पूछने वाले हैं तो विजो जी ओवे टू यू अच्छा नमस्ते समेर जी तो यह मेरे को बताईए कि असान सा क्वेश्टन कुछेगा पहले बाद तो आपसे क्वेश्टन पूछने के पहले ही मैं नर्वस हो रहा हूं कि मैं आपसे क्वेश्टन कर रहा हूं तो देखिए आज हम लोग के अनिवरसरी है ठीक है और उसके लिए आपसे ये निवेदन है कि अपना नया मिश्वल फंड भी आप शुरू करने जा रहे हैं पहले तो उसके लिए आपको बहुत बहुत शुप काम लाएं और इश्वर करें कि आप दिन दूनी रात तरह तर सब्सक्राइब करें कि आपको एच्डी एफसी बैंक बहुत ही तीन सार से नहीं चला हुआ शेयर मिल रहा है और मुझे लगता है कि वो next one year में market को कम से कम 5-10% से बीट करेगा जो कि उसकी positioning है उसकी positioning यह नहीं है कि वो आपको 30-40% return दे उसकी positioning के market से ज़्यादा return दे और मुझे लगता है कि अगर आप risk की तरफ से भी लेंगे कि वर्ल में risk बढ़ गया तो यह stock पहले ही गिरा हुआ है लेकिन अगर आप bullish हो जाएंगे और market bullish हो जाएगी तो फिर हलके हलके इसके जो दो साल हाई साल के end up performance रही है वो भी उसको फाइदा करेगी in terms of new people प्रकूस अगर हम debt लेते हैं कि foreign investors and mutual funds and everybody वो हर वकत पैसे raise करेगे जो कि हमारी debt है दो हो इंडिया के लिए तो उसमें फिर आप जो भी बोलें वो 78% HDFC bank का weight है और इसलिए वो आपको 6% ने तो 7% of every dollar जो इंडिया में आएगा उससे उसको पहले HDFC bank लेना पुड़ेगा तो अगर वो bank अपने bottom up ठीक करता रहा तो अपने आप उसमे flow से उठीक जाएगा अब लोगों की positioning होती है कि मैं कि सबसे highest return वाला stock बताएं तो उसमें हमारी दो हमने divide किया हुआ है एक हम बोलते है high confidence in reasonable return और एक बोलते है reasonable confidence in high return तो जो highest return वाला expected होता है उसमें confidence थोड़ा कम होता है that is why it offers high return ये वाला मैं कह रहा हूं अगर market से थोड़ा सा जादा return आपके index से 3-4% पर रहना जादा return मुझे इसमें बड़ा high confidence है Samir भाई ने तो stock pick दे दिया अब let me do my duty as in television anchor ask the guest for a birthday gift for our viewers सदा सुखी बड़ा है हम गिफ्ट की बात करें है लेकर आया तो मैं देखा है सबसे पहले मैं मिले नजर यही थी कि मैं देखा है return gift पढ़ा वानी था तो मैं समझे रहा किया तो उसका डिएंट करता है तो जोला आपको बढ़ना है हाँ जी इंतजार है पर गिफ्ट करेंगे आपको हम इसकी प्यारी करी है अब अभी तो समीर भाय के ले भी रिटर्न गिफ्ट करें अब गर बढ़ना है यह पता दो कि तो स्था प्रिश्ट की बसकती है वी और क्या चाहते है चाहते है जब समीर भाय वाजे जी आएंगे लंगे डिफ्ट करेंगे लिए फिरंड बाद कर लुड बाद कर नहीं है यह कोई रिक्यमडेशन नहीं है अगले तीन से पाथ साल के लिए कहाँ पर वैल्यू लगती है कहाँ पर आपको लगता है कि आपकी जो इंवेस्मेंट स्टाइल है पेशिंट्स और कॉंटिटी आप उसका कॉंबिनेशन इस समय आपको दिख रहा है पेशिंट्स पॉंटिटी और वैल्यू अबसार रएसा है कि मेरा भी जो पोट्फोलिय है जो भी छोटाव बड़ा पोट्फोलिय है वेल डाइवर्सिफाइड है इसमें आप समझे अगे 10-12 कम्टियों में मेरा इंवेस्मेंट है और इसमें तरह तरह के जैसे वो बुके में हर तरह के फूल होते है ना हर तरह के तो यह पूरा वेल डाइवर्सिफाइड पूर्फोलियो है और एलों डेट जा भी माप से बात करो मेरे को लग रहा है इन सब का फीशर मेरे खाल से अगले पांस दस साल तक मेरे को इनमे कोई प्रॉल्म नहीं लग रही है मेरे को एक चीशी समझ में आती है शेर बजार में बड़ा पैसा जब ही कमाया जा सकता है जब आफ संदाइज इंड़स्त्री को पकड़े हैं जब वो सुबह सुबह जब सूरज हो गए हो उड़े होता है उस समय जब प्रॉज़ पकड़ते हैं तो आपका पैसे मल्टिप्ला करते हो तो मेरे को मोटा मोटी ऐसे लगता है कि स्टोरी सब आइडेंटिफाइड हो चुकी है अभी पहले जैसे मैंने कुछ यह लिए तो लोगों को आइडेंटिफाइड नहीं थी अभी फब्लिक डॉमेंट पे हैं सब लोग उसी इंड़स्ट्री के जैसे इंफ्रेस्ट में हर आदमी कोई ने कोई इंफ्रेस्ट्रक्शर में अभी स्टोरी ढूंड लिया है और सब गुसेवें अब यह कारवान चलू है तो यह पांसाथ-दस साल चलेगा मेरे को यह लग रहा है कुछ बैंक्स ऐसे जो पीएसी उसको है वह बहुत सस्ते लगते हैं क्योंकि जो पंद्रे टका बीश टका की ग्रोथ करेगी है अब तो उसके अंदर में और आगे अभी यह क्रेडिट सैकिल चालू हो रहा है अभी यह शुरुआत हो रही है जैसे आज भी आज यह कल भी पेपर में नियूज आया कि वो साथ-एफ-एम ने भी बताया कि हाँ वो बिकॉज प्राइविट के पेक्स भी कव जो गुबर्मेंट के के करने वो जो ग्रोथ आ रही है तो यह जो है अल्टिमेटली अगर आपको वो श्टोरी अगर आप मिस्कर रहे हैं तो बैंक एक शेयर सस्ते मेरे को लगता है उसमें यह नहीं नए एक संडाइज सेक्टर है तो ऐसा म infrastructure का जो boom हम देख चुके हैं 2003 से 2008 में आये था उसके बाद most of the companies went through a bad debt and execution cycle similarly P.S.U. banks क्या यह 4 दिन की चांदनी है फिर अंधेरी रात है I hope I am wrong but P.S.U. banks are also very cyclical क्योंकि आपने जो बड़े निवेश करें जैसे आपने सहरा में निवेश करा था उस समय का संडाइस सेक्टर था अतुल में निवेश करा संडाइस सेक्टर था तेजस में निवेश करा संडाइस सेक्टर था आप छोटी company में निवेश करते हैं जब बड़ी हो सकती है अगर इंफरा औ P.S.U. banks may be there in their second innings तो मैं सब बतातो संडाइस सेक्टर का मतलब यह नहीं होता है कि तो तो इस तो आना हो जाना इसका चल्टा रहता है अब आपह की बात का बजता हूं ऑस आती ही ऑट से लिए छे आपनों है करती है बट नोट इन ड्राइम सी ऐसे कुछ है जो भी उतावत है अंग्रेजी में हराई दो जा किस साथ के बीच में सोचिए इन्फरा का इतना बड़ा भूम था दो सो तीन सो कंपनी आ गए थी पांसे जार सब कॉंट्रेक्टर बागा थे और सारे बनवास में चले गए दो जो तो पचास कौड़ा काम करता था वह भी पांसे कॉरदा काम करने लगे तो वह संडाइज उनका संट हो गया था उनका यह वापस उनका नए संडाइज हुआ है सेम यही चीज़े बैंकों के अंबर में हुए थी उससमें बैंकों का जो बूम हो यह उती है अगर आपको जादो BL, BML और यह वो जो क्या भूम चला था अभी इस्ट्रीव अपने आपको देखें वापस one by one दोडा रही है तो यह इस बात का इंडिकेटर है कि यह संजु है यह यह वापक जो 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 ढूपता है वही वापस उखता है Samir Bhai के लगी सवाल है and I just want to share with our viewers that I started interacting with Samir Bhai in 2000 and Samir Bhai always in 2000 had this reputation that he's the man who can see tomorrow Samir Bhai always championed this whole idea of finding something new for example you bought into Trent for example you bought into Pantalone you bought into HDFC Bank तो जो विजय जी बोल रहे हैं कि Sunrise सेक्टर में निवेश करें चोटे सेक्टर जो बढ़े हो सकते हैं और तीन चार पाँच साथ दस साल के लिए आपको कौन से सेक्टर लगते हैं जहां पर गाव इस समय यह नो डाला जा सकता है तो फर्स तिंग इसकी टूथ हाउसिंग में अगर मैंने टेग में पहले ना ले होता है तो बुड़े हाल है नहीं जेदान लागता है वह इनकी कुछ बाक्तों से मानता नहीं हो जेंडिया साथ की वह है कि इंफ्रास्ट्रुट्ट्र सेक्टर जो है अगर आप मुटे एक से स्टॉरी अलग बात है आपने बोला चार-पाफ साल की स्टॉरी चार-पाफ साल में मुझे लगत भूंको को वापस आने वाले हैं सारे स्टॉक्स या मीटिपर्सेंट DR बाते हैं नंबर वान तो पहले मैं तो सारे चीज़े अस से कॉप्टी करके करता था था सारी आपल तो वर्ल में कुन से बड़ी infrastructure गंपनी होगे हैं, जिनकी बड़ी growth, बड़े returns होगे हैं, जाइना में किने में तो गोईड में 0 होगे, इंडिया में घूम फिर के क्या है, क्योंकि government के पास कभी excess cash होता है, कभी नहीं होता, अगर कोई state election, कोई हार जाए government, वो दूसरी government आके सा contract cancel कर देती है, और generally मुझे लगता है कि next year से फिर government of India, अपनो central government भी बहुत ज्यादा पैसे नहीं खर्च पाएगी, क्योंकि अगर आप pre-covid देखिए, तो हमारा deficit कोई 3.5% होता था central, फिर वो covid के कारे 9 point something हो गया, जो सारे world में भी हुआ, तो सब ने है, उसको accept किया, and then वो घुमते घुमते हैं, वो 6 point something पे पहुँच गया, या पहुच जाएगा, तो after some time, जब नई government है कि उनको फिर 4-5 साल का math देना पड़ेगा, कि जी हम ये सारे 6 से 6, फिर सारे 5 करेंगे, क्योंकि end में तो आपको वो 3-4 को वापस लाना पड़ेगा, जो पहले होता, क्योंकि अब 25 साल तक जो नहीं कह सकते हैं कि बीच में COVID हो गया था, इसलिए ये higher number allowed है, और अगर U.S. interest rates high है, जो हो रहे हैं, तो सब हलके हलके world में धर फैल जाता है, कि government का deficit कम हो नहीं, तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, interest rate बढ़ जाएंगे, तो मुझे लगते हैं कि next year, that is, 24 2425 के type में government की spending इस space पे नहीं हो सकती, जो अभी हो रही है, A, because अभी collections बच्छी हुए हैं, और साथ में completion हो रहे हैं, projects के government के tenure में, इसलिए मुझे ये infrastructure तो कभी बहुत लंबी story नहीं लगती, उसमें अगर खेलना हैं, हम तो जी एक store लेते हैं, जिंदगी भर, और अभी भी हमारे पास L.A.T. type, वो घूंदर के सारी चीज़े खेल के चला जाते हैं, और बहुत ज्यादा cyclical भी नहीं है, but otherwise मुझे infrastructure नहीं पसंद, मैं तो खली है, इसलिए कह रहाता है कि अगर आप long term wealth creators देखेंगे, वो इन sectors में आएंगे, financials, consumer, IT type, उसमें आप early हो जाए, को mid cap ले कारण बहुत जादा dependent ना होगा, सबीर, एक सवाल पर आप से पूशा चाहूंगा, आप तो portfolio आपका, अपने main company में के अलावा mutual fund portfolio भी रहेगा, इंडिया में खाने पीने के stocks में बड़ी तेजी हो रही है, क्यों है सार, अब लोग घर में कम खाते हैं, बाहर जादा खाते है इन फैक्ट आप और निकुल भी एक इटिंग आएक आउटिंग के लिए गए थे जाए खाने पीने के बात पर खुब चर्चा हुई थी चार्ट ने खाएंगे जाएंगे पहले गेंती के एक जूबिलेंट वगारा थे लिस्टिट खाने पीने के, अब आधा धरजन companyya listed हो चुकी है तो और वन थर्ड आबादी हमारी यांग है बाहर खाने वाली इन स्टॉक्स के उपर क्यों सार आपने तो ग्लोबिली वी ट्रेंट देखे क्या भी हुए आपका सुझी हमारे पास दो हजार सोला से एक स्टॉक है जो अंटच्श्ट खरीदा हुआ यह बड़ी विच्छा वह है वेस्ट लाइफ चल गया है और दूसरा हम कहते हैं कि आप एक पॉंट ट्राइं करें तो हमारे पास है जो माटो हो आप जो भी खाओगे वह बीस परसेंट करेगा तो बड़ अदर वाइस बिक्टिक्चर यह करेक्ट सेक्टर है बिकॉज लोहों के पास बहुत पैसे कभी होते हैं कभी नहीं होते हैं लेकिन एंजॉय करने के लिए और क्योंकि न्यू जो जेनरेशन है वांस को आउट वह फैमिली चोटी हो गई है क्योंकि से अगर जैसे हल्दे राम लिष्ट हो जाएं सबसे पहले मैं उसके शेयर खरी दूँगा तो इक डिपेंज अनॉल इस थिंग अप्सेट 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 अग्री एक दो सवाल लाच कैप में आपने लास्ट इंडिगो में निवेश करा था जह तो आपको क्या लगता है कि बही जो रिलाइंस ने जियो की वज़े से जो टेलकॉम में करा क्या टाटा वह एरलां में कर सकता अगर वह वह तो इस गूट फॉर कंजूमर बर इट इस ने बड़ी कंट्री कंदर में कोई एक आदमी पूरी कंट्री को सब कर सकता है यह ऐसा पॉसिबल नहीं है कि 140-50 कोड की पॉपलेशन को खाली टाटा सब कर देगा या खाली इंडिगो भी सब या टाटा और इंडिगो मिलकर भी सब कर देंगा ऐसा भी पॉसिबल नहीं है इतने बड़ी कंट्री में ज़रूर चार-पांच एरलाइंस जो है जो सॉलिड एरलाइ के लिए इसने नहीं लिया उसने जरूर यह किया कि जो इन इंडिया जो पहले जो करता था कि यह फ्री ट्रावल हो रही है यह भी ट्रावल कर रहे हैं उनकी मेड़ भी साथ में ट्रावल फ्री कर रही है बच्चे भी कर रहे हैं बच्चे के बच्चे भी कर रहे हैं वह सब तो वो बीजिनस से लिया है उन्होंने भी ताटा को चाहि टाटा आया है उसको लेकिन इंडिगो को बीट करने के लिए भी उसको बहुत ताइम लेगा है कोई इतना इजी नहीं है आप दूसरी कंपनियों के आप देखिए अहालत जिस तरह से बीच में थोड़ी सी नाज़ गिस्तती रहती है डामडल होती है कि आप अधासा देखिए गो गया गया दूर यह वापिस को बायगा पता नहीं है तो इसा नहीं है कि यह चले भी गया है अभी जेट वापस जैसे तैयारी कर देखिए अब तो सो कोटबाब आपक डाल ला कुछ कर रही है यह सब कंपी आएंगे सब सर्वाइब करेंगे पहल पर आते हैं वो को जरूरी आप सूट बूट वाले और बढ़िया कप्रे वाले आरे सिंपल साधारन जंता है जो भारती है वो ट्रेवल कर रहे हैं पाथ साथ टकाई के वल ट्रेवल कर रहा है इंडियन बहुत जादा बेने इंटेट सब्लोग फैंट पूरा देश भी फ्ल है यह आपको लाइफ जैसे रहले की स्टोरी है यह स्टोरी है यह बहुत बढ़ी आपको हम धन्यवाद करें अब थोड़ दर बाद आपस से बात्चीत करेंगे मैं आपको बता दू जिसके बारे बान एको इस बात भी कर रहे थे जब इतना सवदेश लॉंच हुआ था यह सथैंच रहे यह थे खार्याद करेंगे मैं एमड़े शिद्धा नही इतने आपने आपने ए ऑने एपने खेल आया स्वरेश अपने पर्व है अपनी भेश दिखलाने आया स्वादेश दिखलाने आया स्वादेश स्वादेश, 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 स्वादेश अपने दंग, अपने दंग, अपने लोग हैं, अपने संग अपनी बाते और उपदेश बदलाने आया स्वादेश समझाने आया स्वादेश दिकलाने आया स्वादेश दिकलाने आया स्वादेश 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 हैं तो है विए जी ने सालोंच पर एक सौदेश के लिए गाना गाये था मगर्झे मिदि समीर भाइक सान्छिए के बात तो समीर भाइक साथ हमारे इतना पूराना रिष्ता है इतना पूराना नाता है तो समीर भाइ एक चोटी सी जहलक है समीर अरोरा over the years and I am not saying it sir but the girls in the studio and everybody outside is saying that Samir Arora has aged with grace I am going to tell you because the photo you have seen they are not showing the picture let's look at the picture music तो यह शांदर तस्वीर आप देख पा रहे हैं समीर और लोडा आपको गोलगत पर इंजाय करते हैं दिख रहे हैं और इससे पहले भी हमने कई बार ऐसी कुछ शांदर तस्वीर और बात्चीत उनके साथ हमने की है एक और खास मेहमान भी हमार साथ जुड़ रहे हैं उनका प्रिख पास मेहमान भी हमार साथ है संजीव भसीन वो भी हमार साथ जुड़ रहे हैं और कल तो जो उनका स्वागत क्या अनिकुन सर ने वो देखती बनता था काफिश शानदार दिल से पंजाभी देमाग से पंजाभी खाने पीने में घूने पीने में सब में पंजाभी चलगते हैं उनकी, संजीव सर बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, आप हमारी दिर दो साल की जर्णी है ने सर, वो बिना आपकी कम्प्लीट होई नहीं सकती, आपका जो वैल्यूबल एड्वाइजीज मिले, बहतरी इन शेर्स मिले, कई बार क्या होता है ना कि इसको छोटे मोटे लॉस हो गए जरुदर से, तो आपके एक शेर नहीं सारी मरम लगा दी, उस पर सारा घाटा पूरा कर दिया, तो इसके लिए बहुत शुक्रिया, जरे आपका एक्स्पिरेंस भी जानना चाहते है, एटीना उस उदेश के साथ आपका एक्स्पिरेंस कैस जरे बादावे से कहता हूं, भगना फी दलेगा, हजै जी आप टेखते जाए, शेर मजार है या ना मेरे और आपके कहने से, लेकिन चलना ही चलना है बादार ने, एक डी एमसी बैंक के नमबर देखिए, उनतिस परसंट ग्रोफिन डिपॉजिक, मैं एक उधारन दे रहा ह बत टोड़े देखिए, आपका जो गरम जोशी से बजार का चैक करना, रिटेल इंवस्टर की जो अपने हैंड होल्डिंग की है, मारदशन की है हमाये दो सालों में और अधर्वाइस भी इटिनौ के साथ हो बहुत ही काबले तारीफ है, in fact, मैं तो यह कहना चाहूँगा कि रिटेल इंवस्टर की दिल की धड़कन आप समझते हैं और हाथ की पल्स समझते हैं, लेकि बजार तो उपर नीचे जाये गई, उसका काम ऐसा होना है, लेकिर हमें कैसा भी हो करना है, यह आप जैसे लोग हमाये चैनल पर आके हमें अपना प्यार और मारदशन देते हैं, यह देखिए, कल की तस्वीरे हैं, यह वाहरे लोग है थी, आपको मालू में, एक लाग डेल लाग व्यूज आए थे, आप बिलीव करें, हमरे साथ रसीन साथ कल से ऑफिशिली हमसे जुड़े हैं, तो निकुन्ज ने उनका स्वागत एकदम जैसे, वो दिल की धड़का न तो एक लाग व्यूज आ गए, तो अपने का भई इसके तो खुब यूज करना है चाहिए, तो यह रिफ्लेक्शन है, यह हमने कुछ नहीं किया है, साब, यह आपका प्यार है, रेटेंट इसे दिल में जो जलक रहा है, तो एक तो अपने एज़िवसी बैंक कल दिया था, लेकिन आज सजी जी कुछ और एक investment pick अगली anniversary के लिए, अब से लिके अब next anniversary के लिए, एक कोई investment pick शांदार वाला हो जाए, नहीं मैंने आपको कल देखे, देव्यानी और IGL भी का था, आपने पुछा था, फूद से रचेंग और उसमें, I think Devyani is a soup of brand, और जिस तरह से उनकी आपको का था, Costa Coffee is biting into Starbucks, KFC is now giving you a vegetarian meal also, and the sheer brand image of QSR is humongous, देखे, we can always keep debating what is happening in the U.S. and let's keep one thing correct, निकुन जो U.S. और Europe में हो रहा है, सतर साथ में हुआ, नहीं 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 हुआ है, नहीं हुआ है, नहीं हुआ we look at the trendline of the next 3-5 years, हमारा sheer demographic premium है हमें outperform कराएगा, उस का रहन से गुआ है उनके ये बढटने से, अगर आप नहीराश हो जाये, तो that's part and parcel of the market. अब एक शेर जो मैं आपको पहले भी कह चुका हूँ मुझे जैसे निसले और देव्यानी कल मैंने आपको आपको आइजियल का था इस भाव पे मुझे और आपको पता है के इन इन दिस चाईना एंपोर रश्या इंपोर आपको पता है और जिर देव्यानी कल मिह घंडियल जोर्ट नो के यह दिसले आपको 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 पता है कि लिए इसले ने नहीं मुझे अगर प्रडुक्स हैं, IOC नबे रुपे में सटील, मुझे है IOC is the star from here till next year, you must have this large cap, the second would be one and only ICICI bank, मुझे लगता है ICICI and HDFC are going to lead the markets from today, और ये लेने की चेस्टा कीजिए. अगर आप थोड़ा सा रिस्टा के लिए, वहां से भी कुछ नई, पहतरीन पिक्स आड कीजिए हमारे वीवस के लिए. हाँ, तो देखे, अगर आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, तो ignore the noise, हमने पिछले कुछ दिरों में as a disclosure, डेल्टा कॉर्प एक्यूमलेट किया है, वो 200 लिए है, 135 रुपे है, और जो GST की अटकली है, वो I think will be solved on the, you know, I think there is going to be litigation and there is misinterpretation of the act, तो इसमें, I don't think gaming and you know, casinos can go out of business, on the other hand, ये एक buying opportunity है, तो midcap में थोड़ा सा risk reward, वहां पे मेरा बहुत favorable है, the other stock which I very much like is, is IEX, मैंने पहले भी का, as a trading platform or as a trading exchange, आपको volumes में इतनी बरोतरी आईगी के, जो competition है, that will be, you know, easily nullified and the volumes will take care of the margins, thirdly, last but not least, मुझे SBI cards पे बहुत बरोसा है, and in the upcoming season, I think credit cards में, this is gaining more market share than HDFC and ICICI bank, and this could be a star performer in the midcap space. Okay, ठीक है, मसिन साब बहुत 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 शुक्रिया, thank you very much, आज आपने समय दिया, अच्छा लगा आपसे बातचित करके, I hope आपस आपस आपसे जल्दी मलाकात होने वाले हैं, खेर अब तो हमारे साथ आप रहेंगे ही, और आपकी जो IOC वाल है वो तो बहुत ही शानद हैं, और ऐसे ही दिन पर वो सीखने और पढ़ने भी चाहिए, तो आएए, इस चर्चा को भी आपके सामने लगते हैं, इसका भी आप मसाली चीए. मश्कार आप देख रहें, E.T. 900 देश, एक खास बाचीत, हमारे साथ आज हैं, नीलकंट मिश्रा, जो मारकेट और एकॉनमी के दिगज हैं, हमारे साथ E.T. 900 देश की सेकेंड एनिवसरी पे, नीलकंट आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमेशा में बहुत ज़्यादा प्यार और बहुत ज़्यादा स्नीव और गाइडिश देते आए हैं, अब आप Axis में चीफ इकॉनमिस में बनके आए हैं एक्सेस बैक में एक्सेस कैपिल की ग्लोबल रिसर्च को भी हैट कर रहे हैं तो बहुत शुक्रिया नए रूप में और नए इनिंग्स में इठीना स्वादेश पर जुड़ने के लिए मुझे बलाने के लिए बाश्चीत पहले ग्लोबल सेट अप से शुरू करता हूं छे-ाट मेंने लाग के साथ रेट हाई का सिलसला भी पिक आउट हो जाएगा और जैन में कहीं 2024 में यूएस से शायद रेट कट शुरू हो जाएंगे लेकिन जिससाब से कुरूड डॉलर इंडेक्स और कुछ और कमोडिटी इस भाग गई और यूएस का डेटा भी बहुत कंक्लूसिव नहीं आ रहा है कि शायद इन्फलेशन भी पिक आउट हुआ है आपको लगता है यह नेरेटिव थोड़ा एक्स्टेंड हो जाएगा हायर फूर लॉंगर का और यह बजार ने थोड़ी जल्दबाजी कर ली थी यह मानने में तो पिछले छे-आट मेने से हम भी यही कह रहे हैं कि एक ही बजार और हम जो 2009-10 के बाद जो जो पॉलिसीज ली थी डेबलट वर्ड ने पर्टिक्लरी अमरीका ने उसका एक पॉलिसी इंवर्जिन हो गया है जैसे उस समय उन्होंने अपने फिस्कल डेफिसेट्स कम करने की कोशिश की थी अपको याद होगा फिस्कल डेफिसेट्स काफी बढ़ जया रहेते उन्होंने बहुत सारे बैंक्स और फिनेंशल फम्स को डी क हृपलाइज किया था कुछ लोंगो उन भी किया था जा उसके बाद वो अपना फिस्कल डेफिसेट्स घेंग इर रहे थे और उसको compensate करने के लिए उन्होंने अपने monetary policy easy की हुई थी, तो 0% interest rate, quantitative easing, dollars चापते जा रहे थे, अभी उसका उल्टा हो गया है, तो उनका fiscal deficit जो है, वो actually एक बात बहुत बढ़ा, 2020 में, उसके बाद उनको कम करना था, पर वो कम नहीं हो पा रहा है, तो यह जो US से लोगों की अपिक्षा थी कि, कि वो recession हो जाएगा इस साल के अंत में या अगले साल, तो अगर fiscal spending इतनी बढ़ी रहेगी, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि 5.4%, जैसी आद रखें कि US की ही एकमाद economy है दुनिया में, जो अपने pre-covid trend के भी उपर है, प्री-covid level के उपर तो सभी पहुँच गया है, हम भी हैं काफी अब तर, बट वो अगर अगर यह trend line है, तो बस एकमाद वही economy है, जो pre-covid trend के उपर है, और वहां के fiscal deficit जो है, federal government की जो fiscal deficit है, वो 5.4 का budgeted था, वो अभी आठ के भी उपर चल रहा है, तो अगर इस level पे fiscal spending होगी, तो recession का आना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, बट इसका एक side effect यह है, कि 10-year bond deals आपकी बड़े रहेंगी, जो दुनिया भर का risk-free rate है, जो जिसके basis पे financial assets को value किया जाता है, दुनिया भर में, वो है 10-year US government bond का yield, तो वो अगर सवाचार सारे चार पे चलता रहेगा, जबकि पिछले 10 सार में, लोग 2-5% लेके चल रहे थे, तो अगर 2% से आप risk-free rate को बढ़ा दोगे, तो जो आगे के PE multiples, इन सब को pricing करना है, यह बहुत मुश्किल होने वाला है, वैसे ही, excesses हर जगए पड़े, तो बहुत सारी companies ने यह assume करते हुए कि low interest rates आते रहेंगे, और अगर loan चुकता नहीं भी कर पा रहे हैं, अगर आपके अपनी earnings से आप loan चुकता नहीं कर पा रहे हैं, तो आप fresh loans लेके loan को repay कर सकते हैं, जो जो इसको zombie companies कहते हैं, तो इस तरह की companies आप कैसे survive करेंगे, तो यह सर र जो हमारे investors हैं, इनको भी इन चीजों को ध्यान में रखना चाहिए, मैं यह नहीं कह रहा कि इन सब का असर जो है, अगले दो से तीन महीने में दिखने लगेगा, जैसे अगर अभी किसी का loan rollover ही नहीं होड़ा, जैसे आप यह देखें कि US में mortgage rates 7.8% पहुँच गई है, ब वैसे ही corporate side पे भी, loan rollovers जो हैं वो अगले साल second quarter, third quarter से बढ़ने वाले, तो तब जाके वहाँ पे risks जो हैं, वो manifest होने लगेगा, वो actually उसका असर दिखने लगेगा, तो इन चीजों को हमें ध्यान में रखना होगा, और एक और चीजों को हमें ध्यान में रखना होगा, और यह stock trade करता था, अच्छे से अच्छा stock, तो लोग कहते थे बढ़ा माएंगा जी, उसके बाद वो 45-50 हो गया, फिर 50-55 हो गया, फिर 55-60 हो गया, आप तो लोग रसी टाइम को भी खरीते हैं, अब रसी का सत्तर हो गया, अब रसी का सत्तर हो गया, यह muscle memory जो है, इसको फिर से unlearn करना होगा, क्योंकि अगर global risk created 2% का 4% होने वाला है, तो जो भी multiples हम देते हैं stocks को, तो यह अगले 5-7 साल में यह multiples किरते रहेंगे, इसका मतलब यह नहीं कि टीम महीने में stocks किर जाएंगे, बट जब हम long term investing की बात कर रहे हैं, तो हमें इन सब शीजों को ध्यान में रखना ह लेकिन उससे पहले मैं अब इंडियन economy की आपका view जानना चाहूंगा, क्योंकि इंडियन economy बहुत जारे metrics पे outperform कर रहा है globally, एक उबरतावा सितारा है, growth trajectory हमारे यहां की, हमारे यहां की जो reform momentum बन रहा है, बहुत सारे sectors को push मिल रहा है उसकी मज़े से, उस पे आपका क्या view है आपका सवाल बहुत ही अच्छा है क्योंकि बहुत सारे factors हैं जो इस economy को push कर रहे हैं और बहुत सारे factors की ज़रूरत है इस economy को push करने के लिए, क्योंकि याद रखें हम अब 18%, 18% विश्वियाबादी के जो है वो अपारती है, तो यह वो एक दो जेट्स लगा के इस जहाज को आप मूँव नहीं कर सकते हैं, आपको बहुत सारे engines चाहिए हैं जिसके थ्रूँ यह move होगा तो एक-एक है business services exports, इसे IT services exports अभी छोड़े स्लोव हरा हैं बट अगर आप ती 5 साल का view लें तो business services exports की भारत से बारत से बैंकिंग services भारत से business consulting भारत से analysis of oil drilling data भारत से legal, advertising, animation, space, space और scientific related exports जो हैं वो 3 से 4 billion dollar साल के हो गया हैं तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं इदर से हो रही हैं दूसरी बड़ी दूसरा बदलाव है global manufacturing में तो वहां पे जितना हम कर सकते हैं उतना हम शायर नहीं कर पा रहे हैं लेकिन फिर भी काफी अच्छा growth है जैसे electronics exports, smartphone exports, smartphone exports 2022 में 45,000 crore थे, 2023 मतलब जो मार्स 2023 में जो वर्ष का पूँआ उसमें 89,000 crore वा जब की 75,000 crore का target था तो उससे भी बढ़के आया इस साल का यानि इस fiscal year का target था एक लाग 40,000 crore वो उससे बहुत जागा आने वाला है लगता है इस तरह से नुम्बर सारे तो कुछ चीजों में goods exports भी बढ़ रहे हैं वैसे ही segments है जहां जैसे अब railways में finally capex थोड़ा होता दिख रहा है थोड़ा defense में आतन दिरवरता आ रही है तो यह काफी सारी engines हैं बट सबसे बड़ा engine है जिसके बाहरे में बहुत कम लोग बात करते हैं को कि शाहर थोड़ा अंप्राशनेबल है कि हमारी real estate cycle जो है जो real estate construction cycle है वो दस साल के बार finally turn कर रही है उसका मेरे हिसाब से सबसे बड़ा आसर पड़ता है economy जैसे माली यह अगर तोड़ा defense production बढ़ भी जाता है तो वो तीन चार पांच बिलियन डॉलर से बढ़ेगा अगर अगर real estate cycle turn होती है तो हो सकता है कि वो 25-30 बिलियन डॉलर से उसका additional demand generation हो जाए तो इसलिए उस cycle को भी track करना और उसके असार जो है उसके जो लक्षन है या signals है वो काफी अच्छे है June quarter में हर अल्मूस हर indicator, cement demand, tiles demand, EVC pipe demand, cables and wires demand यह सब अच्छा कर रहा था उसके बाद भी July August में भी वो signals काफी positive है तो मुझे लगता है कि economy अभी तो ठीक कर रही बट हमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि एक केवल 7% growth हमारे लिए sufficient नहीं है, हमाई अपने ambitions जो है थोड़े बढ़ाने चाहिए क्योंकि अगर हमें 2023 तक एक rich country बनना है, developed country बनना है तो हमें और उससे ज्यादा पेस पे grow करना होगा दूसरी बात यह है कि अगर दुनिया भर में risks हैं और वो risks एकदम अभी शायद damage नहीं कर रहे हैं बट वो risks जो हैं वो build-up हो रहे हैं तो जब भी वो risks layout होंगे तो हमारी economy पे भी अर्थवस्ता पे भी उसका असर पड़ेगा क्योंकि हम लोग island नहीं है तो जैसे हमारे exports slow सकते हैं हो रहे हैं इंपोर्ट में dumping हो सकती है कि अगर कि भारत में ही goods demand strong है जैसे हम access में global goods demand tracker track करते हैं तो वह अभी भी अपने pre-covid trend से बहुत नीचे है अमरीका को छोड़के हर economy का in demand जो है वो काफी कमजोर है यह सब थोड़े risks हैं जो हमें अपने ध्यान में रखने चाहिए ठीक है तो नील कंट मिश्रा जी का आप सुन रहे थे जिस पर आज इन से questions पूछ रहे हैं और अच्छे से इंडिया की growth story इंडियन economy इंडियन market उस तरह से किस तरह से connected है उस सब चीजों पर वह जिक्र करते हुए आपको दिख रहे थे खेर हम आगे बढ़ते हैं आप कुछ corporate management को भी अपने साथ जोड़ते हैं आज खास देने हमारे लिए RAC के CMD विवेक कुमार दिवांगन जी हमारे साथ जोड़ रहे हैं उनका स्वागत है विरिक जी बहुत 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 शुक्रिया थैंक्यू वेरे मच आपने आज समय दिया आज 189 सुदेश के दो साल पूरे हुए हमें बहुत अच्छा लग रहा है कि इस दो साल की journey के अंदर कई बार आपसे मुलाकात हुई आपने अपनी कंपनी के बारे में एक्सपेंशन के बारे में कामकाच के बारे में खुल के हमासा साजा किया और ये ची निवेशकों को भी काफी पसंद आई इसी मन्द से उन्होंने बात सुनी और आपके शेयर्स में उन्होंने काफे तक इन्वेस्टिंग भी की होगी कितने साल में बाटेंगे इसका मार्दूस क्या होगा और दोनों की बीच में क्या टाइप हुआ है कि सबसे पहले मैं इटी नाओ सुदेश को हादी बदाई देना चाहूंगा दो वसकी वर्षणाट आज मनाए रहे हैं आपनो जहां तक PNP से हमारे समझाता करार की बात है हमें हाल ही में लगबख 55,000 कोड की समझाते पर करार किया है विशेशकर जो Renewal Energy Segment है और दूसरा Infrastructure and Logistics Segment है दोनों सेक्टर में हम PNP के साथ सहयोग करके Co Lending करेंगे और Consortium Financy करेंगे क्योंकि एक प्रोजेक्ट में हम लगबख 17-18,000 कोड तक एक्सपोड तारी सी स्वेम ले सकती है रंति यदि प्रोजेक्ट साइज 17-18,000 कोड से ज़्यादा है ऐसे सब प्रोजेक्ट के लिए जैसे Refinery का प्रोजेक्ट को आज जिसे अभी हमने हाली में इस तरह की बड़े प्रोजेक्ट में हम PNV के साथ सहयोग करके बड़े बड़े जो प्रोजेक्ट है उनकी लेंडिंग करेंगे विविग जी एक कोशन ये भी में को आपसे पता करना है कि आपका जो असेट अंडर मैनेजमेंट इसको में एई-उम कहते हैं वो अभी कितना है और हमारे पास जो जानकारी है उसको आप 10 ट्रिलियन का टार्गेट रखे हैं पहले वो 2030 तक का था क्या मैं एक्सपेक्ट जाएंगे मैं असे टेंडर मैनेजमेंट इवारे में बताना चाहूंगा जब हमने पिछला फानेशलियर चालू किया एक अप्रेल 2022 को और असे टेंडर मैनेजमेंट तीन लाग पचीयासी जार क्रोड था पिछलियर वर्ष में दो जार बाइस तेईस में लजबद तेरह प बाइस तेईस में कि इस करेंट विती वर्ष में लगभग 20% की बहुतरी ओया है और अभी हाली में हमारा हम अभी है एच्वन समाप्थ हुआ है तो यह हम लोग इस वर्ष में हम लोग पूरी त्लसे आशामीत हैं कि इस वर्ष में लोग 20% की बहुत देंगे तो लगभग इस साल हमारा असे टेनर मैंजमेंट बाइद एंड और इस साल के फाइनेशर के विती वर्ष के अंत तक लागबद पांच लाग करोड से उपर हो जाएगा जैसे मैंने कहा था कि पहले असे टेनर मैंजमेंट के लिए हमने अपना बेसे स्ट्राटीज बनाया था कि लागबद साल में 2030 के अन तक हम लोग 10 लाप कर लेंगे उन जिस सह पे वारा गूथ हो रहा है बिस परदिशा तो मुझे लगता है कि हम लोग 10 लाप क्रोड लोग फोर्याज अटर से चाहिए है वहांक कर लेंगे कि आपकी cost of borrowing जो है वो 7% तक कब तक आ सकती है वो कब नीचे आ सकती है तो हम विशेश प्रयास कर रहे हैं कि हमारे cost of borrowing जो भी quarter one के end में लगबाद 7.2-3 प्रतिशत थी उसे हम below 7 प्रतिशत लाने का प्रहदन कर रहे हैं उसके लिए हमने वागद 2-3 विशेश सेविंग टैक्स का इंस्टूमेंट है जिसमें हम लोग 5.2-5 प्रतिशत का ब्याजदर देते हैं उसी तरह हम लोग ने external commercial borrowing में innovative hedging के तरीके इजाद किये हैं जिसे हमारा cost of finances जो external commercial borrowing है और currency जो borrowing हो रही है हमारे term loan हो रहा है उसमें हम लोग लगबाद 7 प्रतिशत थे कम में उसको borrow कर रहे हैं तो हमारी आशा है कि इस वित्तिवर्श के अंतर हमारी cost of borrowing साथ प्रतिशत से कम हो जाएगी साथ पसंद तक हो जाएगी और साथी आप net zero MPA FY25 तक भी हो जाएगे और कहीं सारी और crucial details हम तक आप शेयर करते हैं बहुत बहुत शुक्रिया REC के CMD हमसे खास बातचीप कर रहे थे बहुत बहुत शुक्रिया सारा आथ समय देने के लिए और यह सारे insights हमारी विए इसके साथ शेयर करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका चले बढ़ते हैं आगे और फिर से एक बार स्ववेश के इस दो साल बेमिस साल की इस कारवाव में जो कुछ और नई कडियां जुड़ी है और कुछ और नए बड़े programming elements हम आपके लिए लेकर आया है उसमें एक और और वो है एक खास interaction एक और बाजार के दिकज के साथ क्यो दिकतों के बावजूद भाते बाजार में बेटर स्थिती में नए निवेश को से बाजार को काफी सपोर्ट मिला है और यही भावलेदारी बडने की उमीद ग्लोबल सिती को देखते वे बाजार में और कमजोरी की आशंका भी थी रीटेल, H&I, इंवेस्टर्स ने बाजा को काफी संभाला, यह सारी खास कॉन्वसेशन, इफाइस की विक्वाली जारी रही, तेज विक्वाली के अशंका, फिर भी एक साथ में हमने देखा कि कि समॉल काफ, मिट काफ, अलेशन काफी बड़े हैं, यह सारे कुछ खास अंच, एक खास कॉन्वसेशन, विक्रम कोटक के साथ की, आई आपको वो सुनवाते हैं. करीब तीन डेकेड़ के साथ, और हमेशा एटीनाओ, एटीनाओ सादेश पर हमें गाइडिस देते रहते हैं. विक्रम जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आज भी हमसे बात करने के लिए. तेंक यू सो मच और आपको काफी शुकरना है दो साल पूरा करने के लिए. मैं मैं आपता हूँ, इटीनाओ काफी अच्छा काम कर रहा है, इन्देसर अवेरनेस के लिए, और फिनेंशन नने स्पर्डिंग के लिए. तो लोट अफ कॉंडिटिएशन फिने स्पर्डिंग के लिए. जब आप तो अपनी फर्म रन करते हैं, आपको यह स्ट्रक्चरल चेंज दिख रहा है, आपने इतने लंबे समय तक देखा है बजार को, यह आपको लगता है क्योंकि बजार अच्छा है, तो यह थोड़ा वेव आगया है, बजार खड़ा हुआ तो यह वापिस वेव चली जाएगी? यह थो जाएगी? यह थोड़ा है और इंडिया में भी होने वाला है, इंडिया में जादा होगा, बेकाद इंडिया का एंट्रप्रश्चिप क्लास काफी, इन इन इसमें काफी जाएगा है, तो मुझे लगता है इस वेरी इटेलर एचना इंवेस्टों और and that is also rightly said काफी help कर रहा है market को resident करने के क्योंकि आज की दिन में अगर आप global situation देखें तो इंडिया ये index पर नहीं होना चाहिए बट ये सब दुआ है कि retail or H&I investors through SIP और through direct participation उनने market को काफी सब्वाला हुआ विक्रब आप कैसे strategist or fund manager है जो macro को भी बहुत तबज्यों देते और अपनी overall investing philosophy में उसका ध्यान रखते है इस समय जब हमारी बाचीत हो रही है तो macro थोड़ा सा nervous करने लाइक बन गए Brent वापिस 95 आ गया है dollar index 107 के करीब आ गया है और bond yields जो US bond yields है वो 15 साल के highest levels पे उसके बाद भी Indian market बहुत डटे हुए तो क्या ये एक nervous होने लाइक बात है ये cautious होने वाले बात है जो आगे आने वाले महीनों में play out हो सकती है या आपको लगता है कि इस बार शायद हम ज़्यादा बहतर position पे हैं flows के जैसे इस risk को आप कैसे factor in कर रहे है मेरा ये मनना है कि we have to pay the price at some time मैं यह नहीं मनता हूँ कि हम लोग resilient बहुत लंबा रह सकते हैं flows एक कारण है जहां से हम resilient रह सकते हैं local flows बड़ अगर FII अभी इतना बेचना चलो नहीं कि अगर FII को ज़्यादा बेचना पड़े तो वो कारण से शायद market nervous हो सकता है ज्यादा एक चीज़ हो सकती है कि time consultation हो सकता है कि हम लंबे समय तक एकी index या दो जो पड़े रहे हैं और दूसा यह हो सकता है कि we can see a sharp correction तो मुझे लगता है दोनों probability काफी equal है और particularly सिभारी अगर आप देखें तो लास एक देड़ साल में small cap mid cap में अच्छे run up हो है valuation काफी उपर गए अपोस इनके earning visibility काफी अच्छी है तो यह मानना है कि earning visibility अच्छी है बट सामने अगर valuation उससे जज़ा चले है तो definitely एक correction आ सकता है short term में उसे डाउट ही नहीं because एक crude का reason नहीं है आप USELP एक reason है और दूसरा most important यह है कि इंडिया में भी क्या हो जागा कि जो current account positive की बात चल रही थी current account positive हो जागा अगर crude 90 plus रहा तो हमारा current account positive minus 1 की तरब चले जा सकता है और उसकी वज़ा से जो intersect cut की बात हो रही थी वो शायद पोस पे आजाए मुझे तो रहता है internet internet cut आएंगे नहीं अभी for short term के लिए तो यह सब जो factors है which will ultimately grow and impact the earning at some stage आज नहीं लग रहा है हमको but it will touch the earning because अगर आप देखे के rural consumption that is connected to you know say raw materials of commodities जो उपर जानी चालो हुई है oil जो उपर जाना चालो है तो मुझे लगता है कि यह सारी चीज़े ultimately कहीं भी जाके earnings में spread out तो करने ही वाली है and when you start seeing earning growth kind of projection going down then market will understand and time it that's what is going to happen अगर आप यही situation March में होती 16,000 के NFT में तो मैं बोलता कि नहीं ठीक है I think valuation में साथ है यहाँ पर एक है कि valuation ऐसी जगवाद पर आके खड़े बहुत महिंगे भी है but definitely some average valuation which is part of the little sign of worry कि where market can see you know some kind of what to say correction or it can see a long long time consolidation and also अपने सरके स्टेट elections भी है 5 तो भी थोड़ा सा volatility रहेगी अच्छी बात ही है इंडिया के लिए आज के दिन में कि सारे data points बहुत positive auto number से GST number से देख लें आप यहाँ आप power consumption पे देख ले NPA cycle देख लें सारे numbers जो मैं देखना हूँ numbers बहुत ही अच्छे है fundamentally काफी strong है तो यह एक बड़ा positive point है इंडिया के लिए बाकी सारे points as on today थोड़े से tilt करते है negative था अपने elections की बात की उसकी भी बात करना ज़रूरी है क्योंकि यह 9 years of यह government के है वो बहुत reform से फिल रहे है stock market को इनका direct benefit मिलता आया है और flows भी अच्छे रहे लिकिन अब कुछ लोग जो है वो नर्वस हो रहे है कि 24 के मैं election आएंगे state election उसके पहले क्या momentum policy momentum की continuity रहे पाएगी या नहीं या अगर वो नहीं रहती है तो क्या सवाल उठ सकते उसको अब इस पूरी यह game of probabilities है आप कैसी probabilities अपनी लेके चल रहे है बड़ा मुश्किल है तो प्लेटी को define करना बट यह है कि हम as a fund management principle हम यह देखते हैं कि macro क्या कर रहे है valuation कहां पे है अगर valuation अगर आज for example अगर निफ्टी 14,000 पे होती तो शायद मैं सोचता भी नहीं कि election क्यों आ रहे है क्या फरक पड़ता है बड़ा जो valuation थोड़े से above average की तरफ चले गए है वहाँ ऐसा लगता है कि आपको थोड़ा सा देखना चीए आगे जाके क्या होगा particularly जहां पे raw material prices उपर जा रहे इंडिया का crude dependence काफी है ग्लोबल पे और आप ये सोचे न चार साथ चार सक्तर की 10-year bond ये उस की कौन सा investment पैसा डालेगा दूसरी country में अगर साड़े चार पौने पांच टाका उसको दस साल US Treasury में मिल रहा है which is a risk free और उसके ओपर अगर 200-300 investment की forward cost एड़ कर लो तो साड़े छे साथ तक का तो आपको minimum कवाना पड़ेगा कोई भी country में जाओगे तो तो वो करने के लिए पैसा आने का short term में संभावना काफी कम है तो मेरा ये मानना है कि market has to price और volatility बढ़ेगा मैंसे नहीं मानता हूँ कि बहुत reforms में change होंगे तो अपनी जो आई होती है जो investor के आई होती हो चेंज हो जाथ ये higher valuation तो अपनी जो आई होती है तो हर अच्छा news जल्दी discount हो जाता है और valuation अबर लीचे होते है तो हर बुरे news को आँ fake देते है वाला छोड़ो यार क्या फरापड़ता है So I think right time the time has to be a little bit alert and I must say a little bit cautious definitely particularly small cap and mid cap where the valuations have touched very high So I think you'll be very careful about the market It can give you a lot of better opportunity over the next 6-8 months So some of the better opportunities in the next 6-8 months we were talking about Vikram Koota and in a year there is a lot of valuation in the mid cap and small cap space but the market is still in many spaces and we are looking for you to find out how you invest in the future and also in this whole programming has a big voice only for the market experts and corporate and the political to be made with the political to be made by the government and this is a great opportunity transport NITIN GATKARI ने भी का कि सरकार कंस्ट्रक्शन में कच्छे के इस्तिमाल के लिए policy लाने पर विचार कर रही है आईए आपको सुनवाते है हमाँ सरक खास बात्चेत के लिए नितिम गड़करी केंद्री परिवान मंत्री जी है सर्थ धन्वात बात करने के लिए सबसे पहले E.T.NOW स्वदेश को दो वर्ष पूरे हुए है एक एहम पड़ाव पात किया है क्या शुब कामने संदेश देना चाहेंगी मैं E.T.NOW स्वदेश को यशशवी दो साल पूरे करने के लिए बहुत बहुत शुबकामने और शुबच्छाय देता हूँ और लोक प्रबोदन और लोक शिक्षन का काम चनल के द्वारा निश्यत रुप से होगा विशेश रुप से रोड सेप्टी में और जो ecology and environment को प्रोटेक्ट करने के लिए जो initiative है सरकार के उसमें आप विशेश रुप से सहयोग दीजिए यही आपसे दिवेदन करता है एक विशे है सर्थ जो आपके काफी करीब है जिसमें आप लगातार काम करते हैं सचिता पकवड़ा के अलावा भी कि किस तरीके से देश भर का जो कच्रा है उसका इस्तमाल आप construction में ले करके आएं तो दोनों तरीके से फायदा हो पाए क्या कोई नई नीती पर विचार किया जा रहा है हम लोग पूरे देश में मुसिपल कारपोरेशन और नगरपरिशत का कच्रा इसको segregate करके road construction में यूज़ करने के लिए एक policy बना रहे है और निश्चित रुप से उसके कारण प्रधान मंत्री का जो कचरा मुक्त भारत का सपना है वो पूरा करने की हम ताकत के साथ कोशिश करेंगे और एक अंतिम सवाल construction equipment machine को भी आप incentivize करने की जो alternative fuel और biofuel यूज़ करेंगे उससे हमारे cost of construction में जो fuel लगती है 1000 करोड के काम में 100 करोड के लगते है तो 40 करोड की बचत होगी उससे cost भी कम होगी quality में सुधरेगी और परियावरण के रक्षा होगी तो ज़रूर सोचेंगे सुधरेश की साल ज्रह का आउसर है यह चैनल अच्छे से काम कर रहा है आगे भी अपनी भूमिता का ठीक प्रकार से निर्भन करें इसके लिए मैं अपनी और से बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूं बहुत शुब कम रहे मैं हूं बज्राय नम्दियाथ इती नाव सुदेश के दो साल पुरहने पर उन्हें हादिक शुब कम रहे है भगवान करें आपका चैनल बढ़ता रहे और बहुत बढ़िया करता रहे हमेशा और हमेशा स्माइल करें प्रोटोपल दिखेलो करना बढ़ता है रहना ही नहीं मैंनी हो आई यह सब यह पूता करते हैं बद्धे हमारा है लेकिन तोसा आपको क्योंकि हम ही तो करते हैं मुनाते की बात दो साल हमने काफी धमाल किया और आगे इसी थरह का क्माल करेंगे अपीबर देट वॉद एटीनाउस सरेश नाम तो बहुत सुना होगा एटीनास बढ़तेश बढ़लोग बढ़ो देश के साथ एपी बढ़ते इटीनाउस बढ़तेश and may you grow even much more than your older sister बढ़नाव स्वरेश को बहुत बहुत शुक्कामनाएं क्याते हैं, life is not about milestones, it's also about moments तो ये moments बहुत खास होते हैं खाहुष, इधिनाव स्वरेश को बहुत बहुत शुक्कामनाएं बजने दो डंका, गूजने दो संदेश, दोगना हो गया है स्वरेश देशी रहें, देल से स्वरेशी रहें और समध्धी के नए रास्ते पर चलते रहें इधिनाव स्वरेश में दंबा, दो साल के हमबा देशी हैं हम, श्वय देशी हैं हम अब अगले बड़े लक्ष की और हम लेग रहे हैं तो यहीं गएंगे दश्व मस्क गौन बहुत ही अच्छे गए हलो नमस्कार और एटीनाओ सुरेश को दो साल की फिर सारी शुपकाम में एटीनाओ जोती है एटीनाओ सुरेश है रुष करा के एटीनाओ सुरेश हपी बर्ड़े एटीनाओ सुरेश दो साल फैंटास्टिक अभी और दो साल उसके बाद फिर दो साल और दो साल ना जाने ऐसे ही कितने दो साल हम आपके साथ जुड़े रहेंगे आने वाले उलबेल साल शुट के लिए इटीनाव स्वदेश को धीनाव स्वदेश को हार्दिक शुखकाम नाए अबी दशको को बहुत हदाई इटीनाव स्वदेश को दो साल पूरा करने के लिए जियर साही शुखकाम 넣 इटीनाव स्वदेश के फ्यूंज को 2nd Anniversary के घेरओ शुखकाम नाए अपना प्यार ऐसे बरसाते रही है धेरों पैसा कमाते रही है देखते रही है इती दोस्तों देख कर दोस्तों दोस्तों झारते रही है तोस्तों झाला अथा को간स्तों आप फानल प्योर्साऑ़ economics घ две स Ciao स झाल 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 स्वदेश के सबसे युवा, सबसे भरोसे मंद और सबसे लोग प्रिया बिजनस चैनल झाल झाल के दीजे बढ़ाइ, पुछे अपने सबसे अपने सबसे खराब ग्लोबल संकेतों से बाज़ार में गिरावट निफ्टी एक्सो पंदर अंग गिर कर उनीस जार चार्सों के पास, बैंक निफ्टी में साढ़े चार सो अंगों की गिरावट बैंकिंग शेरों से बना दबाव, एक्सेस और इंडसेंट बैंक 3% तूटकर निफ्टी के टॉप प्लोजर, SBI, Bank of Baroda, IDFC First और कैनरा बैंक में डेर से 2% की गिरावट अच्छे बिजनेस अपडेट के बाद, SDFC बैंक निचलेस तर से 2% सुधरा, नए लोन में सालाना अधार पर 18% की बढ़ाद, डिपॉजिट में भी करीब 18% की बढ़ाद होत रही अपडेटर सर्विसनेस की कमजोर लिस्टिंग शेयर 300 रुपे की इशू पैस के मुकाबले 285 रुपे पर गुआ लिस्ट आज से RBI की Monetary Policy Committee की बैठा कच्छे अप्टूबर को आईगी क्वेडिट पॉलिसी लगातार चौथी बार दरों में किसी बदलाव की उम्मीद नहीं और एशियन गेम से स्वदेश के लिए बर्थ डे गिफ्ट 71 मेडल के साथ अब तक का सर्वश्वेष्ट प्रदर्शन आज तीरंदाजी में मिले दो गोल्ड मेडल कुल 16 गोल्ड के साथ भारत पदक तालिका में चौथे नमबर पर एटी नाव को दो साल एज़ चैनल पूरा होने के यूव डन वेरी वेल मैं आपको शुब कामनाय देता हूँ और मुझे पूरी उमीद आप और भी सफलता पाएंगे सोदेश की साल ग्रह का आउसर है यह चैनल अच्छे से काम कर रहा है आगे भी अपनी भूमिका का ठीक परकार से निर्वन करें इसके लिए मैं अपनी और से बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ बहुत शुब कामनाय देता हूँ इती नाव सोदेश के बरस गांट पर मैं इती नाव को और उनके सभी जोताओं को अपनी बहुत-बहुत शुब कामना देता हूँ कि इती नाव का फिलोस्पी है यो सही है वही ये क्रेडिबिलिटी बहुत इंपोर्टेंट है लिए दिया देता हूँ कि इती नाव स्वादेश की दूसरी सालगिरा के लिए मेरी और से बहुत ही शुब कामना स्वादेश चैनल को मेरी हाद दिक शुब कामना है अपनी दूसरी सालगिरा पर तो ये जो जलकियां आप देख रहे हैं ये जलकियां दरसल स्वादेश के दो साल के दम की हैं जिसे मारकेट के दिगज आज सलाम कर रहे हैं बड़ी बड़ी हस्तियां आज एटी नाव स्वादेश की क्रेडिबिल्टी की बात कर रहे हैं अगी बी आपके यकीन पर आपकी उमीदों पर हम खरे उतरेंगे लिकिन दिग्गजों की बात तो हो गई मेरे साथ मेरी सयोगी पूजा त्रिपाठी भी है सुबे से ही हम तवां तस्वीरें दर्शकों को दिखा रहे हैं बहुत सारी बाते हो रही हैं और दिग्गत से लेकर आम दर्शक तक जो है वो E.T. नाव सुदेश की तारीफ कर रहे हैं चलिए जरा आम दर्शकों ने किस तरह से हम तक शुब कामनाई पहुचाई हैं वो देख लेते हैं E.T. सुदेश को दो सार पूरे करने के लिए बहुत बहुत शुब कामनाई इसके एक दो लैंग का दोवा है जो मैं कहना चाहता हूँ E.T. सुदेश और चैनल करी खड़े काके लागुख पाए बलिहारी E.T. सुदेश आपके जिन पैसे दिये कमाई E.T. सुदेश को दो साल पूर्ण करने की हारदी बधाई बहुत बहुत शुब कामनाई आपको E.T. सुदेश चैनल को दो साल पूरा करने की बहुत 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 बदाईया यह चैनल ऐसे ही तरक्की करता रहे E.T. सुदेश चैनल को उनकी दूसरी बर्ष गांट पे उनके विश्वस्नेता एवं लोग प्रेता के लिए मैं दिल से आभार बैक्त करता हूं और बहुत बहुत शुब कामना देता हूं दो बर्ष पूरे करने पर हर्दिक शुब कामना है मैंनी मैंनी कंबराचियेशन्स टीवी नाव स्वजेश चैनल को दो साल पूरे करने की मेरे तरफ से बहुत बहुत शुब कामना है यह चैनल हमेशा इसी तरह आगे बढ़ते रहे पिल्गुर तो यह कुछ दर्शकों का प्यार उन्होंने हमें ट्वीट करके बधाई दी है और अगर आप भी हमारे साथ जुढना चाह रहे हैं तो स्वदेश two years hashtag twitter पर जाये और वहां पर आप अपने वीडियो सेंट कर सकते हैं और हम कोशिश करेंगे उस वीडियो को शुब की दारान दिखाने की चली आगे बढ़ेंगे और मार्केट का एक मार्केट पर नजर डाल लेते हैं बाजार में इसमस कमजोरी बनी हुए आज ग्लोबल जो संकेत आ रहे थे वो काफी कमजोर थे जिसके चलते भारते बाजार में भी आज वीकनेस है निफ्टी 100 अंक नीचे हैं सेंसेक्स में सारह 300 अंकों की कमजोरी है और बैंक निफ्टी भी 370 अंकों की कमजोरी के साथ कारोबार कर रहा है जालते स्टॉक्स आज लाल निशान में हैं आज सबसादा कमजोरी दिखाई देरी हैं बैंकिंग शेरों में इंडेसिंट बैंक, एक्सेस बैंक, बजाज फिंसर्व, मारूती, सुजुकी, अल्ट्र से दायरे में कारोबार करता हुआ दिख रहा है, लेकिन कुछ बैंकिंग स्टॉक्स में देखे, अच्छी रिकावरी आई है, SGFC बैंक अपने उपरी सर पर कारोबार कर रहा है, करीब 1% उपर, तो यहां से काफी अच्छा सपोर्ट दिखाई दे रहा है, देखना होगा, अ आज तो हम देख रहे हैं कि कमजोरी ही देखने को मिल रही है, लेकिन आज के लिए लेवल्स के आफ वच करेंगी क्योंकि काल एक्स्पायदी भी है, तो उसको देखते हुए, क्या कोई ट्रे लेदी की सला देंगे या और फिराल इंडेक्स से दू रहना चाहिए, बुड म आज बड़ा कारीफ यह तरह से यह सिलसला जाली रहा है, और कहीं नई गोरुचायों को सूचे दीखे इधिना सोचेश, तो बजार का देखे, तो बजार में डेफिनिट्ली आज एक डेटवम ज़रो होती है, बजार में तो बजार संकेत थोड़ा काफी कमजोर दिखाए सबस्केत बना है, सेंटिमेट बना है बजार में, वो थोड़ा सा एक नेगेटिव बनता हो दिखरा है, उन्हें से पांसोग निचे हम बड़ जाएंगे, तो मुझे यह सा लगता है, थोड़ा सा भी एंडाइसेस में नहीं चेना जी, हाला कि अभी पुछ ना कुछ मिठके इसमें पर इंडाइसेस को थोड़ा सा छोड़ जेना जाएंगे, जब तक हम उन्हें से खेसोग बन नहीं करेंगे, मुझे नहीं लगता कि एक फ़गासा रिवर्सल को शॉट तर्म का और चेट नगर गौंस उनको देखने को मिले रा लॉंग साइट में, इसलिए अभी फ कुछ में जड़ो बने, उसमें जड़ो डिहान ना सकते हैं और अपने जी बहुबात धन्यवाद आपका आज समय देने के लिए, एक छोड़े से ब्रेक के लिए हम रुकेंगे यहां पर और ब्रेक के बाद ख़बरों का सिसला आगी भी जाए रहेगा कर दोन Gаний और अपने जान्यवाद झाल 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 स्वागत है आपका ब्रेक के बाद और हम मना रहे हैं इटी नाव स्वादेश के दो सालों का जश्न और इस मौके पर हमसे खास बातचीत के लिए जुड़ चुके हैं NAC के MD और CEO आशीश चौहान जी आशीश जी बहुत बहुत स्वागत आपका इटी नाव स्वादेश में दो साल इटी नाव स्वादेश ने पूरे किये हैं इस मौके पर आप इटी नाव स्वादेश के दर्शकों को आम इंवेस्टर्स को क्या कहना चाहेंगे इटी नाव स्वादेश के दो साल पूरे हुए हैं मुझे लग रहा है कि एक शुरूआत है अच्छी शुरूआत है भरत को और आगे बढ़ना है और इटी नाव स्वादेश को भी बहुत और आगे बढ़ना है मेरी तरफ से इती नाव सुदेश के सभी दर्शकों को हारदिक शुबेच्छा और बढ़ाई और जो लोग इती नाव सुदेश से जुड़े हुए हैं सभी पत्रकार मित्रा और सब टेक्निशन सभी लोगों को मेरा धन्यवाद भी कि आप अच्छा काम कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे आशी जी बहुत धन्यवाद समय देने के लिए बीते पांच वर्शों में हमने एक और ट्रेंड देखा कि भारत में डीमैट अकाउंट और निवेशकों की संख्या भी काफी बड़ी है अब ऐसे में स्वदेश का भी नारा है बड़ो देश के साथ आप इसे कैसे देखते हैं और भारत की ग्रोथ स्टोरी यहां से आपको कैसी लग रहे है एक तरह से देश बढ़ेगा तो हम सब बढ़ेंगे और जो देश नहीं बढ़ेगा तो सभी लोग की जो नईया है वो नीचे आ सकती है तो हम सभी को एक तरह से अपना परसनल स्वारत भी है कि जब देश बढ़ता है तो हम बढ़ते हैं तो सवाविक है कि देश के साथ हमें भी कदम से कदम मिला के आगे बढ़ सकते हैं और यही तरीका है भारत को आगे बढ़ने का अभी भारत को एक स्वार्ण तक मिली हुई है अगले 30-40 सालों में कि जिससे हम बहुत आगे जा सकते हैं पूरे भारत वर्ष आगे जा सकता है उसमें नैचरली हम सभी अपना अपना योगदान देंगे और हम सभी एक तरह से खुद को भी सम्रत बनाएंगे देश को भी सम्रत बनाएंगे परकुल सर और बीते कुछ वर्षों में भारत में निवेश यानि इन्वेस्टमेंट को लेकर अवेरनेस भी बढ़ी है और इसमें आप सभी का भी बहुत अहम क्योगदान है निवेश के पती जो जाग रुकता आई है उस पर क्या नजरिया है आपका एक तरह से कई लोग मार्केट से जुड़ो हैं कोवेड के बाद में अभी हमारे पास अल्मूस्ट आठ करोड से थोड़े लोग बचे हैं अल्मूस्ट आठ करोड लोग एनसी से डारेक्टनी ट्रेडिंग और इन्वेस्मेंट में जोड़ चुके है और उसमें जगरुक तस्वावी के बड़ी है लेकिन एक तरह से एक मेरी सला भी है सभी छोटे निवेशों को कि सुबह खरिट के शाम को बेचने को निवेश नहीं कहते हैं उसको trading कहते हैं और derivatives में छोटे निवेशकों को trade नहीं करना चीए क्योंकि सेवी ने भी एक recently paper निकाला जिसमें कहा था कि करिब 10 में से 9 जो छोटे निवेशक trade करते हैं वो पैसा lose करते है derivatives में तो यह सब ध्यान में रखना जरूरी है और आज आज आपके हाथ में mobile trading रगरा की सुरीदा है जिसके वेज़े से हर नागरीक का आज NAC से जूड़ रहा है और जूड़े रहना भी चीए लेकिन मिलमन चीजों का ध्यान रखना चीए कि tips पे ध्यान न दे unsolicited message पे ध्यान न दे और even TV में भी तही बार लगता है कि सुबह खरीदो शाम को बेचो या stop loss वगरा उसमें ज्यादा जाने की जरूतनी है लंबी अवधी के लिए निवेश करे और अध्यान करे अध्यान का समय नहीं है हमारे पास उतनी skill नहीं है तो हम mutual fund के द्वारा या स्टॉक मार्केट भी आगे भरेगा लेकिन चोड़ी चोड़ी की चीज़े अध्यान रखेंगे तभी जाके हमारा जो निवेश किया हुआ पैसा उसकी विद्धी हो सकती है परतर शुक्रिया आशीज जी हमारे साथ जूडने के लिए और कुछ important बाते हमारे दर्शकों के लिए आलाने के लिए जो कि हम भी अपने दर्शकों की ही कहते हैं कि derivative में संभल के treat करें तो आभी तो हमने बात की NAC के MD और CEO आशीज चौहन हमारे साथ जुड़े थे लेकिन जैसा कि हमने आपको बताया था कि आज दिंभर दिगज इंडस्ट्रियलिस्ट और एक्सपर्ट हमारे साथ जुड़ेंगे अब वक्त है BAC के CEO को शामिल करने का और E.T.N.A.W. नमस्कार आप देख रहे हैं E.T.N.A.W. सदेश मैं हूँ अजय शर्मा और आज हमारे साथ एक बहुत ही खास मेमान हमारी दूसरी सालगेरा पर E.T.N.A.W. सदेश की दूसरी सालगेरा पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं B.A.C. लिमिटेड के MD CEO मिस्टर सुंदरमन रामूर सुंदरमन जी गुड़ मॉनिंग E.T.N.A.W. सदेश पे आने का बहुत बहुत शुक्री और धन्यवाद अपने समय के लिए मैं आपसे कहना चाहूंगा कि B.A.C. लिमिटेड ने B.A.C. ने हमेशा E.T.N.A.W. सदेश को बहुत सारा सपोर्ट दिया है और प्यार दिया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैं आपसे इस से पहले कि मैं आपके बारे बात करूँ आपकी कंपनी के बात करूँ मैं आपसे बात जाना चाहूंगा फिनैंशल सर्विसिस के आप पुराने वेटरें हैं Exchange हुआ पोरा चला रहा है आप देश भर में ब्रहमन करते जाते हैं जो हमारे देश में क्योंकि हमारा एक मोटो है वो बदलो बढ़ो देश के साथ वो हमारा मोटो है और हम देख रहे हैं कि भारत में investor वर्ग में काफी बदलाव आ रहे हैं काफी mature हो गए और इसलिए growth भी हो रही है और deep भी हो रहा है बजार आप भी पूरे देश में गूमते हैं सारे regulator, participants, investors, brokers, सबसे ecosystem से आप जुड़े रहते हैं, आप किस तरह के बदलाव और जो positive बदलाव भारत के markets में आ रहे हैं, कैसे दिख रहे हैं आप उने? जी बिल्कुल, हमें तो लग रहा है कि भारत में अमरत काल आ चुका है, अमरत काल की उशत काल, जो बोलते हैं न, डान, ये तो हो ही चुका है, जैसा चंदरयान लैंड हुआ, अमरत काल भी लैंड हो गया है, दोनों soft landing है, हमें के रहे हैं कि 2047 में हमारा मुद्दा है, हमारा देश का मुद्दा है, हमारा सरकार का ये प्रयास है, आर्थिक विकास और प्रगती और बढ़ें, और 2047 तक हम developed nation बनें, हमें तो लगता है कि ये जो हमारा मुद्दा है, वो बिलकुल सही डंग से प्राप्त हो सकता है, उसी की और में, उसी की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं, हमारा मानना ये है कि कोई भी देश हो, उसका आर्थिक विकास के लिए तीन चीज़ों की बहुत सक्त जरूरत है, एक बोलते हैं, consumption, दूसरा investment, तीसरा export. बहुत बहुत शुक्रिया, सुन्दर रमन जी, हमसे इस खास बातचीट के लिए अब रुक कर लेते हैं कुछ दूसरी ख़बरों का, AU Small Finance Bank का दूसरी तिमाही का अच्छा बिजनस अबडेट आया है, दूसरी तिमाही में, Gross Advance सालाना अधार पर 24% बढ़कर 65,000 करोर के पार पहुँच गई है, कुल डिपॉजिट 30% बढ़कर 75,700 करोर के करीब रहे हैं, बैंक का जो कासा रेशो है, वो करीब 34% से बढ़कर 42% रहा है, बैंक ने मैनेजमेंट ने का है कि चुनोतियों के बावजूद दूसरी तिमाही में अच्छा प्रदर्शन हुआ है, कॉंपरिशन के बावजूद बैंक के डिपॉजिट सालान आधार पर 30% और तिमाही आधार पर 9% की क्रोथ वहाँ पर नज़र आई है, वही कासा डिपॉजिट तिमाही आधार पर 6% बढ़ हैं, चले हमारी इस खास पेशकर्ष में आज के लिए फिलहाल इतना ही, मुझे और मेरी सयोगी पूजा त्रिपाठी को दीज़े इजाज़त, ता आगी भी कई स्पेशल शोज आपका इंतजार कर रहे हैं, आप देखते रहे हैं, ईटी नासोदेश कर दोचा कर दे खास, कर दो बपनर कर दो दो हमें, स्पेशल तिंप till भी कर生 का दो दो प्रैंसleा को लुदoine हम आपका नासोज स्पेशल झाल झाल सोशल मीडिया के दौर में बेशा सूचनाओं की रफ़तार परती है लेकिन इसी रफ़तार से उठे हैं खब्रों की क्रेडिबिलिटी पर सवा फिनेंशल इन्फूएंसर्स ने भी कन्फ्यूजन को कर दिया है दो गुनाओं दू साल पहले दर्शकों के बीच भरोसा बन कर आया इजीनाओ स्वदेश हमने नसित बाजार, एकॉनमी और आपकी जेट से भुड़ी सटी खब्री बल्कि ऐसे एक्सपर्ट्स के जरीए निश्पक्ष विश्टेशन किया जिनें बाजार करता है सलाँ हमने खब्रों के साथ साथ आगे के मौकों और फत्रों को लेकर आगा किया देश की ग्रोज स्टोरी में भागिदारी दिने का सबसे सशक्त मंच बना इजीनाओ स्वदेश हमारा विश्वास है हमारे मजबूत इरादों से आप बढ़ेंगे और आप बढ़ेंगे तो देश भी बढ़ेगा एटी ना स्वदेश बदलो बढ़ो देश के साथ यह नया भारत है नया भारत जो तरफ्की की नई कहाने लिख रहा है भारत में अपार संभावनाएं हैं हर किसी के पास समान अफसर हैं किसी कारोबार को शुरू करने या उसे बढ़ाने का इसे बहतर समय कभी नहीं रहा पानेशल जागरूपता पर आज स्वदेश बोल रहा है पूरा देश सुन रहा है बर्द शहरों में चोटे निविस्कों की बात हो या चोटे शैनो में बर्द नुदस्कों की बात हो सब के साथ स्वदेश है इसलिए एक, दो, तीन, आये लखा तासी स्वेवर स्वदेश के साथ सम्रिद्धी की नई उडान से क्योंकि ये देश एक सम्रिद्ध वर्ष की ओर बढ़ रहा है देश के सबसे डायमिक बिस्निस न्यूस चैनल ईटीनाव स्वदेश में हमारे साथ जुड़ें ये नए भारत का समय है इस चैनल को मेरी हार्दिक शुपकावन है अपनी दूसरी सालगीरा पर इंटर्लोग एविएशन लिमेटेड जिसकी जो एरलाइन कंपनी है उसे इंडी को कहा जाता है अगर हम बात करें तो इंडिया की सबसे बड़ी एरलाइन कंपनी है अगर किसी को ट्रावल और टूरिजम प्ले करना होगा एरलाइन में तो इंडी को ही सबसे अच्छी और सबसे उंदा ऑप्शन होती है किसी भी इंवेस्टर के लिए अगर आप देखेंगे तो जो अनलिस्ट की consensus target price है इंडी को पे वो करीब 2930 रुपे की है जो की 20% से जादा का return potential बता रहा है अगले 12 मेने में 82% analyst जो track करते है company को उनकी buy rating है company पे और सिर्फ 9% जो analyst है उनकी sell rating है अब क्या triggers है इंडी को के लिए अगले एक साल के लिए अगर सबसे पहला trigger आप देखेंगे तो company की जो market share है वो near monopoly type market share है 60% market share है domestic aviation market में इंडी को की पुरे globe में अगर आप देखेंगे पुरी दुनिया में अगर आप देखेंगे तो hardly कोई AC company होगी airline company होगी जिसके domestic market में 60% market share है तो near monopolistic market share है इंडी को किया अब चुकि इतना बड़ा market उन्होंने domestic market में already gather कर लिया है तो अब उनका जो main aim है वो international market हो रहागर आप देखेंगे तो international market में अपना presence बढ़ाना चाह रहे है current capacity में करीब 23% जो है वो international market में deploy किया जाता है और आगे चलके company इस number को 30% तक बढ़ाना चाहती है तो international exposure बढ़ाना यह उनका main focus रहेगा जिसके ज्यादा revenue आ सकते है ज्यादा margin अकुरेटिव होता है international routes अगर हम देखे तो उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो company की जो balance sheet है one of the strongest balance sheet है airline space में और airline के बाहर पे अगर आप देखेंगे तो काफी strong balance sheet है indigo की 27,000 करोड से भी जादा का total cash है indigo के books में उसी के साथ अगर आप देखते तो company ने जो aircraft के orders दिये है वो thousands से भी जादा का है तो यह clearly justify करता है clearly दिखाता है कि आगे चलके जो growth plans है company के वो काफी जादा strong है अब पीटर एलबर्ज एक recent interview में इटिनाओ को कहे थे कि आगे चलके long term period पे वो जो aviation market का growth envisage कर रहे है वो 15% से जादा है मता mid teens का growth आगे चलके indigo से expected है और उसी कारण यह thousand plane का company ने already aircraft के orders दे रखे है इसमें कुछ replacement भी होगे बड़ ज्यादा तर company के growth के लिए utilize के जाएंगे तो काफी strong growth plans है indigo का और अगर some up हम करे तो dominant market share strong operational performance रहा है company का capacity addition आगे चलके strong होगा क्योंकि काफी जादा plane के orders already company ने दे रखे है और one of the strongest balance sheet है पूरे industry में indigo का और इसी दम पे analyst काफी bullish है company पे और आगे चलके वो कम से कम 20% से जादा का growth expect कर रहे है share prices में indigo के अगले 12 महने बिल्कुल तो HDFC bank की बात करे तो यहाँ पे जो analyst की estimate आ रह 15% की uptick यहां से भी expected है और consensus target price जो हम लोग देख रहे है वो है 1,986 रूपीस most analysts ने buy rating maintained की हुई है 93% की analyst 93-94% के analyst है जिसने buy rating maintain की है HDFC bank पे और hold rating है 6.4% जो analyst hold rating maintain कर रहे है कोई भी analyst ने sell rating नहीं दी HDFC bank के लिए नो यहाँ पे positive triggers की बात करें क्या है triggers bank के लिए आगे जाते हुए तो one तो bank काफी well poised है in terms of gain करने के लिए market share both in terms of leading in terms of deposits over the next few years as well as in terms of lending तो वहाँ पे lending all deposits में growth अच्छी है market share gains की expectation भी है analyst estimate करे है कि यहाँ पे जो earnings और return ratio होगी वो bottom out हो जाएगी Q2 FY24 में और फिर वहाँ से recovery gradually दिखेगी तो Q2 के बाद recovery ही expected है और overall higher mix भी है unsecure loans का जो aid करेंगा overall NIMS जो है net interest margins को increased cost selling भी aid करेंगी fees के लिए जो क्योंकि merger की वज़े से increased cost selling हो रही है HDFC और HDFC bank की तो वहाँ पे fees को भी aid करेंगी और overall valuations की बात करेंगी valuations देखें वह है lowest levels HDFC bank के valuations since 2009 में approximately यह valuations देखे थे तो यहां से lowest levels पर है तो काफी value भी दिख रही है HDFC bank में और यह काफी positive triggers बन जाते है HDFC bank के लिए और भूले मत यहां पर बात करें तो मोजर के बाद overall global top 10 banks में by market cap बन जाता है HDFC bank तो शौली watch out करेंगी HDFC bank के लिए और काफी अच्छी potential भी है return potential next 12 month में 29% की return potential expected GSPL पर भी आप ध्यान रख सकते हैं एक बहुत one of the finest share है जिसकी valuation इसमें काफी अकरशक है business अपने आप में काफी अकरशक है और particularly geographical area के हिसाब से देखें वहां पर इसकी पूरी तरह से monopoly है तो GSPL पर थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं एक दो reasons हम आपके सामने जरा रखते हैं आप उसको notice करेंगे तो आपको खुछ से पता लगेगा कि इस share के अंदर काफी दम है और कम से कम 20% तक का return दे सकता है जो कि देश की दो बड़ी broken houses ने भी हाल में ही report जारी करके इसके बारे में जान कर दी है पहला point इसके अंदर जो gas transmission का जो volume है वो काफी अच्छे से grow कर सक आप पिछली बार थोड़ा दवाव था लेकिन इस बार के quarter केंदर हमको काफी इच्छी growth आते हो देखी यह quarter on quarter करीच 17% के आसपास बड़ा है और market exports यह कहते हैं कि आगे चलके जो gas transmission volume है यह अपने आपे काफी इच्छा grow करेगा जिससे company को एक बच्छा benefit होगा दूसरी बा में वो इस वज़े से एक तो इसका पी करीब 10 के आसपास चल रहा है जो कि industry average से भी 14% बनता है उसके भी नीचे है आप इसको peer से भी compare करेंगे तब भी उसके नीचे है और जातर export से कहते हैं कि return on equity के हिसाब से भी यह ठीक है जो कि investors के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि उनका मानने के फ़ाइ 24 25 estimation के हिसाब से कम से कम 15% का average आपको ROE यह देने की capacity रखता है इसके अलावा हमने आप जब इसके कुछ financials को चेक कर रहे थे तो दो बड़े interesting points निकल के आ है first यह almost debt free company है और साथ इसमें promoter की कोई भी holding pledge नहीं है और सबसे अच्छी बात यह किसका shareholding pattern के अ public भी है यानि की equally distributed company एक तरफ tilt रही है जिसकी वज़े से काफी जादा नुकसान है करी बार extraordinary benefit होता है तो एक safe study राम से 15% 16% साल में बढ़ने वाला stock यह है इसके अलावा हमने जब इसका stand-alone pat वगरा का estimation check किया कि आने वाले दिनों में इसका बीटा यानि कि इसका जो margins है जो क का जी मुनाफ़ा है या इसका मुनाफ़ा हो कितना बढ़ सकता है तो इस लिहाद से भी देखेंगे तो करीब-करीब 16% अभीटा बढ़ने के chances हैं और मुनाफ़ा करीब 13% की growth के साथ आपको देखेगा जो कि इसके lower base से आपको ज़्यादा अच्छा परतीत होगा तो इसलि करीब 21 exports का अलग-अलग view हमने पता किया तो उसमें से 18 exports का यह मानना था या तो इसको यहाँ पे खरिदा जा सकता है और कई exports तो यहां से आउट performance भी देगा और जादा तरों का average target जो है वो 350-340 तक की आसपास की range हो बनता है शेर अभी 300 के नीचे trade कर रहा है तो GSPL valuation की लि लिहाँ से financial data की लिहाँ से आगे की growth की साब से और सस्ता होने के नाते अपने segment के अंदर one of the best companies है इस पर ध्यान रख सकते हैं और अगर मैं last में इस सब बात को conclude करूँ तो sectoral churning का भी यह बहुत बड़ा benefit हो सकता है क्योंकि गैस के stocks में काफी दम है और आने वाले दिनों में अच्छी growth दिखें कि उसमें GSPL star performance हो सकता है जी हाँ अगर बात करें stocks की जो कि analyst काफी positive है तो उसमें SBI का नाम काफी उपर आ रहा है PSU banking space वैसे भी बहुत focus में रहा है काफी run up already हो चुका है पर analyst का मानना है कि stock में काफी upside है in fact अगर Bloomberg के consensus view से जाएं तो almost 92% जो analyst है उस पे उनका buy rating है 6% का hold है only 2% of the analyst बोल रहे हैं कि शार आपको शार बेच देना चाहिए but उसके अलावा 92% से जादा analyst मान के चल रहे हैं कि stock में काफी upside है in fact consensus upside की बात करें तो वो 20% है almost stock price of around 720 आगे चल के काफी trigger है SBI के लिए of course ही country का सबसे बड़ा lender है और retail demand की बात करें तो काफी high रहा है in terms of the loan growth and that's why जो management है वो भी काफी confident है कि 12-14% तक credit growth तो रहेगा ही system में तो उसके चल टे हमने काफी positive momentum देखा है SME segment से भी काफी demand भढ़ कर आ रही है तो वो भी एक better है and corporate and wholesale book जो की बाकी lenders ने अपना कम कर दिया था वहाँ पे exposure वहाँ पे अभी SBI के पास opportunity है कि अपना wholesale as well as corporate book को भी expand कर सकता है asset quality की बात करें तो कोई ऐसी problem नहीं है in fact उनका return on asset के targets थे 1% plus के वो bank में already achieve कर लिए है आगे चाके उनके उस पे और भी अच्छे targets बन रहे है credit cost भी benign रहेगा या मतलब controlled रहेगा क्योंकि जो peak of the interest rate cycle है वो हो चुका है तो credit cost पे आगे चल के जादा pressure की उमी नहीं है और जो bank है उसके पास अभी इतना capital है अपनी balance sheet पे कि उनको fundraise करने की जूरत नहीं है तो जो dilution का overhang होता है वो भी नहीं आना चाहिए तो जो next leg of growth है उसके लिए already bank के पास capital है तो जाए credit growth की बात करें margins की बात करें या फिर return ratios की बात करें तीनो perspective पैसा रग रहा है कि SBI के लिए काफी upside है जी बिलकुल EPL जो है focus में रहने वाला और यहां पर अगले 12 महीने में जो target return potential देखा गया Bloomberg से वो लगबग 22% का return दे सकता है लेकिन क्यों है बाजार bullish इसके reasons हम बताते है सबसे पहला है कि incremental revenue देखने मिल सकता है Brazil के market से already March quarter में देखा जाए तो 20 million dollar की total expenses आई है और उनके एक नई plant commission हुई है अब जो है management में कहा है कि Fy24 में उनकी capacity expansion plans है Brazil में वो और बढ़ेगी तो इसका मतलब incremental revenue देखने मिलेगा इसके लावा sustainable types इनके demand में बहुत अच्छी strength देखने मिल रही है और brokerage का मानना है कि लगबग जो demand है उनकी volume specific वो दो गुना हो सकते है Fy24 में company में margins में जबर पैशर आये थे पिछले 2 या 3 quarter में लेकिन अब जो है वो reversals देखने मिल रही क्योंकि polymer prices में के दाम है वो उसमें गिरावट देखने आ रही है हाला कि aluminium foil prices अभी भी stable है इसके लावा important बात इभी बता दे कि हाली में management change होई है जहां पे नए CEO4 आए है बीपर गोल और उनकी जो Q1 numbers जो recently आए थे वहां पे भी return on capital में जो एक अच्छा growth देखने मिला especially festive season में जो है FMCG stocks पर भी नज़र रही है उसका जो second order effect है वो आपको EPL में भी दिखेगा The good guys to come to talk to us to tell us what are the malpractices in the market and to help us to craft solutions so that we address that so that the good guys win we don't want, we want a million investment advisors let me tell you, it's as much I would say not as much I think it is clearly our failure that we have such a small set of investment advisors and every new whole time member who comes into SEBI some of my colleagues here will vouch for it every new member who comes in takes a look at it and says why is this number so small, why isn't it larger and two weeks later after they go through all the details they are like, we can't have one lakh of these kind of guys right, so that's the problem okay, we can't have ten lakhs of these kind of guys but we definitely need ten lakh of those kind of guys we need the good guys to win and for that the association has to come forward and A, tell us what's happening because by the time we otherwise get to know a couple of people have already committed suicide in Indore that's the reality the second area is and this is something which I must share with you that, you know, I've been where you are, right somebody read out my resume, right I've been a broker, I've been an investment advisor I've been all of those things when people make claims what is fact and what is fake now, investment advisors have come and told us look, you're saying don't make a claim how am I supposed to sell anything to my client right, even a cream says you will be fairer in three weeks if you use my cream they're making a claim you're not allowing me to make a claim how am I supposed to sell my service to anybody now, we took that feedback on board saying say about it right because whatever you don't allow above the table will go under the table whatever you don't allow in the sunlight will go into the darkness right so therefore you would have seen our consultation paper on performance validation agencies now this is a completely radical concept to say that there will be an institutional mechanism you come there you validate your claims and then you can make that claim now what is the modality how is it to be done naturally a lot of thinking will have to go into it but what I'm saying is when there is a genuine need in the market it is our objective to address that need because we want to get to that one million but we have to be very careful about fact versus fake and we all know right I don't need to tell you you know algo players will claim 300% return per annum use my algo I mean you really think Sebi is so dumb no first of all on the face of it and secondly when we ask them so you know what is the basis of this they've done a retrofit of the data and on the basis of that they say 300% return per annum not it's not that's nothing it's yes that飾 's not that's that's I? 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 झाल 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 प्रण प्रण झाल झाल कि झाल झाल कि पर झाल झाल मंठ प्रण जिस प्रण प्रण य। तो डेफिनिट्टी मीरी बने रहने के सला रहेगी इसमें, विद अप्टाइस तर्गेट रूपीज रूपीज एक सुटी, थोड़ा सा इन्वेस्मेंट अराइजन आगी इसमें थोड़ा सा लंबा रखना होगा, और जो रिटान एस्पेटेशन है, जो पिछले साल बर में आये थे, में भी उतने हैं नहीं रहेंगे, बट 15-20% के रिटान हम यहां से देख सकते हैं अगले एक साल में. ठेके, अगले एक साल में 15-20% के रिटान के उमीद करके आप चल सकते हैं, निवेशित रहने की सला हैं. एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, और ब्रेक के बाद कुछ और ऐसे आई-प्यूस की जिनकी चरप्चा तो खोब हुए थी, लेकिन निवेशिकों के नोंने निराश किया, उनकी बात करेंगे, पेटियम, फिन उपेवेमेंट्स, स्टार हिल्थ, एजिस ट्रांजेक्ट, निवेशिकों ने पैसे गवाए हैं, आपके स्टड़्जी अब क्या होनी चाहिए, क्या इसे बने रहना है, और खरीदना है, या निकल जाना बेतर है, या अपने एक्सपर्ट समझेंगे, एक ठोड़े से ब्रेक के बाद, झाल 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 ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है, आप देख रहे हैं, खास शो आई प्यो बाजार खूब हुआ कारुबार, ब्रेक से पहले हमने उन आई प्यो उसकी पड़ताल की, या पर उन नई लिस्टिंग की हमने जांच की, जहां पर खूब पैसे बनी हैं, अब ज़रा उनके बात कर लेते हैं, जहां पर चर्चाएं तो खूब हुई थी, ये लेकिन उन कंपणियों ने निराश की आपने निवेश्कों को, और उनके पैसे घटे बने नहीं, इशो प्राइसे 30%, 40%, 50%, 60% कम हुए, फिनो पैमेंट्स, पेटियम, स्टार हेल्थ, एजेस, ट्रांजेक्ट, एलिन एलेक्ट्रानिक्स, इनके बात करते हैं, 5-6 नामेंसे, हालांकि तीजी वाले शेयरों के लिस्ट लंबी थी, इसके थोड़ी सी छोटी है, तो ज़्यादा चिंता की बात नहीं है, शुरवात दो कंपनियों से करते हैं, फटाफ़ट आशीजी, फिनो पैमेंट्स और पेटियम, दोनों के जो लिस्टिंग हुई थी, वो नॉमबर 2021 में हुई थी, लेकिन फिनो पैमेंट्स की बात करें, तो इशू प्राइस से 45% नीचे हैं, पेटियम की बात करें, इशू प्राइस साथ प्रसन नीचे हैं, इन दोनों शेयरों पर राय दीजिए, अभी भरुसा बना के रखें, किसी के पास अगर IP वाले शेयर अगर हैं तो, या फिर बहुत हुआ, पेशिंस तो खेर बहुत टेस्स कराएं लो, इन दोनों शेयरों ने, देखिए दोनों में बढ़र अलग राय हैं, मेरे ताबिक फिनो पेइमेंट्स तो आप सेल कर सकते हैं, मेरे ताबिक जो लॉस हैं, वो एक बार आप बुक कर लें, क्योंकि कामणी में कुछ ऐसा कुछ तेम नजर नहीं आरी, प्रॉफिट लगतार गिर रहा है, प्रॉफिट मार्जन भी रिडूस हो रहा है, कैश जिनरेशन बहुत लो है, और काफी मेरे बताबिक कुछ पश्टर जिन है कि किस तरह से बिसनस आके चलेगा, तो इसमें तो निकल जाना ही अच्छा है, जहां तक पेइटियम का सवाल है, मेरे ताबिक पेटियम में प्रॉब्लम सरफ एक ही थी, कि जो इशु प्राइस था, वो बहुत अग्रेसिवली प्राइस था, अधरवाइस पेटियम में लगातार इंप्रॉब्मेंट भी हो रही है, रेवन्यू बढ़डा है, इनके जो रिटर्न रिशो से वो भी इंप्रॉब्लम हो रहे हैं, पॉटली नेट प्रॉफिट में भी प्रॉफिट मार्जन इंप्रॉब्लम हो रहे हैं, तो वो काफी अच्छे सखियत हैं, कामने के प्रॉइशन याल टरनराउंड के, और दूसरा जो इनकी विजिबिलिटी है और एक्स्पाइंस है, वो काफी अच्छा है, अब सब TATM के यूज करते हैं, उस चीज़ का काफी अडवांटेजन को मिल सकता है, आप पे चलके जैसे से प्रॉदक्स इसके डाल भी रहे हैं, और आगे डालते रहेंगे अपने पूरी डिस्ट्रिबुशन जो उनके प्रॉसिबिलिव ही है, और जो एक बहुत बड़ा नेटवर्क उनके बड़ बना हुआ है, जहां तक डिजिटल पेइमेंट्स और डिजिटल आपकी चीजें वॉलेट और इस सब चीजों का सवाल है, और इस सब चीजों में आगे चलके हमें पता है, बढ़ना ही बढ़ना है, तो प्रॉदक्स की बाद प्रास टेंट वह होता है, और अलाकि इशू प्राइस बहुत ज़्यादा अग्रेसिव था और बहुत अनफेल ये प्राइस था, अगर आव आप पसे हैं तो टाइम जू लगेगा, तो मेरे ताबिक आप बने रहें, अगरे ताबिक यहां से दिखर के पास्टेट्स इंप्रूव हो रहे हैं, और शेर प्राइस भी मेरे ताबिक काफी अच्छा ही यहां से इंप्रूव होना चाहिए अगले तो जूर बने रहने की सराव होगी, जहां तक पेटियम जू प्राइस का, ऐसे प्राइस आंग अपसे इसप्राइस इंपसे इस दिखाये का ङेँवच साहिए, इन त्यूरों के बारे में बताईए, अआपके क्या राया है? यह डेफिनिट्ली स्टा रुजच अगर बाश तर करें, तो आप का आप काफी समय के बाद्स आप पिछले दो कॉटर से एक प्रॉफिट रिपोड कर रही है कहीने की, और इसे के चलते हुए एक नामी कंपनी है, हेल्थ इंशुरेंस स्पेस में, तो मेरी बने रहने की सला रही है, भी तो प्राइस तरेड़ आप 800-900 रुपीज और प्रेड़ नेक्स वानिया, एली निलिप् कम्पनी को उसका हरजाना भुगतना पढ़ रहे है, और इनका एक एग्रिमेंट है, जो कि मेभी नेक्स ये र कंपलिट होगा, तो उसी कारण ये अपर्फॉर्म कर रहे है, मेरी रायर एगी कि बने रही है, एक अंडर वैलूट स्वाइल है, जब भी ये फिलिप का प्रॉ इंफो है, या रेडियन्ट है, वहना शिप्त हो सकते हैं, जे, ठेके, परफिक्ट, ति तमाम आई प्यूज जहां पर खूम बनाफा हुआ है, या फिर जहां पर आपको नुकसान हुआ है, उसके हमने अच्छे से परख कर ली, समझ दिया एक्सपोर्ट से कि आपको करना क् आपके स्टेट जी क्या होनी चाहिए, उमीद करते हैं कि आपको ये कारकरम पसंद आया होगा, फिलाल आशीर जी, सनी जी आप दोनों का बहुत शुक्रिया आए समय देने के लिए और तमाम आपी उस पर अपनी राय हमसे साचा करने के लिए, फिलाल इस वो में इतना ही, टेके नापने रिटीनों सुदेश के साथ, नमस्कार. झाल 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 एटीनों सुदेश को यशश्वी दो साल पूरे करने के लिए बहुत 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 शुबका मना और शुबच्छाय देता हूँ. मुझे इस पात का बहुत गर्व है कि एटीनों सुदेश दोवश पूरा कर रहा है. स्वदेश करके एक शारुखा की मूली आई थी. उसमें गाना था. मिट्टी की जो खुश्बू तु कैसे भुलाएगा. तु चाहे कहीं जाए तु लोट के आएगा. ये जो देश है तेरा, स्वदेश है तेरा, तुझे है पुकारा. मैं E.T.NOW स्वदेश को जन्म दिन की हार्दिक शुद्का मियाए देता हूँ. और हर निवेशट को आप क्यापिटल मार्केट के जरिये फिनाशल शिक्यूरिटी प्रदान करते रहे वैसी आशाय करता हूँ. स्वदेश है हमारा और निवेशट बनना बहुत जरूरी है. E.T.NOW स्वदेश ने ये जो एक मुहिम जलाई ली है उसमें आपको बहुत सारी सफलता मिले. एह सारी सुबकामना है आपके जन्म दिन की. स्वागत है आपका E.T.NOW स्वदेश पर मैं हूँ आपके साथ पूजात रुपाथी और आप देख रहे हैं हमारा खास शो शेयर कामाल दो साल बेमिसार. E.T.NOW स्वदेश को दो साल हो गए हैं और इन दो सालों में मिड कैप और स्मॉल कैप में कौन से ऐसे शेयर हैं जिसने निवेशकों को माला माल किया है. उन शेयरों में आगे और कितना रिटन देने की शमता है और कौन से ऐसे शेयर हैं जिनके वैलुएशन्स काफी जादा बढ़ चुके हैं अब इन शेरों में क्या करना चाहिए इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे हम और हमारे साथ दो खास महमान जुडेंगे थोड़ी देर में हमारे साथ मौझूद होंगे जियोजीत फिनांशियर के गौरांग शा और प्रॉफिट मार्च सेक्यॉरिटी से कंपनिया और इसमें रेर्वेर स्टॉक्स डिफिन स्टॉक्स जैसे जो बड़े नाम है वो शामिल है पावर शेरों में भी हमने देखा कि काफी अच्छा यहां पर तेजी देखने को मिली थी लेकिन अब इस तेजी के बाद क्या करें इन शेरों में इस पर हम सबजने की को अबड़ूद हैं तो उनको हम शामिल करेंगे कुछ ही देर में हमारे साथ दोनों ही गेस्ट शामिल होंगे तो उन पर हम आगे बात करेंगे लेकिन इस शो में जैसा कि हम आपको बता रहे हैं कि हम मारा जो फोकस रहेगा वो मिट-कैप कंपनियों पर रहेगा और वहां पर एक बड़ी तेजी के बाद अब क्या करें इस पर हम आगे चर्चा करेंगे तो मिट काप कंपनियों में अब यहां से आगे की चाल कैसे रह सकती है कुछी दिर में आपके सामने वो लिस्ट भी लेकर आएंगे यह देखें आपके स्क्रीम पर कुछ कंपनिया इस वक्त हम आपके सामने जोड़ी है तो हमारे साथ कुछी दिर में एक्सपर्ट शामिल होंगे जिनसे की हम समझेंगे क्या किया जाए इंतमा मिड्काप और स्मॉल कैप स्टॉक्स में इसमें बैंक्स के नाम भी शामिल है छोटेर शेर शेर बजी में इंक्लूडे हैं जिसमें कि हमने पिछले दो साल का रिटन आपके स्क्रीम पर हम दिखा रहे हैं एक्सपर्ट से समझने के कोशिश करेंगे कि अब इस तेजी देखने के बाद अब इन स्टॉक्स पर क्या करें और हमारे साथ इस वरत दोनों ही आपके स्क्रीम पर दोनों ही महमान मौझूद है हमारे साथ इस वरत दोनों ही महमान मौझूद है इस में सरकार सेक्टर पर खासकर की फोकस कर रही है जैसे की रेलवेज हो गए डिफेंस पावर शेर्स वहाँ पर हमने देखा की काफी अच्छी तेजी देखने को मिली है हम एके करके उस स्टॉक्स पर चर्चा करेंगे तो क्या व्यू बन रहा है क्या अभी भी मिट कैप और स्मॉल कैप कंपणियों में खरिदारी करने का वक्त है या फिर थोड़ सेलेक्टिव हो जाना चाहिए तो आपके चैनल को दो साल हो गए तो कॉंग्रेशुलेशन्स और आल दे बेस्ट आपको आपके पूरे टीम को रही बात देखें मिट कैप में आपको अभी सेलेक्टिव होना है क्योंकि अपरिल से जो मार्केट में तेजी आई थी उसमें भरपूर तेजी हमने स्मॉल और मिट कैप में देखी थी इनफाइक मिट कैप ने अलाग का आपकी सिग्निफिकटली आउट परफॉर्म किया था आप अगर मिचल फंड भी देखोगे तो स्मॉल कैप के जो मिट कैप फंड्स थे उन्होंने भी बहुत अच्छी आउट परफॉर्म दिखाई थी लेकिन आपको थोड़ा सा कॉशेस रहना है क्योंकि एक बार सिग्निफिकंट आलफा जेनरेशन के बार उसके उपर का जो इंक्रमेंटल अपसाइड होता है वो काफी लिमेटेड होता है तो रिटेल निवेश को थोड़ा सा ध्यान रखके सिलेक्टिवली निवेश करना है ऐसा न हम ब्लुकुल तो अभी भी मोखे हैं काफी सारे मिट कैप और स्मॉल कैप पर शेरो में मोखे दिखाई दे रहे हैं उन पर हमें की करके चर्चा करेंगे लेकिन थोड़ा से रिक्टिव हो जाना चाहिए क्योंकि काफी तेजी हम अल्रेडी दे चुके हैं तो ऐसे में भी कह पर मोखे दिखाई दे रहे हैं कहा अफसर है अच्छे वह हम आगे बात करेंगे तो इसमें सबसे पहले बात करते हैं पावर शेरों की और देखे आपके लिस्ट पर जो तो दो टॉप में शेर आ रहे थे वो पहला था सीजी पावर और अदानी पावर दोरों में शांदा तेजी देखने को मिली है सीजी पावर करीब 380% चल चुका है अदानी पावर में 275% की तेजी देखने को मिली है पावर सेक्टर के लिए हार फिला में काफी बड़े ट्विगर थे पहले तो समर सीजन काफी अच्छा गया क्योंकि पावर के डिमांड में हम देख रहे थे अच्छा के देखने को मिलेगा इसमें सबसे पहले करता हैं सीजी पावर की और कमपनी जिस तरीके से शामता विस्तार कर रही है पावर सिस्टम में हम देखने को मिल रहा है तो काुफी नए मोके मिलने की बथा की जा रही है और उसका सीदर एसिद्धा फायदा सीजी पावर शेर उपर आपसे राय लेना चाहेंगे, कैसा लग रहा है आपको यह पावर सेक्टर और SMA-CG पावर इस पर भी राय दीजे, यह कंपनी कैसी लग दिया आपको? दन्याओर पूजा आपका इशो पर अमलतित करने के लिए और इटनाव सोदेश और इटनाव सोदेश की टीम को देमिसाल दो साल पूर्ण करने पर बहुत सारी शोप गामना है और परमात्मा से प्रात्ना है, कि आप और आपका चैनल इसी प्रकार से निवेशकों का मार्ग करते रहें और हम जैसे निमित्तों को मुखा दे आपके दुबूल्य चैनल पर आकर के उस योगदान का हिस्सा बनने के लिए और सुल्जे हुए निवेशक आप बनाए जिस तरीके से आप इशले दो साल में बनाते रहें, आने आले कही सालों तब इसी तरीके से आप करें, ऐसा प्रमात्मा से प्रात्रा है, तो सीजी पावर पर हमारी पहले खरीदारी की राय थी खुजा, और क्यूंकि हमारे लक्ष आ चुके हैं, तो हमें लग रहा है कि आप पर मुनाफ़ा वसुली करने ही चाहिए, और आप निवेश शेयर बादार में इसलिए करने हैं और आप निरंतर उसके और उमीद रखें, और फिर आखिर में वो तब्दील हो जाते हैं नुक्सान में, तो फिलाल जिस तर पर कामकाच कर रहा है, सीजी पावर का शेयर, वहां पर हमारी राय है, कि आप मुनाफ़ा आ रहा है, तो आप मुनाफ़ा समेटें ठीक है, अगर मुनाफ़े में हैं, सीजी पावर में, तो फिलाल निकलने की राय आपको दी जारी है, गौरांग की तरों से, आगे आप स्ट्रचा कॉर बढ़ाएंगे, लेकिन अभी फिलाल रुखते हैं छुटे से ब्रीक के लिए मैं, आप सि- थे करे लिए कर दो लातार् है, तो फिलाल रुटे से, अरब के ला तो बागे अगे पत्ती चाहिता कि आप सहा थिए झाल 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 पाहि के बार अपका सुआगद आपका सुआगत को अपका सुआगत आगे बढ़ाते हैं लिस्ट काफी लंबी है और इसे में हम बरेक से पहले बात करें थे पावर शेरों से जुड़ी अबिनाश आप से भी व्यू लेंगे पावर स्टॉक्स पर CG पावर अदानी पावर जैसे स्टॉक्स जिसमें हमने देखा कि काफी अच्छी तीजी देखने को मिली है आपको क्या व्यू बन रहा है इन तोनों स्टॉक्स पर मुझे लग रहा है कि CG पावर की बात करें अदानी पावर की बात करें तो डेफिनेटली बहुत अच्छा आउट परफॉमेंस आपको पिछले दो साल में देखने को मिला है नमबर्स अच्छे थे मापेट ने इन कंपनीज को अच्छी वैलुशन दी थी लेकिन इस लेवल पर हम फ्रेश बाइंग सजेस्ट नहीं करेंगे जिनके पास है वो होल्ड करें मुझे लग रहा है कि अदानी पावर का जो सेप्टेमबर कॉर्टर रिजल्ट आएगा वो भी काफी स्ट्रॉंग आने की उमीर है समर सीजन में अच्छी अदानी पावर में हमारा लक्ष करीबन चार सो रूपया है और सीजी पावर की बात करें तो सीजी पावर में भी फ्रेश बाइंग न करें मेरे खाल से जिनके पास है वो होल्ड करें बहुत कम तुमीज में में अच्छी अच्छी लेकिन शौट तर में हो सकता है कि स्टॉक फोड़े कंसॉलिडेट हो क्योंकि अपसार काफी सिग्निफिकंटली अच्छी हो चुका चीक है तो यह है व्यू पावर शेर उपर अब आगे बढ़ेंगे और अब एक और स्टॉक पर बात करते हैं IRFC की यहां पर भी हमने देखा कि देल्वे स्टॉक में भी शांदार तेजी देखने को मिली थी एक एक करके उन पर चर्चा करेंगे लेकिन IRFC की बात करें तो करीब 240% की तेजी यहां पर देखने को मिली शांदार लोन ग्रोथ था और नए वेगन ओर्डर में भी तेजी बनी रहने का ही अनुमान है IRFC इस बज़े से हमने देखा कि काफी अच्छी बड़त यहां पर देखने को मिली है गौरांग, IRFC पर अभी भी मौके हैं क्या, एंट्री लेने के लिए? बुझा, यहां पर जब IPO आया था तब IPO के स्करफ पर हमने लंबी होती के लिए निविश की राय दी थी और 240% अगर आपने IPO में पैसे लगाया हों तो 240% आपको रिटन बिला है और काफी लंबा समय नहीं हुआ है, IPO को आने के लिए और लिस्ट होने के पश्चार यह कंपनी IRFC जैसे के इंजिन रिल्वे फैनान्स कॉर्परेशन नाम है इसका किसी भी नए प्रोजेक्ट को ले करके साहरा देती है इस तरपर तो कि 240% चल चुका है और IPO को जो सब्सक्राइब आपको हमें सब पता है तो IPO पे तो पहले तो अगर आपने पैसे लगाया होंगे तो हम यह धारना करते हैं कि 240% रिटन IPO के भाव से एक अच्छा खासा रिटन होता है तो नया पैसे तो इस तरपे नहीं लगाने चाहिए अगर किसी को मुनाफ़ा समेटना है तो थोड़ा बहुत मुनाफ़ा समेट सकते है तो प्रॉफिट बुक करने की राय आपको दी जारी है IRFC में अब आते हैं बैंकिंग स्टॉर्स में और इस बीच मिटकैप बैंकिंग शेरों में भी शांदार तेजी देखने को मिली बिटकैप स्पेस में कुछ सरकारी बैंकों ने जिस आउट परफॉर्म किया वो था इंडियन बैंक 200% चल चुका ये बैंक और काफी मजबूत क्रेडिल ब्रोथ देखने को मिली है निम्स में भी बढ़उतरी देखने को मिली और आने वाले समय में भी लोन रिकावरी की काफी अच्छी गुंजाईश यहां पर देखने को मिल सकती है इंडियन बैंक के लिए ये कुछ एहम च्रिगर्स हैं जिसके वज़े से स्टॉक भी काफी चला अभिनाज जी क्या सला देंगे आप इंडियन बैंक पर अगर हम प्राइवेट सेक्टर बैंक को कंपेर करें तो बहुत ही स्ट्रॉंग आउस पर्फॉमेंस आपको दिख रहा है और ये मेन कारण यह है कि अभी भी काफी ऐसे बैंक से जो वैलुएशन पर अट्रेक्टिव लग रहे है और मुझे लग रहा है कि क्रेट ग्रोथ अगर 10-15% कंटिन्यू होता है तो कॉर्प्रेट डिमांड रिटेल डिमांड यह बहुत ही टेजी से अफ़ए 24 में आपको देखने को मिलेगी रही बाद इंडियन बैंक के तो देखे पहला तिमाई तो इनका बहुत ही दंदार आ गया था नॉर्मली सेकंड कॉर्टर के बाद क्रेट ग्रोथ ज्यादा पिकब होता है और सेकंड आफ में तो और अच्छे नंबर जाते है तो यहां पर जिनके पास है वो तो होल्ड करें और जिनको खरीदना है उनको बाई और डिकलाइन की स्ट्रेटेजी यूज करके यहां पर थोड़ी पोजिशन्द आड़ करने से ठीक है तो इंडियन बैंक 475 के लिए आप होल करके रख सकते हैं फिलार फ्रेश खरदारी की सला नहीं है लेकिन एक साल के लिए जिनकी पास है वो बने रह सकते हैं इसे स्टॉक में क्या बैंकिंग स्पेस से गौरां आपसी भी सला लेना चाहेंगे क्या कुछ आप स्टॉक है आपको जो पसंद आ रहा है या फिर इंडियन बैंक के साथ जाना चाहेंगे तो इंडियन बैंक हमारा जो लक्षता वह आ चुका है और जाहिर अपुजा लक्ष आने के बाद गुन्याजी तर्क के आदार पर हमारी कोशिश यह रहती है कि हम मुनाफ़ा वसूली की राए तो इंडियन बैंक पर फिलाल तो बेचने की या फिर मुनाफ़ा वसूली की जाय है इसके अलावा दूसरी थिमाई की नतीजे बहुत आ जाएंगे है परिक्याल से 10 अक्तुबर से इस स्वित्तिवर्ष के दूसरी थिमाई की नतीजे आएंगे उसके बाद थोड़ा आत्मचिंदन करेंगे हम कि इंडियन बैंक पर हमारे क्या राय है लेकिन सरगारी अगर आपको निवेश लायग अगर कोई नाम दूना है तो फिलाज जो कवरेज है वो स्टेट बैंक अफ इंडिया और बैंक पर है क्यानारा बैंक पर भी कवरेज है लेकिन वो अंडर रेव्यू है इसलिए उस पर विशे शुप में टिपने नहीं करेंगे लेकिन बैंक बरोडा स्टेट बैंक अप इंडिया यह दूनों ही नाम अच्छे लगता है तो मिट कैप बैंकिंग स्टॉक्स पर भी आपको राय दे दी गई है और चाहें तो लाज कैप बैंकिंग में भी SBA बैंक अब बैंक अब इस अब आफसर दिखाई दे रहे हैं अब आते हैं इसी कंपनियों को फाइदा हुआ और आगे भी जिस तरीके से अब क्रिकेट वाइड कप शुरू होने वाला उसके पहले भी हमने देखा कि काफी शांदार उक्यूपेंसी लेविल की अंक्रे निकल कर आये हैं और आगे फेस्टिल सीजन है मैरिज सीजन है शादी का भी यहां पर इंडियन होटेल्स को मिलता हुआ दिखाई देगा इस पज़े से स्टॉक काफी समय से निवेशिकों के रडार पर भी है अविनाश जी आपका क्या व्यू बन रहा है इंडियन होटेल्स पर आपको एक बात समझने चाहिए कि इंडिया का सबसे बड़ा होटेल च प्लस जो ऑक्तोबर टो डिसेंबर का पीरिड होता है वो नॉमली एक बड़ा बंपर सीजन होता है टूरिजम कंपनीज के लिए तो मेरी ख्याल से परेंट लेवल पे अगर थोड़ा सा हाई रिस्क इंवेस्टर है तो 408-409 का रेट चल रहे तो यहां पे थोड़ा निवे और यह डिफिनेटल बिजनस लग रहे है बहुत समय के बाद सप्लाइ जो इंडस्टरी में है वो काफी कम है और डिमांड काफी बड़ रहे है तो मुझे लग रहे कि यहां से अच्छा कासा अपसाइड मिल सकता है तो 400 और 408 के करी बगर कोई चाहे तो थोड़ा सा कॉंट 460 के लेवर्स यहां पर अगले एक साल में देखने को मिल सकते हैं इंडियन होटेल्स के लिए फिलहाल अभी 406 के असपास स्टॉक कारोबार कर रहा है हाल फिलहाल में वैसे मुनाफ़ा वसूली भी काफी देखी इस स्टॉक में पिछले एक महीने में देखेंगे तो डाउ कुछ शंड चाहूंगा यह पूरे शेतर पर बात करने होस्पिटैलिटी या फिर होटल एटस्वी के लिए पहले कि नतीज़े के बाद कमुमन सभी जो बड़ी होटल्स है ब्रांडेड होटल्स उन्होंने मैनेजमेंट के टिपनिया के तनी आने वाले टीम स्वालों में ब ख्याल से जो रूम के रेट्स है वहाँ पर व्रिद्धियम ने देखिए अब तक करीबन 15% के आसपास है उसके कुछ जादा आने वाले समय में यह जो 15% की व्रिद्धी है रूम रेट्स में यह शायद आपको 20-25% तक जाती वे दिखाए देगी बहुत बड़ा sports event आने वा है rooms की वो भी काफी ऊपर के सतर पर होगी अगर room occupancy ऊपर के तरफ होती है पूला तो स्वाबाविक है आमदनी भी उतनी बेटर होगी तो इंडियन होटेल्स पर हमारी खरीदारी की राय है लक्ष बहुत करीब है करीबन 430-431 के आसपास हमारा लक्ष है लेकिन यह जो पू लक्ष के लिए आप यहां पर खरीदारी कर सकते हैं अगले एक साल के लिए इस यह असपास का टाफगेट अविनाज भी देख रहे तो दोनों को ही यह स्टॉक अच्छा लग रहा है आप यहां पर रनीती बना सकते हैं आगे बढ़ते हैं अब बात करते हैं शिपिंग कंपनियों में भी काफी शांदार तीजी देखने को मिली और इसमें शिपिंग और डिफेंस कंपनियों में अगर देखे तौर इससे जुड़ी ए कंपनी है मजगाउन डॉक साथ सो असी परसंट पिछले दो साल में चल चुका है तो किसी ने दो साल पहले यहां पर एंट् के मुताबिक यह भी माला जा रहा है कि 12-15 परसंट की रेवेन्यू ग्रोथ होने की संभावना है तो बहतरी इंतेजी देखने को में लेकिन क्या अभी भी इसमें मौके हैं अविराज जी आपसे समझना चाहेंगे मुझे लग रहा है कि मजगाव डॉक में अभी जो प्राइस रेज चल रहा है वहां पे थोड़ा बहुत स्टॉप कंसॉलेडेट करेगा क्योंकि 800 प्रसंट अल्रडी स्टॉप चला है पर अगले देड़ दो साल की बात करू तो देखे ऑल्रडी साढ़े चार पांच जार मुझे लग रहा है कि अगले दो-तीन साल ये कंपनीज को आर्डर मिलती रहेगी और गवर्मेंट का जो मेक इन इंडिया पॉलिसी है इससे इनको काफी फाइदा होगा तो मुझे लग रहा है कि अगर माजगाव डॉक में किसी को पोजिशन क्ले करनी है तो मेरी ख्याल से क अभी भी कोई मार्केट में करेक्शन आता है तो खरीदने का मौका समधना चाहिए बढ़ हां देड़ साल का नजरिया रखे हमको लग रहा है कि करिबन 23-2400 का एक मीडियम तर्म टागेट पॉसिबल लग रहा है तो यहां पे डेफिनेटली टाइम फ्रेम थोड़ा लंबा लंबा रखना जरू है क्योंकि शॉट टम में ऐसा कोई बड़ा ट्रिगर नहीं है जिससे स्टॉप में कोई भरफूर पेजी शॉट टम में तो मीडियम तो लॉंग तर्म के लिए इसमें करीबने का मौका मिलेगा खोड़ा सा पराइस अगर गिरता है तो यहां पे निवे तो है सूजलान एनरजी यह ट्रेडर फेवरेट तो है ही और इसके अलावा हम देख रहे है कि किसी ने अगर लॉंग टर्म सेर कलंबे समय से इसमें होलिंग बनाई रखी होगी तो उन्हें भी काफी फायदा हुआ होगा लॉंग टर्म निवेश्य भी इस तेजी में काफी अच्छा मुनाफ़ा कामा के जाएंगे सूजलान में अगर हम देखे तो 28 टुपर के असपास अब यह स्टॉक आ चुका है और 320 परसंट की तेजी पिछले दो सार में यह स्टॉक दिखा चुका है रिवाइवल हमने देखा सूजलान के इस कंपनी में कर्ज में कमी आई पुजा यह स्टॉक हमारे कवरेज में कभी था नहीं इसलिए विशेशूप में मैं टिप्टी नहीं करूँगा और अगर आप इसका इतियास देख ले तो मैं केवल इतना कह सकता हूँ के अपनी सोच समझ और सबसे जादा बुद्धी मता का प्रयोग करें अगर आप इतियास देखेंगे तो मेरे खायल से चोटे या उच समय में जरूर किसी को मुनाफ़ा मिला होगा अगर उन्होंने सिंगर लिजिट में ये स्टॉक एक समय पर रहा था और उसके बाद हमने ये उत्वर के तरफ के दाइरे देखे हैं जो फिलाल चल रहे हैं लेकिन आप उससे पहले का इतास निकाल के देखे तो तीन-चार साल पहले अगर किसी ने निवेश किया होगा वो आज के तारिक में भी नुपसान में है इसलिए मैंने कहा कि आपके दर्शुकों को और नि देते हैं होल करके रखिए अगर आप मुनाफि में हैं तो 33 रुपए के टार्गेट यहां पर दिखाई दे रहे हैं सूज लॉन में यह अविनाज जी की रहा है गौरांग की कवरेज इस स्टॉक पर नहीं है चलिए फिलाल इतने ही स्टॉक पर हम चर्चा कर पाएंगे खास दिन हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस खाशो का हिसा बनने के लिए चलिए फिलाल इस स्टॉक में इतना ही मुझे दीजी अजासत नमस्कार झाल इस स्टॉक पर नहीं है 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 अजासत नमस्कार तमस्कार स्वागत है आप सभी का कॉपिट कनेक्शन में मैं हूँ आपके साथ कविता थबलियार कॉपिट कनेक्शन की हमारी एक बेहत खास पेशकर्ष जहां पर एजिनलाव स्वादेश के दो साल पूरे होने पर तीसरी साल की और छलांग मारने की खुशी में हम एक बेहत खास पेशकर्ष लेकर आए हैं कैसा शो जहां पर मिलवाएंगे आपको दमदार कंपनियों के मैनेजमेंट से और उनकी आगे की वित्य योजना है और किस तरहा से वो अपनी विस्तार योजना को निवेशुकों के साथ, दर्शुकों के साथ साजह करना चाहते हैं इस खास मौके पर उनसे रूबरू करेंगे और दूस्टे सालियरा के मौके पर तीन कंपनिया हैं और तीन कंपनियों के टॉप मैनेजमेंट से आपका रापता करवाएंगे बात हो रही है की नवरतन कंपनियों में शामिल है रेलवे इन्फरा के विकास को अगर देखा जाए तो उसके मकसद से बनी आरवी अनल की विस्तार योजनाव और रेलवे के अपक्स में हुए इजाफे से कितने नए मौके बने हैं इन मुद्दों पर हम चापचा करते हैं आरवी अनल फिनांस के डारेक्टर राजेश प्रसाद जी मेरे साँ जुड़ गए है राजेश जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका और इटिनास वदेश की दो साल की सालगेवा पर आपने शुरकत की इस खास मौके पर बहुत-बहुत धन्यवाद जिस तरह से ओर्डर बिडिंग हो रही है उस पर मैं बात करना चाहती हूँ क्योंकि आरवी अनल जो है प्लेयर के तौर पर सबसे लोईस्ट बिडर के तौर पर उभरता हुआ दिखाए दे रहा है खासता है जो ही मार्शिट परदेश की डील्स हैं उनकी अगर मैं बात करूं तो क्या कॉंपिटिशन थोड़ा इंकेंस हो रहा है क्या थोड़ा भारी पड़ रहा है चालेंजस काफी जादा आपको मिल रहे हैं मार्जिन्स की बात करें क्या कठिनाया सामने आ रही है जिसकी वज़े से यहाँ पर बिडिंग रेट्स इतने लो हो रहे है कविता जी सबसे पहले सरफ पर्थम नमस्कार एटीन ओव साओदेश की जो आपने भी बताया दूसरे वर्स गांठ की धेर सारी बधाईया आप लोग उन्हें आज टैग लाइन दिया था दो साल बे मिशाल यह काथ अच्छा लगा जब यह दो साल पहले इसका इनागरेशन हो रहा था जब यह कंपनी पर रही थी आपकी चैनल फॉर्म कर रही थी तो उस समय के ओनरेबल फाइनांस मिनिस्टर ने साहिद किया था उन्होंने टैग लाइन दिया था बदलो बढ़ो देश के साथ और इट वस सिमिलर तो दाट काइंड आफ दी ओनरेबल पी एम्स रिफॉर्म पॉफॉर्म और ट्रांस फॉर्म जो हम अरवे रेल को फॉल्व कर राय हैं तो मेडम आपने एक साथ बहुत सारे कुश्चन्स कर दिये एक तो आपने कैपेक्स की बात करी उसके भाद फिर आपने कुछ हिमाशल पर्देश के ओर्डर की बात करी उसके बाद फिर आपने कुछ further bidding and margins के बारे में बात की तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं orders के बारे में अभी हिमाचल परदेश में हमें दो orders मिले एक order north का था, north june का था जो करीब 440 करोड का था एक south june का था, जो करीब 1100 करोड का था यह जो project है, यह basically इसको RDSS बोलते हैं RDSS means revamped, basically reform based on the results linked distribution sector scheme यह basically हिमाचल परदेश स्टेट electricity board का project है जिसमें majority of the funding जो है, government sector का है, government of India का है जिसमें feeder lines का segregation होना है then sub stations के upgradations होने है more than 10,000 km की cabling होनी है upgradation of the distribution system होना है यह project का जो background है, यह काफे interesting है थोड़ा सा मैं कुछ बक्त लोंगा आपका यह आदर्णी प्रधान मंतरी के मागदर्सन में यह RDSS approved हुआ था, यह जो program है, scheme है वो approved हुआ था to help this comps basically to improve efficiency and then financial sustainability and this scheme has gotten outlay of 3 lakhs crores over a period of 5 years starting from 2021-2022 to 25-26 discount क्या basically distribution companies है that typically purchase power and from the generators and sell it to the customers so एक यह government of India का एक बहुत जबरदस्ट scheme है और उसके तहत यह R.V.N.L. को यह दो बड़े orders जो करीप 15-100 करोड के हैं जिसका timeline दो साल का है और यह काफी challenging और एक new arena है जहां पर यह हम काम करेंगे तो यह तो बात भी नए order की अब यह total order की अगर आप बात करते हैं तो हमारे जो अभी जो company ने जो participates किये हैं 185 bits में आपको याद होगा कि पहला जो दो orders मिले थे हमें वो इन दौर मेटरो में मिले थे और यह हमने 185 bits में participate किये हैं की value होगी आज के date में more than 1 lakh crores और हमें जो order मिला है roughly मैं rough numbers कहीं बात कर रहा हूँ 30,000 crores plus का 37 bits है जो कि अपने आप में एक काफी अनूठा है और काफी challenging रहा यह हमारा जो time रहा last 2 साल का लेकिन इसमें हमें कुछ challenges हम लोगों ने accept कि और हमें results भी मिले जैसे example के लिए के तौर पे जो पहला दो project था वो इंदौर मेट्रो का था और वो September के last week में वहां के आदर्णिय मुख्यमंत्री ने यह trial run 6.6 km का किया था more than 6 km का किया था और उसमें सारा ही structures हम लोगों ने बनाया था और वो देर साल में हम लोगोंने सारे structures बनाया and that became the fastest metro in the country तो यह चीजें हमें यह indicate करती हैं कि हमारी जो technical capabilities है उसके तो हम आगे बढ़ रहे हैं अच्छे आपने CAPEX का बात किया तो अब हमारे आदर्णिय रेल मंत्री का अभी कुछ दिनों पहले ही एक newspaper पे उनका interview आया था कि 59% of the capital expenditure 1.4 lakh करोडS FY23-24 में first six months में हमने achieve कर लिये हैं क्योंकि हम लोगोंने बहुत सारे structural and procedural reforms किये हैं हमने Q1 के numbers आपके साथ पहले share किये थे कि हमारा जो top line है वो 17% grow किया था bottom line जो था वो कड़िब 18% grow किया था ये all time high था Q1 के number के हिसाब से तो country में हमारे railway sectors में capex भी increase कर रहा है RVNL का भी growth जो है वो continuously positive रहा है जिन projects के लिए इंतजार कर रहे हैं बाकी देशों से किर्गस्तान का में जिक्र करना चाहोंगी उसकी progress को लेकर कोई update आप देना चाहेंगे माडम उसमें ऐसा है कि हम लोगों ने DPRs वगरा बना लिये हैं financial institutions के साथ tie up हो गया है DPR वो जो government of करजिस्तान है उसको review कर रही है और जैसे ही कोई update आएगा we are a listed company हम immediately आपको inform करेंगे और ये public domain में ये चीज़ information आ जाएगी बट हम ये समझते हैं कि चुकि जो project life cycle के बहुत सारे steps involved होते हैं जिसमें पहले आपको feasibility studies करना होता है DPR बनाना होता है financial institutions financing उगरा decide करने होते हैं तो ये सब सब जो preliminary works हैं ये सब करिब करिब हो चुके हैं दो projects में अभी वो review stage पे है और जैसे ही कोई positive news आएगा जो कि हम आसा करते हैं जल्दी आएगा आपको inform करेंगे बलकुल भारत की तरकी की कहानी की बात हो रही है नया अध्याय जो नया भारत लिख रहा है राजिश्ची उसकी बात हो रही है अब इस नया अध्याय में ये बताए कि सरकार और जंदा जनार्दन RVNL को इतना पसंद क्यों करते है क्या है नुस्खा ये मैं तो इसमें ये बुनूँ है कि ये तो आपको हमें बताना चाहिए तो क्योंकि आपने ये प्रस्द हम से किया तो मुझे मेरा बताना मेरा करतब भी होता है तो आप ये समझे कि ये कंपनी जब फॉर्म भी थी तो ये 2085 करोज का इसका पेड़ अप सेयर कैपिटल था और ऑफ्राइज सेयर कैपिटल जो था वो 3000 करोज का था ये 2085 करोज का जो इन्फ्यूजन हुआ था डिफरेंट येर्स में हुआ था तो आज के डेट में अगर आप उसको इसकेलेट करेंगे तो ये करीब 5000 करोज का गवर्मेंट आफ इंडिया का इसमें आपने इन्फ्यूज किया इस कंपनी में और जो डिफिडेंट जो गवर्मेंट को हमने रिटर्न किया और जो कंपनी जो अभी आज के डेट में 72.84% है तो 27.16% जो हमने IPO और ओफस बन और ओफस टू के साथ सेयर किया तो उससे गवर्मेंट को जो पैसा मिला वो दोनों को जोड़ेंगे तो 5000 करोड मिला और जो आपने 2085 करोड से उसको इसकेलेट करेंगे तो 5000 करोड हुआ तो ये आपने जितने पैसे लगाए गवर्मेंट ने गवर्मेंट को पैसे मिल गए और आज के डेट में भी 72.84% का होल्डिंग है और मार्केट कैपिटलाइशन 35,000 करोड का आज के सेयर वैल्यू के हिस आप से आप देखेंगे तो 35-36,000 का करोड का इसका मार्केट कैपिटलाइशन है मिन्स गवर्मेंट आफ इंडिया ने जितने पैसे लगाए वो पैसे मिल गए और एज ऑन डेट 27,000 करोड 72.84% और 35,000 करोड 26,000 करोड प्लस अभी है और दोहां तक पॉप्लिक का बात है तो अगर आप सेर प्राइस का एप्रिशेशन देखेंगे तो लास्ट बन मन्त में 22%, लास्ट 6 मन्त में 125%, लास्ट 12 मन्त में 370% और 23rd मार्च 2020 का इसका सेर प्राइस 10 रूपीज हो गया था उसके रिस्पेक्ट में 1600 परसेंट यह इसकलेट किया है बलकु यह आख ने तो जंता सब ब्रेक लेते हैं, वक्त हो गया है ब्रेक लेने का और ब्रेक के बाद और भी मैनेजमेंट में है जो हमारे साथ जुड़े हुए है, बात होगी रानंदानी ख्रूप की छोटे से ब्रेक के बाद क्या है, बात हुए है झाल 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 ऐस विश्व में जो लोग NRIs हैं वो भी अहां देश पे खरीबते हैं तो overall देखा जाए तो 2023 तो बहुत ही अच्छा साल रहा है और अच्छा और भी ऐसे लग रहा है कि आगे भी रहेगा सो positive news हैं और जितने भी reports हैं international property consultants के उनके report भी दिखा रहे हैं कि हमारे जो sales हैं पूरे विश्प देश में और बहुत ही बड़ा हुआ है और भाव भी बड़े हैं यहाँ पर अगर हम land acquisitions की बात करें तो यहाँ हम तीवरता बढ़ती वी दिखाए दे रहे हैं खास्तोर से large developers जो बड़े developers हैं उनकी तरफ से interest दिल्चसपी बढ़ती वी दिखाए दे रही है MMR region की अगर हम बात करें री development के जरीए जो है यह हो रहा है लेकिन competition जो इस शेत्र में दिखाए दे रहा है उसको लेकर आपका outlook और inventory levels को लेकर आप क्या कहेंगे पहली बात यह समझता है कि जो मुंबई रीजिन देखा जाये तो मैं ऐसे डाकला दे रहा हूं मुंबई रीजिन का तो 2018-19 COVID के पहले हम देख रहे थे कि लगपत 35 महने की inventory रहती थी अनसोल्ड आज की तारीक में जुलाई 2023 में सिर्फ तेरा महने की अनसोल्ड inventory है तो यह देखा जाये तो हम कहेंगे कि जितने भी आज अनसोल्ड inventory है उससे यह पता हो रहा है कि market की demand जादा है और अनसोल्ड inventory कम इसलिए builders, developers, companies, corporates और नहीं नहीं projects launch कर रहे हैं तो यह absolutely clear है कि market तेजी बन रही है लोग खरीते हैं और इसलिए नहीं launches आ रहे हैं मुझे नहीं लगता है कि कोई भाव गिरने का कोई दर है उलट से मैं समझता हूं कि भाव बनने वाले हैं अगले दो चार्ट छे मेनी के अदर थोड़ा सा festive season की भी बात कर लेते हैं रेंजन जी और ऐसे में जो आपने launches प्लान किये है festive season त्योहारी मौसम को ध्यान में रखते हुए उसके बारे में कुछ जानकारी दें micro markets की अगर हम बात करें तो वहां पर भी क्या आपकी दिल्चस्पी है उनको आपने target पर रखा है सो मुंबई मेट्रोपल्ड रीजन तेज में है हाइडराबाद अच्छा चल रहा है बैंगलोर में अच्छा चल रहा है NCR में काफी तेजी बन रही है तो overall दिखा जाएं तो मेट्रो टाउंस में जहां पहले sales होते थे आज वापस प्यापार फिर शुवाद हो गई है और तेजी से चल रहा है development जादा है infrastructure बहुत अच्छा बन रहा है जहां शेहरों में infrastructure है और sales भी बढ़ा हो रही है मुंबई रीजिन का जो मैं दाखला दिया आपको वहां infrastructure के बारे में आप देखेंगे तो बहुत ही बड़ा हो रहा है जैसे हम metro train है हम 300 km metro train add कर रहे हैं दो साल के अंदर तो इसलिए आप देखेंगे दो साल के अंदर काफी infrastructure मुंबई रीजिन का बढ़ रहा है क्रॉसाबर ब्रीज बन रहा है MTNL December 2023 के में पुरा हो जाएगा तो connectivity जो South Mumbai है वहां से लेके नभी Mumbai पन्वेल में connectivity भूत ही आसान, easy कम समय में हम पहुच पाएंगे अच्छा आपने कीमतों का जिकर किया है तो कीमतें जो है क्या across इंडिया पूरे भारत में एक जैसी है किस करा से pricing trends जो है वो भरते वो दिखाए दे रहे हैं और कीमतें अगर बढ़ेंगी तो वो कितनी बढ़ सकती हैं कितना आप absorb करेंगे और कितना pass on करेंगे अगले साल लगबग 5-6% इंक्रीज हो गया था इस साल भी लगबग 6-7% बढ़ गये हैं और मैं उम्मीद रख रहा हूं कि लगबग इतना ही आगे बढ़ना है क्योंकि वैसे भी inflation है जो building materials गिना जाए जमीनों के भाव जो है वो भी तेज है तो अगले साल में 7-10% तो तेजी आ सकती है जुड़ गए है इस खास पेशकरश में और धन्यवाद आपका हमारी इस सालगेरा में आपने भी शरकत की ग्रोथ की बात कर लेते हैं सबसे पहले क्योंकि भारत की ग्रोथ स्टोरी आप कैसे देख रहे हैं और ग्लोबल मार्केश में अगर हम समझना चाहें या अगर विदेशी बाजारों के तर्स पर समझना चाहें तो भारत की सफलता को आप कैसे आखते हैं आप कैसे पहले विदेशी में अगर्ण चाहें जो अगर्ण चाहें तर्स पार्ण चाहा तर्स जाहां तक हमारा यह व्री व्रव रह चुका है और फ्लोब कास्ट भी देखते हैं तो हम थेजी से बढ़ रहे हैं पाइपरले ने अकनिक के तरफ तो आई थिंक आड़ वन न जहां तर ग्रोथ है ग्लोबल एकानिवी पहे और चाइना इस अलसो काइंड आप देखी रहे हो प्रेस में, अमेरिका में थोड़ा बहुत इकनामिक स्लोडाउन हो रहा है, रिसेशन के बारे में बहुत सारे बादचीत हो रहे हैं, मगर अब तक हुआ नहीं है, लेकिन साथ ही कुछ लोडाउन की यहां पर बात कर लेते हैं, क्योंकि यह मेरे ख्याल से एक चुदा का विशय है, पूरे सेक्टर में इस लोडाउन किसी से भी छुपा नहीं है, लेकिन अब सवाल यहां पर यह उठता है, कि किस तरह से इस लोडाउन की कहानि की में बदलाव होता हूँ, आप देख रहे हैं, जो बदलाव है, क्या वो बदलाव और दिककत की और बढ़ता हूआ जा रहा है, क्या कठनाई के बादल और घहराते वे दिखाई दे रहे हैं, या चढते वे दिखाई दे रहे हैं। इस क्वेस्टिन का थ्वड़ा डिफरेंट आंसर रहेगा हमारा रिलेशन शिप को लेके कस्तमर के साथ we are quite well entrenched into our customer करीबन पचास परसेंट of our business comes from customers जो हमारा हमारा पान साल के ऊपर रहे है तो तो बाद बाद शोस that we have a long history with our customers and एक बार हम customer के साथ एक relation बन जाता है तो we build solid relationships on that उसी के कारण हमारा strategy land and expand गोलते है एक बार customer के अंदर घुज जाते है तो then we become part of the customer we make the customer successful and the growth continues from there साथ ही एक acquisition को लेकर सवाहल मुझे आपसे पूचना है क्या लगता है आपको इसकी खबरे क्या हमें जल्दी मिलेंगी कुछ headline हम बना पाएंगे किस तरह का acquisition होगा size कितने scale का होगा और साथ ही अगर आप हमें जगा बता सके तो location के लिए हास से हमारा acquisition plan size देखेंगे तो 10 million to 50 million वही रिंच हम बता रहे हैं बता चुके हैं कि हम वही size companies देखेंगे और geography को लेके it will be US, Europe, India, Middle East और you know Asia Pacific तो जड़ा तर पूरा wherever we today are that will be the geography sub-focus but we'll be focusing only on 100% digital companies जो profitable रहे चुके है तो ऐसे ही company हम हम देखेंगे acquisition के लिए हमारा pipeline बोड़ा solid है we are pursuing दो-ती नाम company हम पर्सु कर रहे हैं and आशाया कि हम एक या दो उसमें जरूर close करें जल्दी close करें we'll be happy to share that news with all of you बल्कुल इंतजार रहेगा इस ऐलान का और इसी के साथ आप तीनों को बहुत बहुत शुब कामना है जो आपने रन्नीतिया हमारे साथ साजा की है आने वाली तिमाईयों में उमीद करते हैं कि इससे जुड़ी तमाव खबरे हमें भी मिलती रहें तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का जुड़े हमारी इस खास पेशकर्ष में खास दिल शुक्रिया आपका और इसी के साथ साथ इस पेशकर्ष को हम यहीं समाप्त करते हैं लेकिन जाते जाते तमाम दर्शुकों के प्यार स्ने और भरोसे का मैं धन्यवाद और शुक्रियादा करती हूँ इटिना स्वदेश की पूरी टीम के जरिये आपने इतना भरोसा दिखाया दो साल लगातार इस प्यार को आने दे हमारे लिए नमस्कार क्यु consensus का उने झालिए झाल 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 आश झाल झाल ये न्या भारत है ये निया भारत जो तरख्या की नई कहानी लिख रहा है भारत में अपार संभावनाय हैं हर किसी के पास समान अफसर हैं किसी कारोबार को शुरू करने या उसे बढ़ाने का इसे बहतर समय कभी नहीं रहा है फानेशल जागरुपता पर आज स्वदेश बोल रहा है पूरा देश सुन रहा है बड़े शेहरों में चोटे निविस्कों की बात हो या चोटे शेहरों में बड़े निविस्कों की बात हो सब के साथ स्वदेश है इसलिए एक दो ती आए लगा ताथी स्वेवर स्वदेश के साथ समृद्धी की नई उड़ाने से क्योंकि ये देश एक सम्रिद वर्ष की ओर बढ़ रहा है देश के सबसे डामिने बिजनेस नीज्स चैनल उपिनाव स्वदेश में हमारे साथ जुड़े ये नए भारत का समय है ये भारत का समय है ये भारत का समय है नमस्कार आपका बहुत-बहुत स्वागत है इस चॉक्स फटाफट में मैं मुशुष्टी शर्मा और मेरे साथ है मेरे सहयोगी प्रशान्त और सबसे पहले हमारे सभी दर्शकों का बहुत-बहुत शुक्रिया इटीना सदेश को दो साल पूरे हुए है और इस दो साल में आपने धेर सारा प्यार और समय हमें हमारी पूरी टीम को दिया है उसके लिए आपको बहुत-बहुत शुक्रिया प्रशान जी पता है मैं अपनी आंगरिंग की शुरवात इटीना सदेश के साथ की थी तो ये दो साल की जो जर्णी है बहुत फिनॉमेनल रही है आपको शार एक साजर बिल्कुल इटीना सदेश के दो साल और मेरे भी हाली में एक साल पूरे हुए है और मैं यहीं कहूंगा जैसे डाइवर्सिफाइब पोर्टफोलियो होता है वैसे ही मैंने भी एटीना सदेश के साथ बाजार से लेके नॉन मारकेट, परसनल फिनांस, टैक्स के शोज और तमान चीज़ें की और सबसे अची चीज़ की दर्शकों से भी जुड़ने का असर मिला और यहां तो मैं मेरा जो एक कहते हैं जुनून सिनमा है उसे भी मैं फुलफिल करता हूँ तो बहुत जारी चीज़ें करने को मिलती है स्टार्ट अप्स के शोज हम करते है और अब सबसे अची चीज़ यह है सिश्टी की जिस तरह से दर्शकों ने हर चीज़ को एक अच्छा रिसेप्शन दिया है नए पन को सुईका रहा है और वो नया पन हम आगे भी उनके लिए लेकर आएंगे जी बिलकुल पूरे कोशिश है हमारी के आगे भी आपका ऐसे ही प्यार उसने बनाई रखे धे सारे कॉंटेंट्स और इंट्रिस्टिंग कॉंटेंट आपके लिए लेकर आएंगे पर चली अब शो में आगे बढ़ते हैं अगर फड़के शो में रोज की तरह हम उन तमाम सेक्टर्स और स्टॉक्स के बारे में चर्चा करेंगे हमारे एक्सपर्स के साथ जहां पर आक्शन देखने को मिल रहा है और साथ ही क्या होनी चाहिए आपकी रणी थी वो भी बताएंगे पर सबसे पहले मार्केट्स के अगर हाल जाने तो निशले स्टरों से बहुत सब्स्टैंशल रिकवरी नहीं देखने को मिली है हाला के आज बैंक निफ्टी की वीकली एक्सपाइरी है निफ्टी की एक्सपाइरी कल होने वाली है और उसके ठीक पहले हम देख रहे हैं कि एहल स्टरों को बाजार ने तोड़ा है बैंक निफ्टी 44,000 के नीचे ट्रेट कर रहा है कोई भी रिकवरी के संकेत नहीं है वहीं निफ्टी बैंक ने भी 19,000 निफ्टी 50 ने माफ कीजेगा 19,400 का अपना स्टर तोड़ावा है यहां वहां पे करीब 180 अंकों की कमजोरी है कुछ चुनिंदा स्टोक्स ही है निफ्टी 50 में जो के अभी हरे निशार में है जैसे कैदानी एंटरप्राइज नेसले आईशर में आज एक रिकवरी है और HDFC बैंक यहां पे जो अपरेशनल नंबर्स आये हैं दूसरी तिमाही के उसके चलते थोड़ा सा सपोर्ट जरूर दिया है पर Axis Bank, NTPC, SBI, Indicent Bank यह कुछ स्टोक्स है जहां पे बिकवाली हम हावी होते वे देख रहे हैं और ब्रॉडर मार्केश की पिच्चर भी आप अग भी देखेंगे तो जो गिरने वाले शेयर हैं उनकी संख्या सुबा से ही बढ़ती वी नज़र आई है और NSE में केवल 450 काउंटर्स हैं जो कि अभी हरे निशान में ट्रेट कर रहे हैं पर आगे बढ़ेंगे और पावर शेयरों में हाल के दिनों में काफी जोश देखने को मिला है जहां पर सरकार के reforms और बिजली की जोड़ा दिमान से पावर शेयरों में action देख पा रहे हैं पर सरकार की आगे की कौन सी reforms करने की त्यारी है क्या कुछ उनके agenda में है, renewable energy को लेकर क्या कुछ plans है आए इन तमाम मुद्दों पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे है उर्जा मंत्री आरके सिंग जी आरके सिंग जी आपको बहुत-बहुत स्वागत है इटीना स्वदेश में और शुक्रिया अपना समय देने के लिए सबसे पहले पिछले नौ साल में पावर सेक्टर में कई बड़े रीफॉर्म्स हुए है आपके हिसाब से वो पांच बड़े रीफॉर्म्स जो की क्रामतिगारी सावित हुए है वो कौन से रहे हैं बिना उर्जा के बिना एलेक्षिटी के तो कोई विकास संभव है नहीं बिना एलेक्षिटी के कोई फैक्री नहीं चलेगी बिना एलेक्षिटी के लिफ्ट नहीं चलेगे आपका जो डिफेंस मेकैनिजम है कुछ नहीं चलेगा हर एक चीज के लिए बिजली चाहिए बिना बिजली का विकास संभब नहीं पिछले नौव वर्षों में हम लोगों ने बिजली में आमूल परिवर्तन ला दिया है हम लोगों पहले एक पावर डेफिसिट कंट्री थे 2013 में जो power deficit थी वो करीब करीब सारे 4-5 प्रतिशत थी 2012 में power deficit था करीब करीब 9 सारे 9 प्रतिशत इतना था deficit आज power deficit है 0.01% हम लोगों ने देश को power surplus बना दिया पिछले 9 वर्षों में हम लोगों ने करीब करीब 1,90,000 मेगवाट उत्पादन शम्ता जोरी है अब आज हम exporter है बनादेश को export करते हैं नेपाल को export करते हैं बिजली मैनमार को export करते हैं हमारा demand खुद का जो demand है यह बरहा है सोचिए 2014 में हमारा जो peak demand होता था वो देर 100 से 160 गीगवाट होता था 1,60,000 मेगवाट के आसपास करीब होता था आज 2,41,000 मेगवाट तक है और पहले यह shortfall होता था चार परसेंट परसेंट आज shortfall है 0.1 परसेंट अज 0.1 परसेंट ही टेकनिकल कारण से एक तो हमने surplus कर दिया दूसरा हमने क्या किया से कैपास्टी आड़ करने से नहीं होता है उसको देश के भूहिन कोने तक भेजना होता है तो कुल transmission line हमने बिचाया है पिछले 9 वर्सों में करीब करीब एक लाख 87 हजार circuit किलोगीटर हमने यह transmission line बठाया है पूरे देश में पूरे देश को हमने एक grid में परनित कर दिया है ज बहुत सारे reform हो रहे हैं लेकिन जड़ा renewable energy पर focus करेंगे और जाना चाहेंगे कि इस segment में हम advance चल रहे हैं इसको लेकर 2023 के अंतर का आपने क्या लक्ष रखा है देखिए आज renewable energy का उखरा उस सेर है करी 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 42% हमारा इसमें हम nuclear नहीं जो रहे हैं nuclear कम है 7,400 मेगवाट है बस तो उसको उटा दीजे तो 42% है नुकलर जो दीजे तो थोड़ा से जादे होता है आज हमारा यह renewable energy के पास्ट्री एक लाख टार जार मेगवाट आल्लरेडी हमारा यह renewable energy के पास्ट्री जो निर्मान धीन है करीब करीब यह च्शियासाट है प्लस डश बारह करीब 이상 17,000 मेगवाट हमारा इन निर्मान धीन है इस इसमें हम यह nuclear जो है निरमान धीन है उसको हम नहीं जो रहे है तो 70 से थोड़ा जाद है करी 75,000 वेगावट हमारा निर्मान धीन है नुकलियर नहीं जो रहा है नुकलियर जो लेज़ तो 88,000 मेगावट इनवान धीन है नुकलियर भी क्लीन है तो अल्रेडी हमने जो प्लेज किया था कॉप 21 में कि 40% होगा 2030 तक हम अल्रेडी 42% पहुँच गए नॉन फॉसिल जो तो 43% पहुँच गए और हमने अब प्लेज किया है इन ग्लासगो कॉप 26 में कि बाइट 2030 हमारा नॉन फॉसिल के पास जी होगा 50% तो हम 50% के आसपास हम अल्रेडी आसपास हैं तो हमारा नॉन फॉसिल केपास्टी अभी है एक लाग अटासी हाँ मेगवाट अठासी हाँ मेगवाट अंडर कंस्ट्रक्शन है तो हो गया 2 लाग शीहतर हाँ मेगवाट तो और 2030 में हमारा जो टोटल केपास्टी होगा इस्टॉल्डू साथ सो सतर गीगावट के आसपास हो गया है उसका 50% है तीस सो पचास गीगावट तो हमको 100 गीगावट और जोड़ना है हमारा हमसे हो जाए है हमने अपना प्रोग्राम बना है 50 गीगावट पर यूर हम बिड़ करने जा रहे है आरके सेंग जी जो एलेक्ट्रिसिटी हमने अलग दिया अलग से यूर एक नियम बना दिया उसका कानून इसको भी कानून रूल इस सबोर्डिनेट लेस्ट्लेशन तो जिय बना दिया रूल का फालेशन पर पणिस्मेंट है लो कि अंतरगाथ रूल बना दिया कि सबसीडिए आपको दे देना है every quarter नहीं देंगे तो सबसीडी का ये आपको ये नहीं मिलेगा तो सबसीडी अब सब भूगतान करता है नहीं तो सबसीडी जाना रूख जाता है तो राज सरकारे ये इसमें लाइन पर आ गए government department को हमने कहा कि आप prepared पर डाल दीजे तो government department के news payment हो गए आप ये सोचे नहीं कि बहुत सारे सरकारी डिसकॉम्स आ वाइबल हो गए profitable हो गए उनका loss जो AT&C loss ये डिसकॉम्स का करिक सारे 22.89% था 2021 में ये 22 में वो घट करके आ गया 16.4% ये इस साल आएगा almost over 13% आ जाएगा पूरा हमने बदल दिया जी आरके सिंग जी एक चीज़ मैं समझना चाहता हूँ जो time of date tariff mechanism है ये पूरे देश भर में लागू कब से होगा और इस से consumer को क्या फायदा होगा already कर दिया हमने कह दिया कि सहाब जो solar hours है solar hours में जो business का दाम है वो कम रहेगा जो normal दाम है उसे कम रहेगा इसलिए कि solar सस्ता है अग्ण solar hours में ठीक है आप normal ले सकते हैं यह already कर दिया हमने आरके सिंग जी इसी के साथ हम आपसे अलविदा लेंगे बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और पावर सेक्थर में क्या कुछ बड़े संकार आगे कौन से रिफोर्म की त्यारी है वह सारी चीजें हमें बताने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका पर आगे बढ़ेंगे और पावर सेक्थर में तो जबर्दस धूम है ही कई सारे रिफोर्म सरकार ने उस पे काम किये हैं और इसी के चलते ना ही सिफ पावर से डिरेक्ली रिलेटेट कंपनीज बलकि जो पावर फाइनांस कंपनीज हैं जैसे कि PFC, RE, REC इनमें भी जबर्दस अक्षन देखने को मिला है तो अब कहां पे आपके लिए बहतरी मौके दिख रहे हैं पावर स्पेस से जुड़े वे हमें समय देने के लिए, पावर स्पेस में कई सारे रीफर्म हुए और उनके चलते जो इन्वेस्टर्स का इंट्रिस्ट है पावर स्पेस में वो भी लौटतावा दिखा है ये जितनी भी कंपनीज है, स्पेशली सरकारी कंपनीज इनमें बहुत अच्छा अक्षन पिछले उत्र उस्पेक के लिहाज से जहां पर फिलहाल जो इन्वेस्टर्स हैं वो फ्रेश एंट्री ले सकते हैं जन्यवाद मुझे बनने के लिए और सबसे पहले तो आपको और आपके पुरी टीम को हमारी कंपनीज कापड़ी के तरफ से आपकी अनिवर्सरी की बट्डे की बहुत-बहुत बढ़ाई हो आशा करता हूं कि ऐसे ही आगे भी चलता रहेगा और दर्शकों का मांग दर्शन होता रहेगा जहां तक पाउर सेक्टर की बात है पिछले आठ नौ साल में बहुत अच्छी बढ़ाव देखे गए पूरे सेक्टर में जैसे भी मंतरी की भी बता रहे थे पाउर सर्प्रेस की स्तिती तक पहुँच गया आएकल जगा हम एक्स्पोर्ट भी कर रहे हैं तो यह बहुत अच्छी बात है और जो कंप्टियां हैं उन्होंने भी बहुत अच्छी परफॉर्मिल देई जैसे पीएफसी आरीसी वारे किया पात करने थे एसजी में कई ऐसी कप्टियां जोने बहुत शांदार रिटर्न दी हैं इन वेशकों को लेकिन अब मैं समझता हूँ कि अब थोड़ा सा सेलेक्टिव होने का समय आ गया है क्योंकि खास करके पीएफसी आरीसी में इस तरह के तो मैं समझता हूँ कि जो निवेशक हैं ट्रेडिंग की बात नहीं कर रहा हूँ जो लंबी अवदी के लिए देखते हैं उन्हें थोड़ा सा इंकजार करना चाहिए ने पैसे डानने के लिए जहां तक इस छेतर में दूसरी कंपनिया हैं जैसे कि NTPC जो की एक बहुत प्राइवेट सेक्टरों में काम करते हैं और ना केवल पुरानी टेक्नोलोजी पर बनके अपने पारपर सार रही है और जिस तर क्या क्या वैलेशन उन्हें कुछ स्थेक बेच के मिले हैं उन सब क्शी को देखते में मुझे लगता है टाटा पावर एक क्लंबी ओधी के ल प्राइवेशन सुरगा रहे हैं और उन सब चीज के बावजूद दस क्यारा की पर ट्रेड करती हैं मुझे लगते हैं यह दो तीन स्टॉक है जहां पर ध्यान रखने चाहिए बहुत शुक्रिया करेंगे राजेश यह आपका इस खास विशलेशन के लिए और इस बहतर नजरीय के लिए और चले अगले अगले जो हैं अपने खास मेमान उनकी और बढ़ते हैं एटी नाव सुदेश के दूसरी वर्षगाट पर आज हम दिगजों के साथ चर्चा कर र विए अपनी जबरदस रिसरच जो आएदे निकालते रहते हैं हम लोग बहुत उसे फॉलो करते हैं चैनल पर भी उसके वारें बात करते हैं हैपी अनिवर्सिट टू यू दो साल कम्प्लीट करने के लिए और आने वाले कई दश्कों के लिए बहुत भरी शुब कामना है थैंक यू अब आप जो है आपकी जो नंबर्स हैं वैलोईशन के नंबर्स वो पूरा बजार बहुत धिहान से देखता है यो कि आप टीम के है अभी वैलुएशन निफ्टी के वैलुएशन काफी रीजनेबल हमें लगते हैं लगबग 19 टाइम वन यह फोवर्ड निफ्टी ट्रेड कर रहा है जो की लॉंग पिरेड आवरेज के लगबग बराबर ही है सो निफ्टी में कोई हमें ऐसे फ्रॉद बबिल उस सब चीज नहीं दिख रही है यह इसलिए हो रहा है क्योंकि मार्केट बढ़ने के साथ साथ अर्निंग्स भी बढ़ी है अभी मैं निकुन से बात कर रहा था पिछले तीन साल में निफ्टी ने 23 टके का अर्निंग्स कंपॉंड किया है बताइए निफ्टी ने 27 टका किया है सो बजार में मीडिया में हेडलाइन्स यह होती ही कि निफ्टी इस अट न्यू हाइब 20 अजार में है कॉपरेट प्रॉफिट भी ने हाइप है क्या बात कही है निफ्टी का प्रॉफिट साड़े तीन लाग करोड था एफ़ए 20 में जो अभी 6 लाग 40,000 करोड एफ़ए 23 में हो गया है इस साल हमारा अनुमाने 7 लाग 70,000 करोड का और एफ़ए 25 में हमारा अनुमाने 8 लाग 80,000 करोड का अनुमाने 8 ले दो तीन साल में भी बढ़े की वो कई बार मिस्गाइड हो जाता है कि शायद बायार बहुत महँंगा और बहुत चला हुआ है तो गौतम आपने बात की हैडलाइन इंडेक्स की मिद टियर कोपरेट इंडिया, स्माल कैप अला जो कोपरेट इंडिया वो कैसा कर रहा है अनुमाल कैप में भी अर्निंग काफी अच्छी रही है बट जो नेचर है बिजनेस का वो काफी वुलटाइल होता है बिकार अपकी बैलेंशीट छोटी होती है और इसलिए ज़िए बट साइकल होता है अपका अर्निंग बहुत लॉपसाइड हो जाता है और डाउन साइकल में भी काफी लॉपसाइड होता है जैसे मैं अपने खुद के कवरेज उनिवर्स का नंबर्स देख रहा था इस कौर्टर में इस फर्स्कौर्टर अफ़िए 24 निफ्टी का अरिंग सारे सेक्टर्स में ऐसे होता है तो मिटकेप का जो अर्निंग से ठीक रहा है बट मिटकेप के वैलिवेशन काफी आगे बढ़ चुके हैं जिसे हम कहते हैं कि फंडमेंटल्स के आगे निकल गए वैलिवेशन साभी राइट मिटकेप इंडेक्स का जो पी है निफ्टी से 15 जादा प्रीमियम पे है और अपने खुद के इस्टॉरिकल लाइट से भी 15 जादा प्रीमियम पर जो इस पे क्या होता है जब आप इंडेक्स का पी देखते हैं तो एक डिफेंट कंक्लूजिन निकलता है अब आपको स्पेशली मिटकेप इंडेक्स में कंपनी बाटम से ज एक आपको एक डिरेक्शनल क्लूज देता है कि भई वैलुएशन काफी आगे निकल गया है या तो अप्रीमियम पर जोड़ करना पड़ेगा या थोड़ा सा ब्राइट करेक्शन चैनल पर एंडेक्स मिटकेप में फो एक थोड़ा सा प्रीमियम हमको दिख़रा है तक सूचक है इसका ट्रेंड कैसा बन रहा है नेक्स तीन-चार साल को देखते हुए क्या ये कह सकते हैं कि व्मेंटर्म दो-तीन साल आगे तक जारी रहेगा दो-तीन साल का फोरकास लगाना एसे दिलिया में बहुत डिफिकल्ट होता है थोड़े से पीछे जलके देखते हैं 2010-20 में आपका अर्निंग 6.5 टका कंपाउंड हुआ था निफ्टी का और मार्केट ने 8.5 टका कंपाउंड दिया 2020-20, निफ्टी ने 23 टका अर्निंग्स कंपाउंड की और निफ्टी इंडेक्स 27 टका कंपाउंड हुआ है इस साल हमारा एस्टिमेट 20 टका निफ्टी अर्निंग्स ग्रोथ का है उसके अगले साल F525 में 15 परशेंट का है तो अगले दो साल का सिर्ण गरेंगा 17-18 पर है उसके सामने अगर आप देखते हैं तो निफ्टी का अर्निंग्स जो वैलिवेशन का हम बात करते हैं काफी रिजनेबल लगता है तो चार साल का अनुमान लगाना बहुत डिफिकल्ट होता है तो साल के हिसाब से 16-17 परशेंट अर्निंग्स ही है आप इसको दूसरे नज कर रहे हैं तो उसको 20 टाम करें तो साल बर बाद अगर आप यही टाइम से 25 पर 21 टाम देखते हैं तो आप लगबग 1140 पर 20 का मल्टिपल लगाते हैं तो 22,800 अब इसमें आप जितना भी सेफ्टी बिल्ड करना है अर्निंग्स प्रजेक्शन को लेकिए कि 5% का माया तो क्या है तो क्या हो उसके आसपर सब एक sensitivity कर सकते हैं तो आपको एक साड़े 21,000 से 23,000 का रेंज अर्निंग्स और फंडमेंटल के साब से बिकता है साल बर बाद अच्छा मुझे ये बिताईए डातम की जो कॉपरेट इंडिया को आप अपने युनिवर्स ओफ कमपनीज के थूँ स्लाइस अंडाइस कर रहे हैं कांच्छाट कर रहे हैं वहां पे जूलाग 12,000 करों हो चुका है pulls upinte Pat अफूआज़े अनुमान जे legitim क्रोब करोदा है Fy 25 में Charlott dece papas 25 ओट पीजए 15,000 करोड रहे हैं और उपांच साल में और जो इस साल इंडस्टियल्स है जहां पे एक ठीक ठाक earnings growth आ रहा है इंडस्टियल्स में काफी सालो बाद आ रहा है और फिर कई सारे चोटे सेक्टर्स है जहां पे आपको कई सालो बाद एक coordinated upscale i inse마ड चोटे सेक्टर्स के अमयरे मैं दुथी मिता है सुट होटल्स है दस साल बाद चालो हुआ है, CY23 में अभी हमारे कॉंटरेंस में अनुछपुरी प्रेजेंट करके गहे थे, उनका कहना था कि CY23 में टोटल सेवन टॉप सेटीज के जो नमबर अफ यूनिट से रेसिडेंशल, चारला क्रॉस होगे फर्स्टाइंग, तीसरा सेक्टर होस्पि को होटल्स, होस्पिटल्स और इंडस्ट्रियल्स, जहाँ पे एक साथ, पाँच, दर्स, बारा साल बाद अलग-अलग सेक्टर्स में आपको एक अपनो मोमेंटम बिल्ड होता है, और इचिना सदेश की दूसरी वर्षगाट पर चैनल को बढ़ाई देते हुए, प्रक्षन में कच्ड़े के इस्तिमाल के लिए पॉलिसी लाने पर विचार कर रही है, आइए चलिए उन्हें संथे चैनल के द्वारा निशित रुप से होगा, विशेश रुप से रोड सेप्टी में और जो एकोलोजियन इन्वार्मेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए जो इनिशिटिव है सरकार के उसमें आप विशेश रुप से सहयोग दीजिए, यहीं आपसे दिवेधन करता है एक विशे है सर्च जो आपके काफी करीब है जिस पर लगातार काम करते हैं, सचिता पकवाडा के अलावा भी कि किस तरीके से देशपर का जो कच्रा है उसका इस्तमाल आप कंस्रक्शन में ले करके आएं तो दोनों तरीके से फायदा हो पाएं, क्या कोई नई नीती पर व दान मंत्री का जो कचरा मुक्त भारत का सपना है, वो पूरा करने की हम ताकत के साथ कोशिश करेंगे। हरदीब सिंग पुरी ने हमसे खास बाचीत में कहा कि पिछले नौ साल में मुदी सरकार के दोरान देश में अब हूद पूर विकास के काम हुए हैं। अच्छे डिवलप्मेंट एंड प्रोग्रस हमें हाउजिंग सेक्टर में देखें आप कुछ इंपॉर्टन जो डिवलप्मेंट्स रहे हैं। अच्छे को एक आंकड़ा देता हूँ जो पिछली सरकार थी दोहजार चार और चौदा के बीच में उन्होंने सारी जो उनकी केंद्रिय योजनाएं थी शहरी क्षेत्र में। जब को मिला के करीब एक लाक और सतावन हजार करोड कंबाइंड इक्सपेंडिचर था वो आज हमारे नौ साल में और नौ साल भी नहीं कहना चाहिए क्योंकि मोदी जी ने दायत्वा समाला दोहजार चौदा मई में पर यह योजनाएं शुरू हुई हैं जून दोहजार प अगर आप शेरी और रूरल में लाक है अगर आप शेरी क्षेत्रे के बारे पूछ रहे हैं तो आई थिंक वी आफ ग्राउंडेड एक करोड आठ लाक जिसमें 75 लाक अलड़ी लाबार्तियों को मिल गये हैं और टोटल टार्गेट एक लाग उनिस अजार क्रोड एक करोड उनिस लाक है और देश भर में स्वच्चता पकवाडे को सफल बरानी के लिए सरकार कौन-कौन से एहम कदम उठा रहे है इस पर ट्रांसपोर्ट सचीव अनुराग जैन से खास बात चीत की हमारे सयोगी समीर दिक्षित ने आईये सुनते हैं हमाँ साथ बात करने के लिए अनुराग जैन जी रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री में स्ट्रेकर्टरी हैं साथ धने बात करने के लिए इटीनाव सदेश को दो बर्श पूरे हुए एक एहम पड़ाव हमने पार किया है क्या गुडविशेस जैना चाहेंगे इटीनाव सदेश चैनल और उसके सभी कर्मचारियों को मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और आप लोग आगे प्रगति करें देश में जो एकनॉमिक इशूज है वो जन्ता के सामने लें इसके लिए शुपकामने किस तरीके से आपने प्लान आउट किया है और कैसे आप इसको एफेक्टिबली रोल आउट करना चाहता है है यह दि आप लोग को ध्यान हो दोहजार चौदा से ही मानी प्रधान मंतरी जी ने देश में सवच्चता के उपर बहुत ध्यान दिया दोएक्टूबर दोहजार चौदा को पहला सवच्चता अभियान चलाए गया था पिछले कुछ सालों से यह इस साल सवच्चता पक्षडा पंदरा सितम्बर से लेकी एक एक अक्टूबर तक मनाया जाता है एक अक्टूबर को एक घंटा श्रमदान दस बज़े से ग्यारा बज़े तक पूरे देश भर में और्गिनाईज हो रहे हैं और दो अक्टूबर से लेके 31 अक्टूबर तक एक स्पेशल कैमपेंग चला जा रहा है दफ्तरों की सफाई इन टरम्स ऑफ वर्क करने के लिए तो यह पूरे इस प्रकार से एक बहुत बड़ी कारी हो जना है तो इस सुचता पकवाड़े में हम लोगोंने 13,000 जगे तैकी हमारे सारे आफिसेज हमारे सारे टोल प्लाजाज हमारी सडकों के किनारे तो आप सुन रहे थे ट्रांसपोर्ट सचीव अनुराक शा को पर चलिए इसी के साथ शो को यहीं समात करने का वक्त हो चला है आपको बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जिरने के लिए और मुझे प्रशान जी को दियो यहीं पर इजादत पर आप कहीं में जाएगा इस दो साल की वर्षकार्ट पे ठेर सारी स्पेशल प्रोग्राम्स आपके लिए हम जरूर लेकर आएंगे बने रहेंगे हमारे सा आपको सब्सक्राइब बहुत शुक्राइब आपको सब्सक्राइब बहुत शुक्राइब यह है इन झाल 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 या चोटे शेड़ों में बड़े नुदस्कों की बात हो सब के साथ स्वदेश है इसलिए एक दो ती आए लगाता की स्वेवर स्वदेश के साथ समृद्धी की नई उड़ाने क्योंकि यह देश एक समृद्ध वर्ष की ओर बढ़ रहा है देश के सबसे डामिने बिजन्स न सब्सक्राइब यह दो सब्सक्राइब आप लोगोने एक बहुत उंदा काम किया है फुर्दी मेस्टर एजूगेशन और वाइज आलसो तो सो हर्टियस कॉंगेशन तुदी तूर्टी तूर्टी आप बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं और में यौल गोन फरेवर थाइंक यू स्कार स्वागत है आपका एटी नाव स्वदेश पर मैं हूँ आपके साथ पुजा तुर्पाथी और आप देख रहे हैं एटी नाव स्वदेश की एखास पेशकश एटी नाव स्वदेश को दो साल हो गए है और इन दो सालों में बाजार में सरकारी कमपनियों के शेरों ने जम कर धमाल मचाया है रेल्वी, डिफिन्स, सरकारी बैंकों के शेरों में हमने देखा कि निवेशकों ने जम कर पैसा कमाया कुछ शेर पांच से साथ गुना तक बढ़ गए और सरकारी बैंकों के शेरों में क्या अभी और पैसा बन सकता है या अभी उन शेरों से निकलना बहतर होगा इसी पर लेकर आया है ये खास शो हिंदुस्तान की नई पहचान स्वदीश युडान और इस खास चर्चा में हमारे साथ दो खास मेमार भी मौझूद हैं वेंचुरा सिक्योरिटी सेविनीत और मोतिला लोसवाल से राहूर शावी हमारे साथ जुड़ चुके हैं इसमें हम कवर करेंगे रेलवेह, डिफेंस, सरकारी बैंक वैसे तो और बी काफी सारे सेक्टर हैं लेकिन इन सेक्टर की बात करें तो काफी सारी कंपनी jaar इस बीच फोकस में भी आही है और भेदरीन रिटन यहां पर निवेश्रकों को कमा के भी दिया इंग कंपनियों में तो यहां पर हम सबसे पहले शिरुबात करेंगे रेलवे शेरों से और रेलवे स्टॉक्स में भी देखेंगे तो काफी शांदार प्रदर्शन देखने को मिला है अगर रेलवे स्टॉक्स की बात करें तो राहूला सबसे पहले आप से जाना चाहेंगे एरकॉन पर पहले तो राय दीजे क्या व्यू बन रहा है आपका क्यूंकि हमने देखा कि इस स्टॉक में काफी अच्छी तेजी पिछले दो सार में देखने को मिली मार्केट के आपके लिए हाथ से भी देखेंगे तो काफी अच्छा प्रदर्शन यहां पर किया है अब क्या अभी भी आपको मौके दिखाई दे रहे हैं एरकॉन में अच्छार और गुड़ाटर देखेंगे पहले तो सबसे पहले एक भी सबेश को बहुत कर नहीं है अब बात करेंगी मेरे खाल से जहसे तरह से एज राइटली पॉंचे आउट पांट के अदर हम देखेंगे तो मेरे खाल से लास्ट ते देखल से अच्छी खासे मोमेंटम ए जए पीए पीएशी बंक विच वे लेदिग बीएग से पीएशी एक विएशी बएटन से इस अच्छी एक पीएशी मैनें डालिग्या तो चंटिनूशी है अपनूसी अपनों बेख स्ट्रेंग को बिलिए तब बात कर रहे रेल्बेज स्टॉक्स देखने को बिलिए त तो उसमें नई ट्रेंज का इंट्रोड़क्शन किया है, तो उसमें जुतने भी रेल्वे से जुड़े हुए स्टॉक्स के अंग, मेरे ख्याल से अच्छे खासे नंबर्स भी बढ़े हैं, और बांकिट्स क्या करता है, डिस्काउंट कर लेता है फ्यूचर अनिंग्स को, तो तो यह है व्यूचर अनिग्स को भी रीजनेबल है मेरे इसाब से, तो रिस्क वोसे रिवर्ड अभी एर्कॉन मेरे ख्याल से 15-20 टका का अफसाइट सानपर के अंदर देखने को मिल सकता है, और जिससरह से नहीं देखा है कि थोड़ा करेक्शन देखने को मिला है बचायर क अंदर और यह सब स्टॉक्स के अंदर यह अपॉर्शनिटी है कि वापस यहां से एक बार अपसाइट के लिए आल डाउं किया जा सकता है एर्कॉन को ठीक है, तो यह है व्यू एर्कॉन पर राहूल का विरीद आपसे भी समझना चाहेंगे, रेल्वे स्टॉक्स में आपको कौन कौन से स्टॉक्स पसंद है, एर्कॉन तो भी अपने टागेट शेर करिया और एर्कॉन के अलाब और और कौन सी कंपनी आपको अच्छे लग र देता है, और इनके काफी अच्छे रेविन्यू स्क्रीम्स है, तो हमें लगता है कि ये दो स्टॉक्स आपको काफी अच्छी बढ़त दे सकते हैं, बाकी के जो रेल्वे स्टॉक्स हैं बहुत जादा बढ़ गए हैं, और इनकी अभी रिस्क एंड रिवार्ड का अगर दो स्टॉक्स के लिए आप यहाँ पर खेदारी करके चल सकते हैं, तो यह चर्चा हुई रेल्वे स्टॉक्स को लेकर और levels भी हमने आपको बताए कहां पर अभी भी मौक्य दिखाई दे रहे हैं अब आते हैं defense share उपर और इस talk में भी हमने देखा कि काफी शांदार तीजी देखने को मिली है एक के बाद एक defense deal भी हुए है कई देशों के साथ यहां पर करार हुए agreement हुए जिससे कि H.E.L.G.C. को काफी फायदा हुआ और defense sector पर लगातार अभी भी सरकार अपना exposure बढ़ाए हुए है नए नए यहां पर करार नए deals होते दिखाई दे रहे हैं और इस बज़े से हम देख रहे हैं कि इन कंपनियों ने भी पिछले दो सालों में काफी अच्छा एक्स्पैंशिंग किया है और इस बज़े से हमने देखा कि पिछले दो सालों में बहतरी रिटन इन स्टॉक्स में भी देखने को मिला तो डिफेंस शेरों में सबसे पहले हम शुरुवात करते हैं हेल के साथ हिंदुस्तान एरनॉटिक्स काफी अच्छी तेजी हेल के स्टॉक में भी देखने को मिली है और हमने देखा कि पिछले अगर दो साल का रिटन देखे तो करीब 188 परसंट यह स्टॉक चल चुका है राहूल सबसे पहले आपसे जाना चाहेंगे एचेयल पर राय दीजे क्या अभी भी आपको एंट्री लेने के मौके दिखाए देरे हैं इस टॉक में जिस तरह से में देखे के डिफेंस अज़ प्ले आपको मिला है तो मुझे लग रहा है कि जिस तरह से अर्निंग्स जो है मेरे क्याल से फुट्रिस्टिक है और अभी टाइम लगेगा अर्निंग्स में नियर तर्म के अंगर डिस्काॉट कर चुक है जो हमारे कवरेश के हिसाब से जो प्राइस टागेट्स हमने ट्रेस्टिक है तो मेरे क्याल से क्रॉस्टिक है जिस तरह से मोमेंटम बिल्ट है और जिस तरह से टेकनिकल फ्लोज की इसाब से बात करें Domestic Mutual Fund और ये इसकी बात करें तो मेरे क्याल से उसमें काफी सारा इंट्रेस्ट है तो मेरे क्याल से देखा जा सकता है औरसलि ये तीन स्टाउक्स जो मैंने बता है तो मेरे खाल से मुझो लग रहा है के HL लिया जा सकता है पूर्फोलियों के अंदर जैसे भारत डाइनमिक्स मेरे खाल से रिसंट करेक्शन हुआ है जो अपर से 1200 के आसपास भाउता तो एक अच्छी कंपनी है फुचुरिस्क कंपनी है नेक्स्ट और इंडिया मेरे खाल से मानपली तो मैं क deputy में था था सकता है था verschirmi छोड़ा क्यों अच्छा क्यों या दिया जा सकता है और भारत ख्लिक्रोंग कि बहारत द Testament स्ट अजो गल से अठिह लिस्टा ख़हा है पूर्पोर्पोर्वे की बात करे तो में कelia का अट अड़ियों थीट थीक थीख तमै तो उर लग रहा कि यह तीनों स्टॉक्स पॉर्टपोलियो जरूर किया जा सकता है अभी भी यह तेलों के बाद चीक है तो राहू की पसंद है डिफेंस शेरों में एक करके आपके सामझे देते हैं हेल पे बारास के लवशल यहां पर वो देख रहे हैं यहां पर अच्छा लग रहा है यहां आप के लगप तरह को काफी या तेजी आई थी अब इनिस्तर अब वालेश्न! कैसे नज़र आ रहे हैं और कौन सी कंपनी आपको अच्छी लग रही है डिफेंस पेस से ठीक है डिफेंस में वैलुएशन बहुत ही ज़ादा स्ट्रेच्च्ट है पर अगर आप देखोगे हमें लगता है कि बेल विल बी माई प्राइम टागेट टू बाई क्योंकि इसका है जो और पोटेंचिल है काफी रोबस्ट है और हमें लगता है कि यहां से आपको 145-150 के टागेट स्वापे बिल सकते है यह हमारा टॉपिक रहेगा दूसरा प्योली हल आप होंड कर सकते हो अपने पोर्फोलिय में क्योंकि इसकी जो और बुक है जो आपको प्लेंज की एडिशन करनी है, सौर्टी जो आइड करनी है वो काफी एग्रेसिव टागेट से और हाली के हाल देखे जाए तो हमें लगता है कि काफी सारे ओर्डर्स प्रीपोन हो सकते है तो यह सब ध्यान में रखते हैं हमें लगता है कि हैल करना चाहिए और अगर आप मिसाइल की बात करें तो भारेट डाइनेमिक्स की जो और बुक है काफी स्ट्रॉंग है और इसमें सारी टाइप्स की मिसाइल इनके पास है तो हमें लगता है कि यह तीन स्टॉक आप आपके पोर्फोलिम होग कर सकते हैं जहां तक बाकी के स्टॉक की बात करें कोचिन, शिप्याड या आप माजगाव बॉक ले लो इसमें एक्जिक्यूशन रिस्क है और लंपीनेस और वाडर फ्लोज है तो हमें लगता है कि यह स्टॉक में अगर निवेशोग हमें इग्रस किया हुआ है तो अभी आप प्रॉफिट दूप करके बाकी के तीन स्टॉक में आप कॉंसंट्रेट कर सकते हैं यह है व्यू डिफेंस शेरो पे विनीत की पसंद है यहां पर वो टार्गिट देख रहा है 2974 का भारत डाइनेमिक्स भी पसंद है 1325 के टार्गिट देख रहा है और इंस्टरों पर आप खरिदारी करके भी चल सकते हैं विनीत का है टॉप पिक अभी यहां पर अच्छी अपॉचुनिटी है खरिदारी करने के लिहाज से 141 का लेवल यहां पर दिख रहा है बील के लिए और मिशुधातू भी आप खरिदारी करके चलिए 465 के लेवल यहां पर दिखने को मिल सकते हैं तो यह हैं कुछ व्यूस हमने रेलरी स्टॉक्स पर चर्चा की डिफेंस शेरों पर चर्चा की लेकिन पीएसिव बैंक को की अगर बात करें तो लिस्ट काफी लंबी है इसमें काफी सारे लार्ज कैप और मिड्कैप बैंक हैं जिनमे की शांदार तेजी हमने देखी है एक ही करके उंपर चर्चा करेंगे सबसे पहले राहूल आप बैंक ऑफ बडोदा पर रहे दीजे बैंक ऑफ बडोदा कैसी लगजी आपको एक कंपनी और क्या टागेट देखने है आप ब्योबी के लिए पीएसिव बैंक की बात करें और बैंक ऑफ बडोदा इस तरह से में सरकारी बैंकों में देखा है के लास्ट एक देट सालों के अंदर काफी अच्छी कासे रन आप आते हुए देखने को मिले है तो माई सेंस इसके अंदर तीन कारण है जो बैंक को बैंक को बैंक ऑफ बास्केट जो चलने की राई चुथी बैंक अच्छी कौलोटी कंटिनिस इंपरू होते हो देखने को मिले है लगातार इंपरू हो भी आरी है तो मेरे खाल से सभी सेक्टर के अंदर इंटर्नली भी मेरे खाल से ग्रोथ एक अफेक्टर देखने को मिला है थोर्डी आइटिंक जिस तरह से क्रेडिट कॉस्ट जिस कर दो होते हैं देखने को मिली है सभी पीस्ट बैंक्स के अंदर वह भी एक बैनेफिश्री रहा है और चौता मेरे खाल से स्टेबल इंटरेस एक अइन्वार्मेंड अम देखे तो लास्ट पट चार-पाच महीने स हम देखें और stable interest rates RBI का भी जो मेरे ख्याल से education है तो obviously ये Friday को और मेरे ख्याल से clarity और मिलेगा policy के अंदर पर जो हम लोग देख रहे हैं तो मेरे ख्याल से stable interest rate scenario तो ये सभी चीज favor करती हैं banks के लिए और ये TSU banks के और लास्ट 4-5 सालों तो PSU banks पिक्ते यो देखने को मिले हैं और उसमें कोई momentum देखें नहीं है मरे ख्याल से लगातार earnings के अंदर भी खराब आपते हो देखने को मिले हैं तो I think all things are favorable PSU bank का time है मुझे लग रहा है के continuously अभी भी यहां से upside देखने को मिल सकते हैं bank of baroda के अंदर भी जज़े से ज़े से मैं बताया है तो similarly applies to bank of baroda और जो हाला कि हम माँते थे के 110 book पे मेरे ख्याल से PSU banks पर हिस्टोरिकली जो वालिएशन जो आगे हो यहां से अपने नहीं मिल सकता है लेकिन यह time मेरे ख्याल से और भी रेक्रिमेडेशन दूना bank of baroda यह लगा से प्रिबैचन के विद्वेशन दूना बैंक और वरोडा यह लगा से अजा भारत है नया भारत जो तरक्य की नई कहाने लिख रहा है भारत में अपार संभावनाये हैं हर किसी के पास समान अफसर है किसी कारोबार को शुरू करने या उसे बढ़ाने का इसे बहतर समय कभी नहीं रहा फानेशल जागुर्ट पर आज स्वदेश बोल रहा है पूरा देश सुन रहा है बर शेडों में छोटे निविस्को की बात हो या छोटे शेडों में बर निविस्को की बात हो सब के साथ स्वदेश है इसलिए एक दो तीन आये लगाता 30 स्वेवर स्वदेश के साथ समृद्दी की नई उड़ाने से क्योंकि ये देश एक सम्रिद वर्ष की ओर बढ़ रहा है देश के सबसे डानिमे बिजनेस नीज चैनल इपिनाव स्वदेश में हमारे साथ जुड़ें ये नए भारत का समय है ये भारत का समय है झाल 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 ये बैंकिंग स्पेस से बैंक आफ बरोडा में उनका क्या विव बन रहा है अब विनीत के पास बी चलेंगे विनीत बैंक आफ बरोडा के लिए आपके टागेच देख रहें आराम से 250-270 चूँ सकता है इसका आप देखोगे इसका जो नेट MTS है अगले दो-तीन साल तक ये अंडर वनी रहने वाले हैं आइसेट कॉलिटी काफी अच्छी मेंटेन कर रहे हैं ग्रोथ दारा से प्रणड़क का ग्रोथ आईगे टॉप लाई में आरोए विल बी क्रॉसिंग वन तो हमें लगता है ये स्टॉक अच्छा लगता है लेकिन हमें बैंकिंग में सबसे बैतरी पसंद है SBI क्योंकि हमें लगता है कि लाज बैंक के काफी सस्ता अवेलेबल है और हम इसमें न अट लिस्ट 40-50 पसंट अपसाइड देखते हैं चाहते हैं तो हमें लगता है कि स्केट बैंक ऑफ इंडिया विल बी एक्स्टिब्ली गुट बाई ठीक है तो 2500 के उपर के लेविल तो बैंक ऑफ बडोला के लिए दोनों ही एक्सपर्ट सुझा रहे हैं लेकिन उसके अलावा नीद को SBI भी अच्छा लग रहा है और उनकी टॉपिक में से एक है तो उस पर आप नज़द अखे कैंडरा बैंक इस स्टॉक की बात करें तो यहां पर भी काफी अच्छी तेजी हमने देखी कैंडरा बैंक के स्टॉक में और 119 परसंट यह स्टॉक चल चुका था पिछले दो सालों में मार्केट कैप में भी करीब-करीब 47,000 की बढ़त हुई थी राहूल आपसे व्यू ल टालों हुंट थी दो कि एक साल और बैंक साल यहां थी तो जो लग रहा है थी यहां से भी तो यहां से जो लाज सेकलर और बैंक बैंक हो गया बैंक बotherap शॉक टीटाल हुट मेरे ख्याल से जिस तरह से आरही है तो इंवेस्टर का इंट्रेस्ट भी आता रहा है और अंडर काफी अंडर ओंड रहे हैं यह सब प्रेस्ट बैंक्स इंसुशनल इंवेस्टर के पास तो मेरे ख्याल से वही हम देख रहे हैं लास्ट दो सालों के अंडर And if we look at, not just last two years, अफ हम 4-5 साल देखे तो मेरे ख्याल से यही भाव थे 4-5 साल पहले भी, Canada Bank के और यह Bank of Baroda के भी, तो उच्छाली जिस आव आएं, ब्रॉडर पिच्चर देखे तो मेरे ख्याल से, तो काफी अंडरोंडे स्टॉक्स के अंडर जिस तरह से पिटाई भी थे 2-3 साल पहले के लिए और कंटिनूस्टी बावर ट्रेंड के लिए तो मेरे ख्याल सब इनका टाइम आया जोसे में बता रहा हूं आपको, तो री रेट हो रहा है, नंबर्स भी आते हो देखने को मिल रहा है, तो आइज तो एकनरा बैंक की बात करें, तो अगें, 1.2 टाइम बुक पे ट्रेट हो सकता है, और मुझे लग रहा है कि सानी 400 रुपी तप का लग्षय कानरा बैंक के अंडर आ सकता है, आने बाले दिना है, ठीक है, तो यह है, राय कैनरा बैंक पर दोनों ही एक्सपर्ट किया, बात करते है, PNB की, 95% का रिटन दिया, इस स्टॉक में, और मार्केट कैप में 44,000 से जादा की बढ़त, देखने को मिली है, विनीत, PNB पर क्या व्यू बन रहा है अबका? काफी अच्छा लगता है, 100 के आसपास चू सकता है, इसमें एक, दो-तीन चीज़े, जो एक कंपनी के बारे में अच्छी जो है, इसका जो, इनो, क्रेडिल डिपोजेट रेशो बहुत बिना ही नहीं है, 67% और इनको कोई डिपोजेट नोबिलाइजेशन का स्ट्रेस नहीं है, तो ये काफी आच्छी तरह से लोग कर सकता है, 12-15 टक का गोल लोग, उससे भी जादा कर सकते हैं, और हमें ये बैंक के जो, जो रिकवरीज हैं काफी अग्रेसिव हैं इनके टागेट्स, और इसकी वोजे से हमें लगता है कि जो, ऐसे कॉलिटी जो अड़ेडी बैतरी हो चुकी है, वो और फोर्टिफाई हो जाएगी, तो हमें लगता है कि ये स्टॉक अगर आप लेते हो, तो 100 का टागेट शॉर्ट टर्म में 12-18 मेने में आपको मिल सकते हैं। ठीक है, तो ये है व्यू पीन बी पर, लेकिन लिस्ट काफी लंबी है सरकारी बैंकों की, राहूल, काफी सारे स्टॉक्स पर हमने चर्चा कि अगर मिट्काप बैंकिंग शेरों की बात करें, तो क्या उसमें भी आपको कुछ स्टॉक्स हैं, राहे हैं, उनके भी टागेट्स बताइए। चोटा बैंक साथ चोटा का ग्रोट साइस भी मेरे खाल साइस आने वाले दिनों में बढ़ सकता है, तो मेरे खाल से, ओरराल रिस्क वोसस रवाड जब्मो कश्मिर बैंक में रहेगा, मुझे लग रहा है कि यहां से, बैंक साइसे, चारीच परसंट का अपसइड, मुझे बाइक बैंक में रह भी मेरे में रिकिता हैं, यहां से, यह मेरे खेल से, यह मेरे टॉप एप यह पेकर है कि प्सु पया बैंक से अंदेर, फॉल्लिबर मई निग रहे हैं जैसे चाहिन रहा है, तो यह दोनों भी मेरे खाल से अच्छे खाल से रिटर्न्स दे सकते हैं और अंडरोंड भी है जैसे मैं बता रहा हूं तो I think यह थ्री बैंक्स गिमें लाइक टॉट पिक पिक प्याइसु बैंक स्पेस से जो अभी तक चर्चा ना हुई हो और आपके रडार पर आ रहा हूँ तो हम कंसिस्टेंट्ली बैंक आप भाराश्ना में काफी बुलिश रहे हैं अब हारा टागेट सिस्टी उपीज है तो आपको यहां से अभी भी 20-25 टक्के की अपसाइड मिल सकती है ओवर थे नेक्स्ट 1.5 यह यह बैंक में इसकी हमें लगता है कि इसमें काफी सरी राइड बैक्स आएंगे क्योंकि इनका एक्स्टा प्रोविज नहीं है और हाई लाइने के बैंक की पीस्टी बैंक होते हुए भी इनका कासा रेश्यू 50% से अबाव है और हमें लगता है कि है सबसे हाई ग्रोव बैंक है तो तब्रार से अठ्रा टकर ग्रोव कर सकता है बेरी इसलिए ओवर थे नेक्स्ट 2-3 रेश्यूज प्रेवाली हैं काफी साए राइड बैक्स आएंगे मुनाफे में भी बढ़त देखने को मिल सकती इसलिए इस बैंक पर आप नज़र रखे इस तरोपर भी खर्डारी करने की सलाँ आप दोनों ही एक्सपर्ट का बहुत बहुत धनिवाद हमें समय देने के लिए और इस खास चर्चा में हमारे साथ जुड़ने के लिए तो फिराले से शो में इतना ही मुझे दीजी अजाज़त अमस्कार झाले से जुड़ने के लिए जुड़ने के लिए झाले से जुड़ने के लिए जुड़ने के लिए जुड़ने के लिए quickly the palavr झाल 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 वर दियो गी नहीं आ रहा है हमने खबरों के साथ साथ आगे के मौखों और फत्रों को लेकर आगाह किया देश की ग्रोज स्टोरी में भागिदारी दिने का सबसे सशक्त मंच बना इची ना उस्वदेश हमारा बिश्वास है हमारे मजबूत किरादों से आप बढ़ेंगे और आप बढ़ेंगे तो देश भी बढ़ेगा इची ना स्वदेश बढ़ों बढ़ों देश के साथ बढ़ों देश के साथ और स्वदेश में दम दो साल के हम जयां दूसरी अनिवर्स्टी पे खास प्रोग्रामिंग आप तेख रहा हैं बहुत बढ़ेंगे आप सभी का इस का स्ट्रो में मैं हुप्रियंका मिरसात अजे मुंबाइ स्टूडो से और दिली से हमारे साथ अभुषेक और दिंपी बिया वाजार थो ऐसा नराज जरूर लग रहा है अजिए मैक्रो डीजन का एक मैक्रो डीजन तो है जो आज बाजार पर अच्छा खासा हैंगोर है सारे चार्सों पॉंच से जादा कि गरावड़ को बैंक निफ्टी पर लेकि नहीं चुटी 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 से रीजन्स हैं इंवेस्टिस को इसिंडर ना तो नहीं इन फैक्ट अगर आप टॉप से गिरावड देखें तो भारती मार्केट चारपाश परसंट गिरे यूस मार्केट और दूसरे मार्केट तो काफी ज्यादा गिरते हो नजार आ रहे हैं तो हमाई पर लूज करने के लिए काफी कुछ है लेकिन अगर आज आप देखें तो अगरे अगर देखें तो इन फैक्ट परसंट नेगेटिव रिटर्न दिया है जबकि यूस मार्केट ये सारे मार्केट 15-18 परसंट नेगेटिव रिटर्न दिया है तो सुपीरियर मार्केट तो हम रहे हैं लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हमें भुमान होना चाहिए अपने पर हमें काफी केरफिल रहना चाहिए और हमारी पूर्फोलियो स्ट्राडेजी ऐसे माहॉल में जो ग्लोबल मैक्रोज थोड़ी सचेत रहनी चाहिए और हमारे साथ आज जो जुड़ रही है हमारे खास महमान दिंबर सुबह से ही खास हैमानों का पाता लगा हुआ यहां इ उनकी फर्म की तीस ही तीस साल गिरा है तो यह अपने तीस साल का अनुभव हमारे साथ एक दम खुश मजाज माहॉल में हमेशा शेयर करती आई है इसलिए मैं हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बाद दन्यवाद और हमारा मारदर्शन के लिए देविना लेकिन फिर्स कि शुबकाम लाए शुक्रिया आजे और आपको भी बढ़ाई और हाथ तीस साल गिरा है तीस साल हो गया है बहुत लगबा समय हो गया तो जैसा कि आप लोगों ने कहा मैं आप आपनों की बर्थड़े पार्टी के लिए तैयार के आई हम आपको हापी बर्थड़े बोले सब्सक्राइब नहीं हाथ आपने अपने अपने साब गुर्ज है अपने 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 अleevam माया शेयर वह सब्सक्राइब है हमारे इहर दो सालों में भी अगर में दो साल का बियरान हूँ इडिनाव सुदेश को लेंच हुए लेकिन काफी जस्टिफाइड भी क्योंकि बारती मार्केट थोड़े सुपीरियर है मैक्रोज में अनिस क्वालिटी है आपने ग्लोबल जो वॉलिटिटी है उतार चड़ा इस 30 साल में कई बार आपने इसका इसके नविगेट किया है अपने अपने फर्स ग्लोबल फर्म में अपने क्लाइंट के पैसे को मैनेज करते हैं वक्त तो क्योंकि बहुत कमी लोग है जाने हम बात करते हैं यूए सील्स पंदरा साल में हाइस लेवल पर चली गई है लेकि तो माजरा क्या है परिशान होना एक बात है यह शाहर उतनी नहीं हमें कैसे अप्रोच करना चाहिए तिक एक तो यह बात है कि चाहिए आप बाजार में कितने भी समय से रहे हूं आपको इतिहास देखना चाहिए और इतिहास भी खाली 15 साल का नहीं जितने साल आप पीछे जा सकें उतने का इतिहास देखें तो अमेरिकन बाजार में आपको सौ साल का मिल जाएगा भारती बाजार में कम से कम 40 साल का तो ही जब से से शुरू हुआ चालिस से कुछ ज्यादा तो एक जो आपने बोला कि पिछले दो साल में भारत का जो बाजार है उसने ग्लोबल बा आप 1908 में 100 रुपय लगाते हैं भारती इंडेक्स में तो वो दस सालों में 700 रुपय हो जाता है साथ गुना हुआ था उस दशक में जबकि आप 2010 में अगर वो ही 100 रुपय लगाते तो वो साल के अंग तक केवल 230 रुपय होता तो उस दशक में कमपाउनिंग बहुत कम रही हमारे सब के दिमाग में रहता है कि इंडियन जो स्टॉक मार्केट है वो 15-16 परसेंट रिटर्न देता है हर साल तो नहीं लेकिन ओवर पिरेट अफ टाइम लेकिन उस वो जो 10 साल थे उसमें आपको 9 परसेंट रिटर्न भी नहीं मिला तो उसके बाद जब वो आउट परफॉर्मेंस बोर्ड में आया इंडिया जब ग्लोबल मार्केट से पहतर करने लगा तो ये बात तो मुझे सफष्ट थी आप मेरे 2021 के भी इंटर्व्यू देखें तो उसमें है कि अब आउट परफॉर्म कर रहा है तो ये आउट परफॉ परफॉर्मिंग मार्केट्स में था तो चालेज बे आलेस मार्केट में मेरे क्याल ग्यारा नंबर पे था इस साल थोड़ा सा नीचे अभी तक चल रहा है क्योंकि आपकी जो पहली तिमाही थी जैन्वरी से मार्च वाली उसमें थोड़ा काफी कुछ उथल पुथल रही हम खराब था तो अब उसके बाद जब बजार बेतर करने लगा है तो अभी तो ऐसे सिती हुई रही कि आपका बहुत ज्यादा रिटर्न आ गया है आप ट्रेंड लाइन से बहुत ऊपर आ गये हैं इसलिए क्रैश की संभवना है तो जहां तक सेंसेक्स, निफ्टी जैसे जो अभी भी कहूंगी कि निवेश करने का ही समय है मार्च में मैंने ट्वीट किया था कि अभी अगर आपके पास जो भी आपका एक्विटी अलोकेशन है जो आपने नहीं निवेश किया है वो निवेश करिये और बाजार मुझे लगता है कि बॉटम के आसपास है वहां से अभी बाजार में दम रहेगा वो तो नार्च कैप की बात है जहां तक स्मॉल कैप की बात है वहां आपको सतरक रहना चाहिए साफधानी परतनी चाहिए क्योंकि फिर से मैं बोलूँगी जो लोग चाहें बाजार में नए हो आप इतिहास देखिए दो हजार आठ में स्मॉ असी प्रतिशत, 78% exact अगर मैं बोलू तो गीरा और उसके बाद वो फिर दो हजार नौ से लेके दो हजार सोना उसको लगा वापस दो हजार आठ की लेबल पर आने वा तो वो इतना लंबा और फिर आपको कई अभी फैनेंशिल इंफ्लूइंसर टाइप मिलेंगे जो बोले जीरो रिटर्न देने के लिए और फिर उस समय भी आप देखें तो एक बार तेजी आई थी वो 2017 अगरा में और 2018 से फिर गिरने लगा Small Cap Index लगबग 2 ती हाई गिरा फिर 2 ती हाई गिरने के बाद तीन कुना हुआ जिसे आपको जीरो रिटर्न बिली तो ऐसा होता है ये Small Cap मे आपको साफधानी ज्यादा बदरबर उसनी चाहिए इसलिए जो भी आपका Total Portfolio है इसमें 20-25 प्रतिशत से ज्यादा Small Cap में बहुत से बहुत नहीं होना चाहिए अभी तो मैं देख रही थी कि Mutual Fund में एक तरह से Large Cap Mutual Fund Scheme से पैसा निकल के Small Cap में जा रहा है अगर आप Net Basis पर सबसे सराल जो Explanation होगा वो यह कि वो अपना मापदर्ड नीचे कर रहे हैं इतना सारा पैसा निवेश करने के लिए अब उनको नए जगना ढूंड़नी पड़ गए तो यह सब थोड़ा सा दिखाता है कि उस साइड पर रिस्क बढ़ गया है देविना आप मैं आपको बताना चाहूँ कि यहां में इठीलाव स्वदेश पर आज जो दो साल की अनिवेसरी मना रहे हैं मैं अपने वीवर्स को भी शेर करना चाहूँ कि यहां पर हम चाहें ट्रीडर से बात करें चाहें लॉंग टेम इंवेस्टर से स्टेजिस से हम प् तो जब आप कॉशिस होती है तो कि आप कैश रेज कर लेती है या आपने अपने पोर्टफोलियो के कॉंपलेक्शन को और कॉंपलिशन को इनमें बदलाव किया है देखिए सबसे पहले तो मैं बोलूँ रिस्क मैनेजमेंट हमारा जो हम जो शून मुढ़ पैसा मैनेज करते है उसमें छेस्पारे बहुत सारो नियुक्त मैं भीडिटी च किसी सेकेटर में बहुत जयादा कॉंस slipping नहीं हो हम लोग काफी diversified रखते हैं अपना portfolio companies के लिहाज से भी और sectors के हिसाब से भी और हमारा तो एक systematic process है तो उसमें बहुत कुछ और भी है stop loss ज़रूर रखते हैं तो अगर retail ने वेशक भी है तो ज़रूर stop loss रखिए trailing stop loss की अगर high से stock जो भी आपका stop loss है अगर 25 प्रतिशत है तो अगर कोई stock आपने 50 रुपए पर खरीदा वो 200 रुपए होके फिर 500 होता है तो उसमें से निकल जाएगे तो इस तरह की चीज़ें आपको करनी है जैसा मैंने कहा कि कोई भी sector में बहुत जादा नहीं होना चाहिए और कोई भी जैसे small cap में हम लोगो जब लगता भी है कि small caps में momentum है अच्छा लग रहा है तो हम लोगो सकता है 15% की बजाए 20% पे चले जाएगे लेकि नहीं जाएंगे क्योंकि मालूम है कि जब वो चलता है तब तो ठीक है लेकि जब stock गिरने लगते है तब आपको निकलने का मौका भी नहीं मिलता ह है तो वो सब चीजें आपको बिलकुल ध्यान रखनी है क्योंकि investing is a losers game में कई पर बोलती हूं उसका मतलब क्या है कि आप अगर investing में आपको सबसे पहला ध्यान रखना है कि आप बड़ा पैसा ना खोएं आप इसमें long term जीत तभी सकते हैं कि अगर आप बड़ा पैसा ना ख जाता है कि 2016 में जो वापस उसने हाई बनाया वो stocks ही दूसर रहे थे जो 2008 में गिरे थे stocks वो कभी वापस ही नहीं आए तो वो चीजें आपको ध्यान में रखनी होंगी लेकिन मैं जैसा आपने बोला कि मैं भी बोल रही हूं कि आपको cash रखना चाहिए या caution उस हिसाब से तो जो 100% portfolio है वो stock market में होना चाहिए लेकिन जो भी आप डालना चाहते हैं वो अभी निवेशित रहने का समय है खाली आपको small caps और जो risky end है महा थोड़ा ध्यान रखना है और जैसा मैंने का कम से कम आप 25-30 stocks रखिए अपने portfolio में आप खुद भी manage कर रहे हैं तो अलग sectors अलग व और उसमें कुछ गलतियां भी होंगी ये भी आप अभी ही लिख के ले लिए कि कोई भी दुनिया में ऐसा निवेशक नहीं है जिसके सारे stock picks अच्छा करते हैं तो आप 25-30 stocks लेंगे तो जितना भी आपने समझदारी से दिये हो उसमें 5-6 stocks तो ऐसे होंगे जिससे आपको people निकलना पड़ेगा कुछ और होंगे जो थोड़ा बहुत return देंगे कुछ और अगर आपने अच्छी से चुनाव किया है तो कुछ आपको multi-bagger मिलेंगे तो यही pattern है यह चीज आपको समझनी पड़ेगी तो सबसे पहले अपने दिमाग को समझना पड़ता है इस बाजार मे और उसको manage करना पड़ता है उसमें कुछ सहीम परतना पड़ता है उसमें कुछ अनुशासन परतना पड़ता है करनी है अभी आपने बड़ी बात बताई कि बड़ा पैसा ने खोना चाहिए दूसरा आप ही कहरें कि रिस्क management आपकी वेटिच लिस्क में सबसे जादा है पिछले तीस साल के आपकी जरनी में आपने सबसे बड़ा पैसा कहां पर बनाया और इसके पिछले आप चुनाव कर करेंगे यह बात जैसे मैं कई बार बात करती हूँ कि HDFC bank IPO की एक साल बाद 1996 में हमने recommend किया था कि अभी वो रिपोर्ट का cover था कि एक बेवी की फोटो थी एक साल के बोला यह अभी यहां पर है और Arnold Schwarzenegger जो उस समय विश्व में बॉडी बिल्डिंग में नमबर वन थे उनक साल बाद यहां पहुंचेगा उसी तरह Amazon का भी एक बड़ा कॉल था अंतर आश्य बादारों में देखें तो जब 2000 के टेक क्रैश के बाद जब सबने बोला था कि Amazon पैंकरफ्ट हो रही है 15 डॉलर जो अभी split adjusted देखें तो 75 सेंट बनता है वहां recommend किया था लेकिन अभी मतलब मुझसे कई लोग जैसे पूछते हैं कि आप बताईए अगला Amazon या HDFC बैंक कौन सा है और हम लोग वो अपने बच्चे के लिए खरीद के 25 साल भूल जाएगे तो मैंने का यह चीज जो आप बोल रहे है ना यह एक मिठक कि कि किसी को मालूम रहता है कि 25 साल कौन सा स्रॉक अ तो आदेतेपुरी और जेफ बेदोस को भी नहीं मालूम था कि इतने टाइम कंपाउंडिक होगी उनके स्टॉक्स की तो आप जिस समय कोई राय दे रहे होते हैं उसे ज्यादा से ज्यादा आप कह सकते हैं कि मुझे लगता है यह स्टॉक डबल हो जाएगा या ट्रिपल हो किसी को नहीं मालूम रहता कि कौन से स्टॉक यह जारों परसेंट बढ़ेगा तो वो आपके लिए उसके लिए एक ही उपाय है जैसा कि मैंने कहा आप सोच समझ के कुछ क्राइटीरिया से ऐसा नहीं कि आर्बिटर ली 25 स्टॉक लीजिए उसमें से अगर आपने चुनाओ खीक से किया है तो हो सकता है 2-4 मृटी बैगर हो पर आपको पहले से नहीं मालूम रहेगा कि कौन से वो दो स्टॉक हैं जो मृटी बैगर होंगे अगर यह मालूम किसी को भी रहता तो दुनिया में कोई तो ऐसा निवेशक होता जिसके पोर्टफोलियो में मल्टी बैगर भी हो, सो प्रतिशत नहीं तो असी प्रतिशत ही, ऐसा कोई निवेशक दुनिया के इतिहास में नहीं रहा है, न व्रन बॉफेट, न राकेज हुन्योन्वाला, न कोई, सबने तो निरने लिए उसमें दो-चार ऐसे हैं जिससे उनका बड़ा पैसा बना आप राकेश का देखिए तो उसके 3-4 स्टॉक में ही ज्यादा पैसा बना वारन पॉफिट बोलते हैं कि 70 साल के अनुभाव में एक दरजन ऐसे स्टॉक होंगे जिसके कारण हमारा सारा आउट परफॉर्मेंस आया है तो ये एक मिठक है कि कोई आपको जादू की छड़ी दे देगा और उसको मालूम रहेगा कि कौन सा स्टॉक अगले 20 साल अच्छा करने जा रहा है तो सबसे पहले तो ये आप बात भूल जाहिए ठीक है जिसके वेकरवा फंडामेंटल एनलिस्ट और साथ साथ एसगाय सीक्रेटी से सुदीप शा और शीकान चोहान भी आप तिनों का बहुत शुक्रिया स्वागत ही टीनों सुदीश पर शीकान जी शुरुआत आप से करना चाहेंगे क्योंकि बाजार को देखना एक बाज़ जरूरी है 9400 के आसपास तक के स्तर हैं हमने नीचे के भी लेवल देखें थोड़ा सा सुधार जरूर है लेकिन confidence लोट के नहीं आ रहा है आप भी बताए कि अब जो next जो बाजार का जो support है क्योंकि हमने 9500 के बात कर रहे थे वो ब्रेक हुआ आज 400 के भी नीचे गए एक मेने के निचने स्तर पर निफ्ठी ट्रेट कर रहा है support लेवल आप कहां पर देख रहे है शिकान जी और क्या आपको उमीद है अब तो देखिए popularity का index जो बढ़ते जा रहा है तो आप सभी को मेरी तरब से हमारी quote-up की तरब से बहुत सारी डेरो सा ही शुपका बना है और हम नहीं कहेंगे कि आपका यह जो index है वैसे भढ़ते रहे पर मुझे लगता है कि जब आपनी चैनल की शुरुआ है कि मैं शायद एक विग बाद आया था लेकिन तब index संबर क्लोस टो आजेजी सत्रा अजार क्यास पस्ता 17,000 क्यास पस्ता निफ्टी आप इस एड 19,203 अज़ए वैसे आपके ट्यार को में कंसिस्टेंटली जब आते रहेगे हमारी तरफ से शुपकामन है और काफे एच्छा इंफट मैं काऊंगा कि काफी सारे जो आपने शुरुज रखे है वो ट्रेडर्स इंवेस्टर्स के काफी काम के है और आपके जो न्यूस फ्रो होते हैं गुभी मैंने देखा कई हद तक टिंपी मैंने देखा है कि इस टोक्स कवर करते हैं बहुत बड़ी बात है और मेरे लिए एक बहुत गरो की बात भी है श्रीकान बहुत सुक्राइए थैंक्य बर बुच अगर आप देखे तो अपने मार्केट उतने शाप फॉल में इह जितने होने चाहिए थे मुझे लगता है कि मार्केट में शायद हम लोग वर्स केस 19,200 के लेवल्स देख सकते हैं अगर मुझे लगता है कि यहाँ पे जैसे भी देविना मैम ने कहा अगर मीडियम टू लॉंटर्म का विव है तो करेंट लेवल से भी इसमें लॉंग करके चलना है अगर मुझे लगता है और आज के लिए मुझे लगता है कि आज के लिए मार्केट का एक करेक्शन का प्रेड हो चुका है शायद अगर यहां से अगर कल अगर मिले तो 19,500 से लेकर 550 के लेवल्स नजर आते हैं तो इसी रेंज में मार्केट ट्रेड करते होई नजर आएगा और बैंक निक्ती के लिए भी मुझे लगता है कि 43,600 के लेवल्स काफी इंपॉर्टन है अगर लेवल्स में रिजिस्टेंस रहेंगे तक्रीबन 44,700 से लेकर 750 के लिए थीक है चलेगे तो बात हुई आज के लेवल्स की आज के बाकी बचे आते गंट के लिए हमारे पास ट्रेडिंग आइडियास भी होंगे हमारे साथ इस वक्त सुदीप शा भी है हम बात तो करे लेकिन साथी हमारे साथ हुदीप शा है और साथी विवेकारवा है अज फंडमेंट नजर देने के लिए श्रीकान से भी उनकी पिक समझेगे और साथी हमारे साथ एक खास कॉर्परेट भी है हमारे साथ सौरब गुपता है CFO Dixon Tech के उनसे भी बात करता है पूर आफ्टरू प्लाइ स्कीम की बात हो एक अचा का समार्प बनाया है ना सर्फ क्योंकि ग्लोबल स्प्लाइचें से डाइवर्सिफेकेशन की बात हो मेकिन इंडिया और आप तो खुद कही सारे इंपर्टन कॉंपनेंट बनाते हैं बड़े-बड़े क्लाइंट को आप केटर करते हैं और रिसेंटली भी आपने एक और नया टाइप भी किया शौमी के साथ भी तो लॉंग रंवे हैं नई काटेगरीज दिख रही हैं ब्रॉड निगा पर कस्मा बेस हो रहा है और एक वॉलट शेर भी बढ़ रहा है इसी सब को देखते हुए एक बार आगे का विजिन भी आप से सबनना चाह रहे थे कि यहां से अगले दो साल के लिए अगले पात साल के लिए किसा की गाइडन्स आप देरा चाहेंगे हमें पहले आपको बहुत-बहुत भुबार के और शुब कामना है स्केंड यह कंप्रीट होने के लिए एंड जैसे कि आपनों बताया है पीएस हमारे बहुत बड़ी ऑपरचिनिटी है काफी टेल्मेंट है हमारे सेक्टर के लिए मेकिन इंडिया के लिए गर्मेंट का पॉलसी बहुत बहुत सबोर्टिव हैं इंक्रीजिंगी ब्रैंड्स आउट्सोर्सिंग पर जाते जारे हैं और ब्रैंडिंग इंडिस्टिशन पर फोकस करना है जाते हैं आने वाले पांग सालों में हमारा कॉंटिवूशन एक्स्पोर्ट से काफी रहेगा हमने कैटेग्रीज में आएंगे और क्लिरली जिन कैटेग्रीज में हैं बहां पर हम और स्केलेबर और साइजबल बनेंगे बिल्कुल एपसलूटली था मिल्कुल हमें देखा है एक और बड़ा रीजन नाव रहा है सौरब क्योंकि स्ट्रीट क्यों आपके स्टॉक को पसंद करता है उसके पिछे रीजन्स भी है आपका लोग मार्जन प्रोफाइल है वो कई बार हार असेट रिटॉर्न्स और अब तक आपने मार्जन गाइडिन्स दिया है इदेखे हमारा मेजर ग्रोफ जो आएगी मोबाइल बिजनस से आएगी आगे आने वालों सालों में क्योंकि वो सबसे बड़ी ऑपरिचिनिटी है और उसमें मार्जन प्रोफाइल जो हमारे अदर वर्टिकल से उससे बड़ा आपके स्टॉक में ग्रोफ दिखती है जब हम स्टॉक की यह चाल भी देख रहे हैं बहुत शुक्रिया आज समय देने के लिए बात करने के लिए और यह सारे इंसाइट हम से शेर करने के लिए वक्त एक छोड़ डिसेब्रेका जल्द वापस हाजरोंगे जब हम वापस मैं मानोंगी कहीं मत जाएगा झाल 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 तो एक बस वह सेक्टोरल रोटेशन हो रहा है यहाँ पर मुझे लग रहा है कि आगे अगे इस तिल मार्च तक हम लोग वापस 20,300 तोड़ेंगे क्या यह एक बहुत बड़ा कुशन मार्कर मेरे दिमाग में क्योंकि काफी इवेंट्स आएंगे और बजार वेट कर रहा है कोई ना कोई ट्रिगर के लिए कि वो ट्रिगर आए या तो नीचे तोड़े या फिर उपर जाए तो यह आज का सिचुएशन है और एक सेक्टरल निफ्टी वेंग नीचे है रिकॉर्ड उचाई से 4.5% निफ्टी नीचे है यह आपको जरूर धर्म लखना चीए लेकिन यह ऑपरचुनिटी निश्य उतर पर यह बन लिया ऐसा माना है विवेका सुदीप आज के सतर में यह बताइए कि अब 25 मिनिट के आज पर से समय रह अब सभी को एडीन और स्वदेश पर दूसरी साल गिरा के लिए मेरे और SDI Securities के तरफ से बहुत-बहुत शुपका हूंगा है बस यह चाहूंगा आपकी TRP इसी तरह बढ़ती रहे डे-on-day, month-on-month, year-on-year और रही बात मार्केट सी तो जो स्टॉक्स मुझे पसंद आ रहे ह अभी तक बहुत-जादा मूव नहीं हुआ है बड़ जैसे दो स्टॉक्स है जो अभी मेरे डार पर है एक है एक है एस्कॉर्ट्स, एस्कॉर्ट्स में हमने देखा है कि बड़ी रैली के बाद स्टॉक कंसॉलिडेट कर रहा था और पिछले 2-3 दिन में ऊपर के लेबल से थोड़ा सा करेक्शन भी देखा था और आज हमने स्टॉक को फिर से 20 दिन का जो एक्स्पोर्वेंचल मुएंग आवरेजर वहां पर सपोर्ट लेके रिबाउंड होते होगी देखा है तो मुझे लग रहा है एस बीटी एस्टी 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 एस पोजिशनल पिक अगल उसके बाद स्टॉक ने थोड़ा बहुत करेक्शन दिया था फिर एक नया रैली स्टॉक ने स्टार्ट किया था आट सो साथ आट सो साथ के करीब से मेरे कहल से 20-22 सप्टेंबर के आसपास उसके बाद हमने देखा है फिश्टे दो-तिन दिन में कंसॉलिडेशन और फिर से वाल्यूम के साथ चल रहा है तो मुझे लग रहा है यहां पर 925 के स्टॉक लॉस के साथ 975 के टार्गेट के लिए हम रैमको सिमेंट्स बाई कर सकते हैं बहुत शुक्रिया इन सारे स्ट प्रेडिंग आइडियास के लिए वेक और सुधीप चलिए आगे बढ़ते हैं और हम अपनी इंवेस्टिंग की बादशीत लेकिश पढ़ते हैं रादिका गुप्ता के पास जो एडलवाइज एमसी की अधिका बहुत शुक्रिया आज अमसे बात करने के लिए आपका धन्यवाद देते हैं हम इतिनाओ इतिनाओ स्वदेश की तरफ से स्वदेश की दूसरी सालगिरा पर आपका जो कॉंट्रिबूशन रहा है इन दो सालों में बहुत ही शांदार है बहुत धन्यवाद सब के सबसे पहले तो आप सभी को इटीनाओ टीम को बहुत-बहुत मुबारक दो साल जी जो गोए हैं उझे लगता है जो मैया भरतावा भारत है यूगा इंवेस्टर के लिए आपकी चैनल बे बहुत अच्छी आवाज रही है और मैं मानती हूं दो साल तो निवेश में सिर्फ शुरुआत होती है तो आगे बहुत आगे जाना है इस चैनल को आपने बहुत बढ़िया बात की मौके पर आप जुड़ भी रही है और आपने बात कहीं कि मैया भारत है यह यह वह इंवेस्टर भी काफी तेजी से चीजों को गुरों को इंवेस्टर के गुर को सीखता है और हम कोशिश कर रहे हैं कि वो प्रोसेस हम ट्रेडिंग इंवेस्टिंग दोनों युनिवेस्टर करते हैं लेकिन हम प्रोसेस पर जादा फोकुस करते हैं अग्दान आउटकम पर तो आपने जो नए भारत की बात की है मैं जानता हूं कि आपके टीम में बहुत भी डीटे के लिए कोपिट इंडिया के लिए और इसलिए वो रिफ्लेक्ट होगा मार्केट्स में तो कई बार हम बहुत बड़ी ऑपिचनिटी ना मिसकर जाए शॉट टर व्यू के लिए आप बताईए क्यों एक वन अब बेस्ट डेकेड़ हो सकता है रिटर्न के ये भारत के लिए भारत एक बहुत यूनीक पॉइंट हो सबसे पहले तो मैं कहूंगे आप में बहुत मुद्धे की बात कई कि हम आउन तोर से शॉट टर्म मार्केट की बात करते हैं मार्केट आउट लोग का मार्केट में तो इवेंट्स होता रहता है कभी इंटरस ट्रेट कभी कूड लेक क्योंकि इंडिया की एक बहुत उनीक स्तर पे है आज हमारी साड़े तीन ट्रिलियन डॉलर की एकॉनमी है धाई हजार डॉलर जीडीपी पर कैपिटा है मैं मानती हूं हम शायद वहां हैं जहां चीन दो हजार आठ में था जब उसका कुछ ऐसा धाई हजार डॉलर का जीड कर किया आज हिंदुस्तान में एवरेज एज 28 साल है तो जिसे हम डेमोग्राफिक डिविडेंट कहते हैं यंग पॉप्यूलेशन का बेनिफिट और हम देख रहे हैं कि आज कल के युगा तो क्या क्या करना चाहते हैं उसका हमें बेनिफिट मिलेगा एक स्टेबल फिनेंश हमें एक services-led economy रहे हैं sectors like IT बट अब जो हिंदुस्तान में manufacturing का एक buzz शुरू हो रहा है manufacturing अलग अलग शेत्रों में जो काम्यावी पा रही है उससे आपको बहुत legs मिलेंगे तो ये भारत की story बहुत unique है demographics की point of the economy और ये decadal and multi-sector opportunity है थीम काम के बाते रादिका बताईए हाँ आज आने वाले 7-8 साल में जाए सबसे अदा पैसा बनेगा दो तीन थीम्स और अलसो ये जो बात आती है ना हम लोग कई बर गुम हो जाते इस बात में कि large cap oriented रखे portfolio mid cap oriented रखे small cap छूट ना जाए कई juicy multi bagger तो ये multi cap opportunity क्योंकि leaders तो में मिलते हैं और महेंगे स्टॉक बड़े में भी हो सकते हैं तो ये इस इस approach के बारे में छोड़ा बता रिए जहां तक शेत्रों की बात है बहुत लोग हमेशा पूछते हैं कि कौन से सेक्टर में निवेश करें मुझे लगता है अगर आप 10 साल में देखें तो इंडिया में एक multi sectoral story है मैंने manufacturing की बात की तो उसमें बहुत सारे सब सेक्टर्स आता है बहुत सारे सब सेक्टर्स आता है चाइना प्लस वन की एक theme है उसमें बहुत सारे सेक्टर्स आता है electronic manufacturing आता है chemicals आता है financial services sector जिसको मैं भी represent करती हूँ वो एक बहुत अच्छी opportunity है तो मुझे नहीं लगता कि इंडिया कभी एक single sector theme है और यह जो आपको दूसरी बात की ना कि भारत बबल गया है अगर मैं आपको एक आंकड़ा दूँ तो अजे 2020 years ago around 1998 एक average large cap company का हिंदुस्तान में market cap सिर्फ 3000 करोर था 3000 करोर पर ब्लू चुक मने जाते थे आज एक average small cap company का market cap 12000 करोर है तो हमारी जो definition है ना कि mid cap companies large small cap companies चोटी companies हैं इनकी poor corporate governance है यह अभी emerging business models हैं यह सच नहीं रही है market का structure बदल गया है और जैसे कि आप में कहां अगर आपको banking या tech में leader चाहिए तो शायद आप large cap में जाएंगे लेकिन कल को अगर आपको diagnostics में leader चाहिए तो आप small cap segment में जाएंगे अगर आपको China plus one chemicals में leader चाहिए या paints में leader चाहिए तो आप mid cap में जाएंगे तो आगे जाके जो भारत का portfolio होगा जो एक standard portfolio होगा वो पूरे market cap में present होगा large cap, mid cap और small cap जिससे कि वो पूरी economy को capture करें hence एक multi cap approach की जादा जर्व है क्योंकि देश बदल गया और market structure बदल गया थीम्स पर तो invested होना चाहिए और portfolio को भी diversify करके भी बनाना चाहिए शुक्रिया रादिका आज हमारे इस खास मौके पर इस खास दिन तर आज समय देने के लिए और अपने insights हमारे viewers के साथ शेयर करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका आपने contribution को हमेशा ही appreciate करते हैं महबत शिक्रिया फिलाल वक्त एक छोटे से break का है जल्द वापस हाजरोंगे कुछ stocks की भी बात होगी जिनमें अच्छी recovery देखने को भी है बाजार में बहुत जादा अंकों के लाहाद से तो आपको recovery नहीं दिखरी लेकिन कुछ large cap stocks हैं जहां पर आपको अच्छी recovery भी दिखाए दिया है वक्त एक छोटे से बेका है जल्द वापस आज होंगे तो बात होगी इंशुरेंट दिखरीर किर लुद दिखरी से दोंऑ पर शोटे से अच्छी नहीं चांजुरेंब को भी है बात होगी झाल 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 में झाल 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 प्रौ झाल झाल आख झाल के long term period पे वो जो aviation market का growth envisage कर रहे हैं वो 15% से जादा है मता mid teams का growth आगे चलके indigo से expected है और उसी कारण ये 1000 plane का company ने already aircraft के orders दे रखे है इसमें कुछ replacement भी होगे बट ज्यादा तर company के growth के लिए utilize के जाएंगे तो काफी strong growth plans है indigo का और अगर sum up हम करें तो dominant market share strong operational performance रहा है company का capacity addition आगे चलके strong होगा क्योंकि काफी जादा plane के orders already company में दे रखे है और one of the strongest balance sheet है पूरे industry में indigo का और इसी दम पे analyst काफी bullish है company पे और आगे चलके वो कम से कम 20% से जादा का growth expect कर रहे है share prices में indigo के अगले 12 मेने में बिल्कुल तो HDFC bank की बात करें तो यहां पे जो analyst की estimate आ रहे है और return potential की बात करें तो यह 12 month की return potential है 29% की uptake यहां से भी expected है और consensus target price जो हम लोग देख रहे है 1,986 rupees most analyst ने buy rating maintain की हुई है 93% की analyst 93-94% की analyst है जिसने buy rating maintain की है HDFC bank पे और hold rating है 6.4% जो analyst hold rating maintain कर रहे है कोई भी analyst ने sell rating नहीं दी HDFC bank के लिए now यहां पर positive triggers की बात करें क्या है triggers bank के लिए आगे जाते हुए तो one to bank काफी well poised है in terms of gain करने के लिए market share both in terms of leading in terms of deposits over the next few years as well as in terms of lending तो वहां पर lending all deposits में growth अच्छी है market share gains की expectation भी है analyst estimate करे है कि यहां पर जो earnings or return ratio होगी वो bottom out हो जाएगी Q2 FI24 में और फिर वहां से recovery gradually दिखेगी तो Q2 के बाद recovery ही expected है और overall higher mix भी है अम secure loans का जो aid करेंगा overall NIMS जो है net interest margins को increase cost selling भी aid करेंगी fees के लिए जो क्योंकि merger की वज़े से increased cost selling हो रही है HDFC और HDFC bank की तो रहां पर fees को भी aid करेंगी और overall valuations की बात करें और valuations देखें वह है lowest levels HDFC bank के वालिएशन सिंस 2009 में approximately यह valuations देखेंगे तो यहां से यह lowest levels पर है तो काफी value भी दिख रही है HDFC bank में और यह काफी positive triggers बन जाते हैं HDFC bank के लिए और भूले मत यहां पर बात करें तो merger के बाद overall global top 10 banks में by market cap बन जाता है HDFC bank तो शॉली watch out करेंगे HDFC bank के लिए और काफी अच्छी potential भी है return potential next 12 month में 29% की return potential expected है GSPL पर भी आप ध्यान रख सकते हैं एक बहुत one of the finest share है जिसकी valuation इस समय काफी अकरशक है बिसनस अपने आप में काफी अकरशक है और particularly geographical area के हिसाब से देखें वहां पर इसकी पूरी तरह से monopoly है तो GSPL पर आप थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं एक जो reasons हमें आपके सामने ज houses ने भी हाल में रिपोर्ट जारी करके इसके बारे में जान कर दी है पहला point इसके अंदर जो gas transmission का जो volume है वो काफी अच्छे से grow कर सकता है आप पिछली बार थोड़ाव था लेकिन इस बार के quarter के अंदर हमको काफी इच्छी grow था तो देखी यह quarter quarter करी 17% के आसपास बढ़ा है और market exports यह कहते हैं कि आगे चलके जो gas transmission volume है यह अपने आपे काफी अच्छा grow करेगा जिससे company को एक बच्छा benefit होगा दूसरी बार जातर इस तरह के market के अंदर हमें कई बार shares की valuation पर doubt होता है कि यह share चलेंगे कहीं महंगा तो नहीं है तो हम बतारें कि GSP इस समय fair value है जातर बचे से एक तो इसका PE करीब 10 के आसपास चल रहा है जो कि industry average से भी 14% बनता है उसके भी नीचे है आप इसको peer से भी compare करेंगे तब भी उसके नीचे है और जातर export से कहते है कि return on equity के हिसाब से भी यह share ठीक है जो कि investors के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि इनका मानना है कि FI 44, 45 estimation के हिसाब से कम से कम 15% का average आपको ROE यह देने की capacity रखता है इसके अलावा हमने आप जब इसके कुछ financials को check कर रहे थे तो दो बड़े interesting points निकल के आ है first यह almost debt free company है और साथ इसमें promoter की कोई भी holding pledge नहीं है और सबसे अच्छी बात यह कि इसका shareholding pattern के अंदर DIs भी है FIs भी है promoter भी है public भी है यानि की equally distributed company एक तरफ tilt रहे हैं जिसकी वज़े से काफी ज़्यादा नुकसान या कही बार extraordinary benefit होता है तो एक safe study आराम से 15% 16% साल में बढ़ने वाला stock यह है इसके अलावा हमने जब इसका stand-alone pat वगरा का estimation चेक किया कि आने वाले दिनों में इसका बीटा या या इसका मुनाफ़ा वो कितना बढ़ सकता है तो इसलिए हाज से भी दिखेंगे तो करीब करीब 16% अभी ड़ने के chances हैं और मुनाफ़ा करीब 13% की growth के साथ आपको दिखेगा जो कि इसके lower base से आपको जादा अच्छा परतीत होगा तो इसलिए GSPL इसलिए हाज से भी काफ यह तर ठीक लगता है फिर हमने सारे जब financials आखड़े चांट लिया सब कुछ देख लिया फिर हमने के exports के पूल पर भी trust किया हमने करीब 21 exports का अलग-अलग view हमने पता किया तो उसमें से 18 exports का यह मानना था या तो इसको यहां पर खरीदा जा सकता है और कई exports तो यहां से लिहाज से पोल के लिहाज से financial data के लिहाज से आगे की growth के साब से और सस्ता होने के नाते अपने segment के अंदर one of the best companies है इस पे आप ध्यान रख सकते हैं और अगर मैं last में इस से बात को conclude करूँ तो sectoral charing का भी यह बहुत बड़ा benefit हो सकता है को कि against stocks में काफी दम है और आने वाल करे stocks की जो कि analyst काफी positive है तो उसमें SBI का नाम काफी उपर आ रहा है PSU banking space वैसे भी बहुत focus में रहा है काफी run up already हो चुका है पर analyst का मानना है कि stock में काफी upside है in fact अगर Bloomberg के consensus view से जाए तो almost 92% जो analyst है उस पे उनका buy rating है 6% का holder only 2% of the analyst बोल रहे हैं कि शार आपको शेर बेच देन चाहिए बाट उसके अलावा 92% से जादा analyst मान के चल रहे हैं कि stock में काफी upside है in fact consensus upside की बात करें तो 20% है almost stock price of around 720 आगे चल के काफी trigger है SBI के लिए of course ही country का सबसे बड़ा lender है और retail demand की बात करें तो काफी high रहा है in terms of the loan growth and that's why जो management है वो भी काफी confident है कि 12-14% तक credit growth तो रहेगा ही system में तो उसके चल टे हमने काफी positive momentum देखा है SME segment से भी काफी demand भड़कर आ रही है तो वो भी एक better है and corporate and wholesale book जो की बाकी lenders ने अपना कम कर दिया था वहां पे exposure वहां पे अभी SBI के पास opportunity है कि अपना wholesale as well as corporate book को भी expand कर सकता है asset quality की बात करें तो कोई ऐसी problem नहीं है in fact उनका जो return on asset के targets थे 1% plus के वो bank में already achieve कर लिए है आगे चाके उसके और भी अच्छे targets बन रहे है credit cost भी benign रहेगा यह मतलब controlled रहेगा क्यूंकि जो peak of the interest rate cycle है वो चुका है तो credit cost पे आगे चल के जादा pressure की उम्मी नहीं है और जो bank है उसके पास अभी इतना capital है अपनी balance sheet पे कि उनको fundraise करने की जूरत नहीं है तो जो dilution का overhang होता है वो भी नहीं आना चाहिए तो जो next leg of growth है उसके लिए already bank के पास capital है तो जाए credit growth की बात करे, margins की बात करे, या फिर return ratios की बात करे, तीनो perspective पैसा रग रहा है कि SBI के लिए काफी upside है जी बिलकुल EPL जो है focus में रहने वाला और यहां पे अगले 12 महीना में जो target return potential देखा गया Bloomberg से वो लगबग 22% का return दे सकता है लेकिन क्यों है bazar bullish इसके reasons हम बताते हैं, सबसे पहला है कि incremental revenue देखने मिल जखता है Brazil के market से, already March quarter में देखा जाए तो 20 million dollar के total expenses आई है और उनके एक नई plan commission होई है अब जो management में कहा है कि Fy24 में उनकी capacity expansion plans है ब्राजल में वो और बढ़ेगी तो इसका मतलब incremental revenue देखने मिलेगा, इसके लावा sustainable types इनके demand में बहुत अच्छी strength देखने मिल रही है और blockers का मानना है कि लगबग जो demand है उनकी volume specific वो दो गुना हो सकते है Fy24 में company में margins में जबरू pressure आये थे पिछले 2 या 3 quarter में लेकिन अब reversals देखने मिल रही है क्योंकि polymer prices में के दाम है उसमें गिरावट देखने आ रही हाला कि aluminum prices अभी भी stable है इसके इंपर्टन बात यह भी बता दे कि हाली में management change होई है जहां पर नए CEO4 आएं बीपर गोल और उनकी जो क्यों नंबर जो रिसेंट भी आए थे वहां पर भी return on capital में जो एक अच्छा growth देखने मिला लगबग 16% का year on your basis पे और overall देखें तो बड़े-बड़े customers को जो वो अभी supply करते हैं जैसे कि आपके कोल गेट, PNG, DABAR आपके FMCG segment में और आगे जाते हैं especially festive season में जो है FMCG stocks पर भी नज़र रहेगे उसका जो second order effect है वो आपको EPL में भी दिखेगा हुआ है हुआ है शो हुआ है हुआ है झाल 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 तो तो झाल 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 झाल